आशा करता हूँ आप सब लोग बहुत बढ़िया हैं और पढ़ाई में बहुत बढ़िया तरीके से रिवीजन भी कर रहे हैं। तो आप सब लोगों का इस सेशन में बहुत बहुत स्वागत है। सबको बहुत बहुत गुड इवनिंग। I hope बच्चों आप सब लोग अपने घरों पर बढ़िया तरीके से स्वस्थ हैं, बढ़िया तरीके से मेहनत कर रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं और चीजों को सीख रहे हैं। तो आज का जो ये सेशन है बच्चों, जैसा आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा और मेरे पीछे भी आपने देख लिया होगा, आज हम किसका वन शॉट लेकर आए हैं। आज हम CELL CYCLE और CELL DIVISON का वन शॉट लेकर आए हैं। कोशिका चक्र और कोशिका विभाजन का वन शॉट है। आज के सेशन में बच्चों पूरे आप लोग बने रहिएगा, क्योंकि ये जो चैप्टर है ये चैप्टर कॉन्सेप्ट बेस्ड चैप्टर है। इस चैप्टर को समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि यदि ये चैप्टर समझ में आ जाता है तो उसके बाद मैं कहता हूँ ना, जब चीजें समझ आ जाती हैं तो आसान हो जाती हैं, और आसान हो जाती हैं मतलब हलवा लगने लग जाती हैं। तो सबको बहुत बहुत गुड इवनिंग बच्चों, सब लोग आप लोग जुड़ चुके हैं, मैं देख रहा हूँ, सबको वेरी वेरी गुड इवनिंग। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है बच्चों, मुझे बतानी थी आप लोगों को, वो ये कि इस चैप्टर से, यानी ये जो चैप्टर आज हम पढ़ने वाले हैं, इस चैप्टर से भी NEET में आपके पास, इस चैप्टर से NEET में आपके पास दो से तीन प्रश्न आएँगे। तो NEET 2024 में इस चैप्टर का वेटेज कितना रहने वाला है, कम से कम दो प्रश्न तो आने ही आने हैं, हो सकता है तीन प्रश्न भी एक है। तो दो से तीन प्रश्न आज के इस सेशन में हम तैयार कर लेंगे। और इस चैप्टर को हम तीन भागों में डिवाइड करेंगे बच्चों। इस चैप्टर को तीन भागों में कैसे डिवाइड करेंगे, सबसे पहले तो चैप्टर का कॉन्सेप्ट समझेंगे कि कोई भी चैप्टर, जब एनसीईआरटी में कोई भी चैप्टर दे रखा है ना, तो वो चैप्टर क्या कहना चाहता है। तो सबसे पहले तो उस चैप्टर का निचोड़ हम समझेंगे, चैप्टर क्या कहना चाह रहा है। फिर उसके बाद एनसीईआरटी के हर एक पेज, हर एक पेज की हर एक लाइन और हर एक वर्ड को समझेंगे। और जब ये जब ये सेशन हमारा या जब चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा तो अंत में आपके लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी लाया हूँ और मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस जो इस चैप्टर से NEET में पूछे जा सकते हैं। तो बच्चों आई होप कि ये जो सेशन का जो निचोड़ है वो मैंने आपको बता दिया है। तो अब एक बार जरूर कमेंट सेक्शन में लिख के बता दीजिए कि आप सब लोग इस चैप्टर को पढ़ने के लिए तैयार है या नहीं। तो अब मैं आपके कमेंट एक बार देख लेता हूँ, एक बार थम्स अप करके बता दीजिए कि ये चैप्टर हम पढ़ने के लिए तैयार हैं। हाँ भाई ठीक है, चलिए, यस यस, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, सबको बहुत बहुत गुड इवनिंग भाई। एमसीक्यूज भी करेंगे बच्चों, चैप्टर कंप्लीट होने के बाद इसके एमसीक्यूज भी करेंगे। न्यूमेरिकल्स में अगर आपको दिक्कत आती है तो आज के बाद, इस सेशन के बाद वो न्यूमेरिकल्स की दूरी भी, आपकी जो दुविधा है या जो न्यूमेरिकल्स में आपसे डर लगता है वो भी डर आपका दूर हो जाएगा।
ठीक है बच्चों, चलिए अब आइए पहले टॉपिक पे हम बात करते हैं। पहला सवाल तो यह है कि कोशिका, यानी हम लोग किसकी बात कर रहे हैं बच्चों, cell division या cell cycle की। तो हमारे पास cell cycle है और cell division है। ठीक है भाई, अब हमारे पास क्या है, कोशिका चक्र की हम बात करेंगे और कोशिका विभाजन की बात करेंगे। अब सबसे पहला सवाल, जो सबसे पहला क्वेश्चन आता है आपके दिमाग में कि सर एक कोशिका विभाजन करती ही क्यों है? सबसे पहला सवाल तो दिमाग में आता है सर एक कोशिका को विभाजन करने की जरूरत क्यों है, एक सेल को डिवाइड करने की जरूरत क्यों है? तो पता है हमें, आज एक सेल डिवाइड करेगा, कोशिका विभाजन करेगी, तभी तो वृद्धि होगी, तभी ग्रोथ होगा, तभी विकास होगा यानी डेवलपमेंट होगा, तभी मरम्मत होगी यानी रिपेयर होगा। आपने सोचा है ना कि आ, सर जब एक भ्रूण बनता है, एक युग्मनज बनता है, एक जाइगोट बनता है, तो जाइगोट से एक जंतु या जाइगोट से एक ऑर्गेनिज्म बनता है, तो उसमें विकास हो रहा है और उस विकास में, उस डेवलपमेंट में क्या हो रहा है, डिवीजन हो रहा है सर। बिल्कुल चोट लगती है बच्चों, आज त्वचा है, त्वचा की कोशिकाएं हैं, यहां पर चोट लग जाती है, चोट लगने पर घाव भरता है, घाव भरता है इसका मतलब नई कोशिकाएं निर्मित होती हैं, तो इसमें भी क्या देखा जाता है, विभाजन देखा जाता है। पुरानी कोशिकाएं जो होती हैं, ओल्ड सेल्स होते हैं, वो नष्ट होते हैं और ओल्ड सेल्स नष्ट होकर नई कोशिकाएं उनको रिप्लेस करती हैं, तो उसमें भी क्या देखा जाता है, कोशिका विभाजन। तो सबसे पहले पेज पर यही दे रखा है, एनसीईआरटी के पहले पेज पर यही दे रखा है कि कोशिका विभाजन करती क्यों है, एक सेल डिवाइड क्यों करती है। तो आपको ध्यान में रखना है, वृद्धि के लिए, ग्रोथ के लिए डिवीजन होता है, विकास डेवलपमेंट के लिए डिवीजन होता है, मरम्मत रिपेयर के लिए भी डिवीजन होता है। तो यह तो हमको मालूम चल गया कि एक कोशिका को विभाजन करने की जरूरत क्यों है, एक सेल डिवाइड क्यों करता है। अब सबसे पहली चीज आती है कि सर ये कोशिका चक्र का क्या खेल है। सबसे पहला सवाल यह आता है कि सर ये कोशिका चक्र का खेल क्या है, cell cycle क्या होती है। तो आप भी बच्चों सिंपल सी एक बात सुनो, हम लोग भी NEET का एग्जाम देने वाले हैं, हम सब लोग NEET का एग्जाम देने वाले हैं या कोई भी दूसरा कंपेटिटिव एग्जाम देने वाले हैं। तो जब आप एग्जाम देते हो तो सीधे एग्जाम देने चले जाते हो या उसकी तैयारी भी करते हो? ऑब्वियस सी बात है सर, एग्जाम देने से पहले उसकी तैयारी की जाती है। तो सेम टू सेम ये सेल के लिए भी है भाई, एक सेल डिवाइड सीधे करेगा, एक कोशिका सीधा विभाजन कर लेगा नहीं ना, विभाजन के लिए तैयारी करेगा। तो आप इमेजिन करो कि यार हम अपने एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी करते हैं और फिर एग्जाम देते हैं, तो कोशिका भी विभाजन की तैयारी करेगा और उसके बाद विभाजन करेगा। ठीक है, बिल्कुल चीज। तो अब वही तो हम कहते हैं। तो कोशिका चक्र का मतलब ही क्या है बच्चों? कोशिका चक्र का अर्थ ही यह है कि कोशिका विभाजन के लिए तैयारी करता है।
विभाजन के लिए कोशिका क्या करती है बच्चों? तैयारी करती है, जिसे हम कहते हैं प्रेपरेशन। और तैयारी करने के बाद क्या करती है? विभाजन करती है। कोशिका विभाजन की तैयारी करेगी और तैयारी करने के बाद विभाजन करेगी, यही बात है। तो इसी को तो इन समस्त पदों को, सारे पद जो एक कोशिका को विभाजन के लिए तैयार करते हैं, जो कोशिका को विभाजन के लिए तैयार करते हैं और तैयार करने के बाद उसे डिवाइड करते हैं, ये सारे के सारे पद किसमें शामिल होंगे भाई? CELL cycle में। देखिए, सबसे पहले हम लोग इस चैप्टर का, इस कॉन्सेप्ट का निचोड़ समझने वाले हैं। एक बार आपको ये निचोड़ समझ आ गया ना बच्चों, मैं आपको बता रहा हूं एनसीईआरटी का 360 डिग्री हम घोल के पिएंगे, एक एक लाइन, एक एक शब्द क्लियर होगा। तो हमको सबसे पहली चीज ये मालूम चल गई थी कि ये जो क्वेस्ट, जो सेल है वो डिवाइड क्यों करता है हमें मालूम है, वृद्धि के लिए करता है, विकास के लिए करता है, मरम्मत के लिए करता है। और अब हम देख रहे हैं कि कोशिका विभाजन तो करता है सर, लेकिन सीधे विभाजन नहीं करता, विभाजन से पहले उसकी तैयारी करता है। और विभाजन से पहले उसकी तैयारी करेगा, तैयारी को हमने कह दिया प्रेपरेशन, और तैयारी के बाद विभाजन करेगा उसे हमने कह दिया डिवीजन। अब पहला सवाल आता है कि सर विभाजन के लिए तैयारी का क्या मतलब है? एग्जाम की तैयारी का मतलब है सर हम फिजिक्स पढ़ते हैं, केमिस्ट्री पढ़ते हैं, बॉटनी जूलॉजी पढ़ते हैं, चीजों को समझते हैं, उसको आसान बनाते हैं, फिर उसको याद करते हैं और फिर प्रैक्टिस करते हैं। यह तैयारी एंट्रेंस एग्जाम की है। एक कोशिका अपनी तैयारी कैसे कर रहा है सर? एक सेल जो है वो डिवीजन की तैयारी कैसे करता है? तो तैयारी में क्या-क्या चीजें आएंगी बच्चों? जब विभाजन के लिए तैयारी करेगा ना, तो तैयारी में आपके पास सबसे पहले जिसे हम कहते हैं ग्रोथ आती है, जिसे हम कहते हैं कोशिका वृद्धि करता है। अब यहां पर वृद्धि का मतलब क्या है? जब विभाजन के लिए कोशिका तैयारी कर रही है तो यहां पर वृद्धि का मतलब है कोशिका द्रव्य की वृद्धि। यह एनसीईआरटी के फर्स्ट पेज पर ही दे रखा है बच्चों, यह आपको ध्यान में रखना है। जब कोशिका विभाजन की तैयारी कर रहा है, जब कोशिका डिवीजन के लिए प्रिपेयर कर रहा है, तो प्रेपरेशन में, वृद्धि में उसकी कोशिका द्रव्य की साइज बढ़ेगी, साइटोप्लाज्मिक ग्रोथ होगी, कोशिका द्रव्य की वृद्धि होगी, और साथ ही साथ क्या होगा बच्चों, उसका जो डीएनए है, कोशिका का जो डीएनए है वो रेप्लिकेट करेगा ना।
डीएनए का क्या देखा जाएगा? रेप्लिकेशन। यही दोनों चीजें, यही दोनों चीजें एनसीईआरटी के पहले पेज पर दे रखी हैं। इसको अपन एनसीईआरटी से भी रिलेट करने वाले हैं। तो सबसे पहली चीज आपको ध्यान में रखनी है कि कोशिका विभाजन के लिए तैयारी कर रहा है। अब तैयारी में क्या चीजें शामिल होंगी? तैयारी में कोशिका द्रव्य की वृद्धि होगी। अब कोशिका द्रव्य की वृद्धि होगी, इसका क्या मतलब है सर? इसका मतलब है कोशिका के अंदर आरएनए बनेंगे, प्रोटीन्स बनेंगे, कोशिकांग वृद्धि करेंगे, ये सारा कोशिका द्रव्य की वृद्धि है। और डीएनए अपनी कॉपी बनाएगा, क्योंकि डीएनए अपनी कॉपी बनाएगा तभी तो दो कोशिकाओं में बराबर रूप से विस्तारित या विभाजित हो पाएगा। तो अब काम की चीज समझो भाई, हमने कहा कोशिका चक्र में सबसे पहले विभाजन की तैयारी होगी। इस विभाजन की तैयारी वाली अवस्था को ही हम क्या कहते हैं? इंटरफेज या अंतरावस्था। अब हम आ रहे हैं एनसीईआरटी के टॉपिक पर कि भाई कोशिका जब विभाजन की तैयारी करता है तो वो तैयारी वाली अवस्था को क्या कहेंगे? तैयारी वाली अवस्था को इंटरफेज कहेंगे। और तैयारी के बाद वो अपने आप को विभाजन करेगा और विभाजन वाली अवस्था को हम एम फेज या एम अवस्था कहेंगे। तैयारी वाली, प्रेपरेशन करने वाली अवस्था को अंतरावस्था कहेंगे और उसके बाद जब कोशिका विभाजन करेगा तो विभाजन वाली अवस्था को एम फेज कहेंगे। फिर हमने देखा तैयारी में होगा क्या। तैयारी का क्या मतलब है सर? तैयारी का मतलब है कोशिका द्रव्य की वृद्धि होगी। तैयारी का मतलब है कोशिका द्रव्य की वृद्धि होगी, मतलब कोशिका द्रव्य साइटोप्लाज्म के अंदर आरएनए बनेगा, प्रोटीन्स बनेंगे, कोशिकांग ऑर्गेनेलीज की संख्या बढ़ेगी, यह सब कोशिका द्रव्य की वृद्धि है। और, और उसके साथ साथ डीएनए अपनी कॉपी बनाएगा। तो इसका मतलब यह है, देखो बच्चों हर चीज को फ्लो चार्ट से ही पढ़ने जाते हैं अपन। हम चाहेंगे कि हर एक टॉपिक का, हर एक कॉन्सेप्ट का फ्लो चार्ट जो है वो आपके दिमाग में बैठ जाए। तो इसका मतलब अब मैंने वापस हमको इतना मालूम चल गया कि जब मैं कोशिका चक्र की बात कर रहा हूँ भाई, अब हम बात तो कोशिका चक्र की कर रहे हैं और हमें इतना मालूम चल गया कोशिका चक्र में सबसे पहले तैयारी होगी और तैयारी वाली अवस्था को अपन ने क्या नाम दे दिया बच्चों? अंतरावस्था। तैयारी वाली अवस्था, प्रेपरेशन वाली अवस्था को हमने क्या कहा है? इंटरफेस या अंतरा अवस्था कहा है। और तैयारी के बाद जब विभाजन होगा, तैयारी के बाद जब विभाजन होगा भाई, तो विभाजन या डिवीजन वाली अवस्था को हम क्या कहेंगे? एम अवस्था कह रखा है भाई।
अब एक सिंपल सी चीज है बच्चों, जब आप NEET का एंट्रेंस एग्जाम देते हो, कोई भी एग्जाम देते हो, तो एग्जाम तो एक ही दिन होता है। एग्जाम तो वो एक ही दिन होगा, तीन घंटे, तीन घंटे बीस मिनट का समय आपको मिलेगा। लेकिन तैयारी तो साल भर की है, दो साल की है, तीन साल की है, मेहनत आपका जो तैयारी है उसमें हमेशा ज्यादा समय लगेगा। तो नेक्स्ट चीज आपको याद रखनी है कि कोशिका चक्र में, cell cycle में ज्यादा समय किसमें लगेगा? ज्यादा समय तैयारी में लगेगा, कम समय विभाजन में लगेगा। यह एनसीईआरटी के दूसरे पेज पर है। एनसीईआरटी के सेकंड पेज पर दे रखा है कि इंटरफेज में समय कितना लगता है, 95% से ज्यादा समय, पिचानवे प्रतिशत से ज्यादा समय लगता है इंटरफेज में और 5% से कम समय लगता है विभाजन में। दे रखा है एनसीईआरटी में, पिचानवे प्रतिशत से ज्यादा समय तैयारी में लगता है और विभाजन तो 5% से कम ही हो जाता है। अब एनसीईआरटी में दो एग्जाम्पल दे रखे हैं। एक तो आपको मानव कोशिका का दे रखा है, एक तो आपको दे रखा है मानव कोशिका का या ह्यूमन सेल का। ह्यूमन सेल की cell cycle ड्यूरेशन कितने घंटों की होती है बच्चों? 24 घंटों की। इसका मतलब मानव कोशिका 24 घंटे में एक बार डिवाइड करती है। मानव कोशिका 24 घंटे में एक बार डिवाइड करती है। और दूसरा उदाहरण यीस्ट कोशिका का भी दे रखा है। यीस्ट सेल का भी कोशिका चक्र दे रखा है आपको 90 मिनट। इसका मतलब हर ऑर्गेनिज्म का, हर कोशिका का कोशिका चक्र अलग होता है। यह सवाल बना सकते हैं, जब मानव कोशिका का कोशिका चक्र अवधि 24 घंटों की है, यीस्ट कोशिका की कोशिका जब अवधि 90 मिनट की है, इसका मतलब हर सेल की कोशिका चक्र अवधि जो है वो अलग-अलग है। तो इसका मतलब अगर मैं मानव कोशिका की बात करूँ तो तैयारी में लगभग लगभग कितना समय लगेगा? 22 से 23 घंटे। अगर मानव कोशिका 24 घंटे में एक बार डिवाइड करती है तो 22 से 23 घंटे तो सिर्फ तैयारी में चाहिए। इसलिए जब आप अपने NEET एग्जाम की तैयारी भी कर रहे हो तो तैयारी पे जोर ज्यादा होना चाहिए, क्योंकि जितनी बेहतर तैयारी होगी उतना बेहतर रिजल्ट रहेगा। तो आपकी तैयारी में इतना समय है तो विभाजन में लगभग लगभग कितना समय लगता है भाई? 1 से 2 घंटे। 1 घंटे में विभाजन हो जाता है। ज्यादा समय तैयारी में लगेगा। एनसीईआरटी के दूसरे पेज पर है, मैंने इसको फ्लो चार्ट के माध्यम से समझाया है।
तो कोशिका चक्र में तैयारी वाली अवस्था बच्चों इंटरफेज है, तैयारी के बाद विभाजन वाली अवस्था एम फ़ेज़ है। तैयारी में हमने देखा है ज़्यादा समय लगेगा, पिचानवे प्रतिशत से ज़्यादा समय लगेगा और विभाजन में पाँच प्रतिशत से कम समय लगेगा। इसका मतलब अगर मानव कोशिका ह्यूमन सेल का मैं एग्जांपल लूँ, cell cycle 24 घंटे की है तो 22 से 23 घंटे तैयारी में लगेंगे और विभाजन केवल एक से दो घंटे में हो जाएगा। अब सुन लो इसमें एक ट्विस्ट क्या है और इसमें जो बहुत ज़्यादा गलती करते हैं बच्चे, अगर आपको याद हो, क्योंकि मैं हमेशा कहता हूँ तैयारी 360 डिग्री होनी चाहिए, एक चैप्टर को रिलेट करना चाहिए दूसरे चैप्टर से। अब सवाल आता है जीवाणु का या बैक्टीरिया का। आणविक जैविकी यानी जो वंशागति का आणविक आधार है, मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ़ इनहेरिटेंस, उसमें जीवाणु की बात कर रखी है और यह दे रखा है कि बैक्टीरिया जो है वो 20 मिनट में डिवाइड करता है। बैक्टीरिया 20 मिनट में डिवाइड करता है, यह दे रखा है एनसीईआरटी में। अब आप बोलोगे सर बैक्टीरिया का कोशिका चक्र, बैक्टीरिया का कोशिका चक्र कैसे? तो बैक्टीरिया के लिए या प्रोकैरियोट्स के लिए यह सिद्धांत काम नहीं करेगा। ये अंतरावस्था और एम अवस्था का कॉन्सेप्ट सुन लो, ध्यान रख लेना, ये कॉन्सेप्ट केवल यूकैरियोट्स के लिए काम करता है, प्रोकैरियोट्स के लिए या जीवाणु के लिए नहीं करता। आपको ध्यान है एक क्वेश्चन था बहुत पुराना NEET का कि बैक्टीरिया में या जीवाणु में डीएनए रेप्लिकेशन कब होता है? बैक्टीरिया में, जीवाणु में डीएनए रेप्लिकेशन किस अवस्था में होता है? ऑप्शन में एस अवस्था थी, बहुत सारे स्टूडेंट्स ने जल्दबाजी करके एस अवस्था पर आंसर कर करके आ गए। लेकिन आपको पता होना चाहिए बच्चों, ये जो सिस्टम है अंतरावस्था का, जी वन पढ़ेंगे, एस पढ़ेंगे, जी टू पढ़ेंगे, ये सब यूकैरियोट्स के लिए मान्य है, जीवाणु या प्रोकैरियोट्स के लिए मान्य नहीं है। जीवाणु में द्विविखंडन बाइनरी फिजन होता है और बाइनरी फिजन से ठीक पहले उसकी डीएनए कॉपी बनाता है। उसमें जी वन एस और जी टू अवस्था का सिद्धांत ही नहीं है। बैक्टीरिया में जी वन एस जी टू का सिद्धांत ही नहीं है। जीवाणु में, बैक्टीरिया में सीधे डीएनए प्रतिकृतिकरण करता है और उसके तुरंत बाद द्विविखंडन हो जाता है। तो उसका जवाब था द्विविखंडन से ठीक पहले। जी वन एस और जी टू का कॉन्सेप्ट प्रोकैरियोट्स के लिए काम नहीं करेगा। यह पूरा कॉन्सेप्ट, इसलिए एनसीईआरटी क्या लिखती है? ह्यूमन सेल, यीस्ट सेल, मतलब ये सब के सब क्या हैं? यूकैरियोट्स।
आ गई बात सबको समझ में। ये कॉन्सेप्ट ध्यान रखना, छोटी सा ट्विस्ट था इसमें हल्का सा कि जीवाणु के लिए कॉन्सेप्ट नहीं करेंगे, ये यूकैरियोट्स के लिए कॉन्सेप्ट होगा। तो इतना सबको समझ आ गया बच्चों, तैयारी वाली अवस्था इंटरफेज, विभाजन वाली एम फेज। अब इसमें एनसीईआरटी से रिलेट करते हैं चीजों को। अब एनसीईआरटी से कैसे रिलेट करेंगे बच्चों, आओ देखें। बात वही है, CELL CYCLE की ही मैं कर रहा हूं, कोशिका चक्र यानी CELL CYCLE की ही बात हो रही है। CELL CYCLE में हमको इतना मालूम चल गया कि तैयारी वाली अवस्था कौन सी है, अंतरावस्था। तैयारी वाली अवस्था कौन सी है, अंतरावस्था। हमें पता है ये तैयारी या प्रेपरेशन है। अब इसके पॉइंट्स बनाते हैं बच्चों। तो तैयारी या प्रेपरेशन वाली अवस्था कौन सी हो गई हमारे पास, इंटरफेज। अब इंटरफेज में क्या तैयारी है ना, अब सवाल आता है कि सर तैयारी में क्या क्या होगा। एनसीईआरटी की लाइन है, एनसीईआरटी की लाइन है, फ्लो चार्ट या पॉइंट्स में लिखो। सबसे पहले इसमें कोशिका द्रव्य की वृद्धि होगी। कोशिका द्रव्य की वृद्धि जिसे हम अंग्रेजी में कहते हैं साइटोप्लाज्मिक ग्रोथ। और फिर आपको ध्यान में रखना है सर क्या मतलब, कोशिका द्रव्य वृद्धि का क्या मतलब है। जब एक सेल विभाजन की तैयारी कर रहा है, एक cell division के लिए तैयारी कर रहा है, तो उसमें कोशिका द्रव्य की वृद्धि है। मतलब क्या हुआ सर? मतलब है कि आरएनए और प्रोटीन का संश्लेषण होगा, आरएनए और प्रोटीन सिंथेसिस होंगे। और दूसरा, और अपन ने देखा था डीएनए क्या करेगा, प्रतिकृतिकरण, यानी डीएनए करेगा रेप्लिकेशन। तैयारी में यही पॉइंट दे रखा है। देखो बच्चों, अपना यही उद्देश्य है। एनसीईआरटी आप सब लोग बहुत मेहनत से पढ़ते हो, एनसीईआरटी की लाइनें पढ़ते हो। मैं चाहता हूँ एनसीईआरटी की लाइन को फ्लो चार्ट में आपके लिए बना के दे दूँ। इस फ्लो चार्ट से बहुत आसान होगा, अंत में आपको यही ध्यान में रखना है। एक लाइन है एनसीईआरटी की, मैंने उस लाइन को ही फ्लो चार्ट बना दिया है ताकि एंड के समय, आखिरी समय में आपको बस ये फ्लो चार्ट ध्यान रहेगा, एक सवाल गलत नहीं होगा। तो आपके पास तैयारी में कोशिका द्रव्य की वृद्धि हो रही है और डीएनए रेप्लिकेशन हो रहा है। अब एक और पॉइंट है, फिर डायग्राम से समझेंगे पूरा। एक और चीज आप समझो, फिर इसको पूरा कोशिका चक्र के डायग्राम से समझेंगे।
डीएनए रेप्लिकेशन और ये, अब एनसीईआरटी क्या लिखती है? एनसीईआरटी लिखती है कि कोशिका द्रव्य वृद्धि तो सतत रूप से होती है, कंटिन्यूअस। एनसीईआरटी की लाइन बता रहा हूँ। एनसीईआरटी कहती है कि कोशिका द्रव्य की वृद्धि तो सतत रूप से पूरे अंतरावस्था में चलती है, यानी जो कोशिका द्रव्य की वृद्धि है वो लगातार कंटिन्यूअसली हो रही है, सतत रूप से। लेकिन डीएनए रेप्लिकेशन विशिष्ट अवस्था में होता है। इसका मतलब अब आप समझो बच्चों, विशिष्ट अवस्था में इसका मतलब है एस अवस्था में, और सतत है इसका मतलब जी वन एस जी टू तीनों में चलता रहता है। हर एनसीईआरटी, आप एनसीईआरटी के पहले और दूसरे पेज को ही अपन फ्लो चार्ट के रूप में बता रहा हूँ बच्चों। इतना ईमानदारी से कहना चाहूँगा, अगर इस फ्लो चार्ट को आपने समझ लिया ना, एनसीईआरटी का कोई डाउट नहीं रहेगा। और एनसीईआरटी के हर स्टेटमेंट को इसी फ्लो चार्ट से याद रखना, मेरी गारंटी है आपको इस चैप्टर में कोई प्रॉब्लम नहीं आने दूँगा। अभी फ्लो चार्ट से बनाएँगे, फ्लो चार्ट के बाद डायग्राम बनाएँगे, उसमें और चीज को क्लियर कर लेंगे। मेरा पहला आधा एक घंटे इस चैप्टर का निचोड़ समझने का उद्देश्य समझा रहा हूँ। तो हम किसकी बात कर रहे हैं बच्चों? कोशिका चक्र। कोशिका चक्र में तैयारी, तैयारी जो है वो अंतरावस्था है, और तैयारी में कोशिका द्रव्य अपनी वृद्धि कर रहा है और डीएनए प्रतिकृतिकरण हो रहा है। एनसीईआरटी कहती है कि कोशिका द्रव्य वृद्धि जो है वो सतत रूप से होती है, सतत रूप से होती है मतलब पूरे अंतरावस्था में चलती रहेगी। जी वन एस जी टू कोशिका द्रव्य वृद्धि तो पूरे अंतरावस्था में हो रही है, लेकिन डीएनए प्रतिकृतिकरण, डीएनए रेप्लिकेशन एक विशिष्ट अवस्था में ही होता है, केवल किस विशिष्ट अवस्था में? एस अवस्था में ही होता है। आ गई बात समझ में, तैयारी वाली अवस्था है। अब इस पूरे सिस्टम को हम डायग्राम से समझेंगे, फिर एनसीईआरटी की बता दूँगा कहाँ कहाँ क्या दे रखा है। इतना एक बार बता दो बच्चों, अंतरावस्था में यह बेस क्लियर हुआ। फिर अब अंतरावस्था में हम लोग अवस्थाएँ पढ़ेंगे जी वन एस जी टू वाला कॉन्सेप्ट, और उसको भी एक बहुत आसान तरीके से समझेंगे ताकि सिस्टम क्लियर हो जाए। हां बच्चों, इतना सबको क्लियर है। कोशिका द्रव्य की वृद्धि मतलब आरएनए और प्रोटीन बनेगा कोशिका के अंदर, वो कंटिन्यूअसली सतत रूप से बनता रहेगा, और विभाजन, ये डीएनए की प्रतिकृतिकरण, डीएनए कॉपी जो है वो केवल एस अवस्था में बनेगी। बहुत बढ़िया बच्चों, अब सुनो काम की चीज। अब हम पूरा कोशिका चक्र समझने वाले हैं, और अब यहाँ से 15 मिनट ध्यान से चीजें समझना और फिर मुझे बताना कोशिका चक्र क्लियर हुआ या नहीं। अब कोशिका चक्र वाला सिस्टम हम बना रहे हैं। एनसीईआरटी का डायग्राम ही मैंने लिया है, उस एनसीईआरटी के डायग्राम से ही हम चीजों को समझेंगे।
G one S G two, यहां पर आपके पास प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज और यहां पर साइटोकाइनेसिस या कोशिका द्रव्य विभाजन। ये तो अपने पास यहां पर मैंने कह दिया ये एम अवस्था है। एक चीज यहां पर और एनसीईआरटी में दे रखा है इसी तरह से, तो वो बना रहा हूं। बिल्कुल एनसीईआरटी वाला ही से कोशिका चक्र बनाया है बच्चों, आसानी से समझाने के लिए। जी वन एस जी टू, इस पूरी अवस्था को, ये तैयारी वाली अवस्था को अंतरा अवस्था कह देंगे। अब बच्चों एक बार ध्यान से समझ लेना, बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो मैं यहां पर आपको बताने वाला हूं, ध्यान से, ठीक है। एक एक चीज यहां पर क्लियर हो जाएगी ध्यान से। ये अपन ने कोशिका चक्र बनाया है, हमें पता है जो तैयारी वाली अवस्था है, तैयारी वाली अवस्था है, प्रेपरेशन वाली अवस्था है, वो तो अंतरावस्था है। अब क्या होता है बच्चों, पहले आज तो हमें मालूम है कि इंटरफेज में तैयारी हो रही है। बहुत सालों पहले वैज्ञानिकों को लगता था कोशिका विभाजन करती है, फिर रेस्ट करती है, फिर विभाजन करती है, फिर रेस्ट करती है, फिर विभाजन करती है। तो दो विभाजन अवस्थाओं के बीच में जब कोशिका रेस्ट करती है उसको अंतरावस्था कहते थे। देखो बच्चों समझना आप, मैं इस चैप्टर को आपको चाह रहा हूं कि आप इसको बेहतर रूप से समझ पाओ, समझ पाओगे तो बहुत मजा आएगा। तो आप सोचो इंटर का मतलब तो होता है बीच में, तो एनसीईआरटी में एक लाइन भी लिखी हुई है सेकंड पेज पर कि दो एम अवस्थाओं, दो विभाजन वाली अवस्थाओं के मध्य की अवस्था इंटरफेज है। मतलब एक कोशिका ने विभाजन किया, फिर रेस्ट किया, फिर विभाजन किया, तो दो विभाजन अवस्था दो एम अवस्था के बीच में अंतरावस्था है। लेकिन बाद में मालूम चला यहां पर कोशिका रेस्ट नहीं कर रही है, यहां पर कोशिका अगले विभाजन की तैयारी कर रही है। पहले वैज्ञानिकों को लगता था कोशिका ने विभाजन किया, फिर रेस्ट किया, फिर विभाजन किया, तो दो विभाजन के बीच की अवस्था थी। लेकिन आज हमें मालूम है कोशिका इसमें रेस्ट नहीं कर रही है, आराम नहीं कर रही है, वो तैयारी कर रही है, अगले विभाजन की तैयारी कर रही है। तो अंतरावस्था दो एम अवस्थाओं के बीच की अवस्था है, एनसीईआरटी में लिखा हुआ है।
ठीक है, अब दूसरी चीज मान लेते हैं बच्चों, हमारे पास तीन कोशिकाएं मैं ले लेता हूं, आपको समझाने के लिए मैंने तीन कोशिकाएं ले ली बच्चों। आओ इसको ध्यान से कहानी से समझेंगे ताकि आपको पूरा सिस्टम क्लियर हो जाए। मैंने तीन कोशिकाएं ले ली बच्चों, और समझाने के लिए आपको बता रहा हूं कि ये जो तीन कोशिकाएं हैं, कहने के लिए तीनों कोशिकाएं जीवन में हैं। ऐसे ही समझाने के लिए हम देख रहे हैं तीन कोशिकाएं हैं ए, बी और सी। मान लेते हैं तीन कोशिकाएं हैं और तीनों कोशिकाएं जीवन अवस्था में हैं। ठीक, अब सुनो, सबसे पहले आती है कोशिका ए की बारी। अब कोशिका ए जो है, मैंने कहा यह हृदय की कोशिका है, या मैंने कहा यह तंत्रिका की कोशिका है, न्यूरॉन और हार्ट के सेल्स हैं। तो आपको यह तो पता ही है सर, हार्ट के सेल्स, हृदय की कोशिकाएं तो कभी विभाजन नहीं करती, न्यूरॉन्स जो है वो कभी विभाजन नहीं करते। तो जो कोशिकाएं कभी विभाजन करती ही नहीं है वो जीवन से एग्जिट करके किस अवस्था में पाई जाती हैं? जी जीरो अवस्था में या क्विसेंट अवस्था में। तो जो कोशिकाएं विभाजन नहीं करती, जो कोशिकाएं डिवीजन नहीं करती, वो कहां पर पाई जाएंगी? जी जीरो अवस्था में। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज याद रखना, जी जीरो अवस्था में वो कोशिकाएं पाई जाती हैं जिनमें विभाजन नहीं होता, जिनमें डिवीजन नहीं होता, लेकिन वो काम तो करती हैं। आज हृदय कोशिकाएं जो हैं, हार्ट सेल्स हैं, वो संचारण का काम तो कर रही हैं, कंडक्शन का काम कर रही हैं। आज न्यूरॉन्स हैं, वो तंत्रिका आवेग का प्रसारण तो कर रहे हैं, मतलब सेल डिवाइड नहीं कर रहा है, फंक्शन तो कर रहा है। तो यह भी एनसीईआरटी की लाइन है कि जो कोशिकाएं जी जीरो अवस्था में रहती हैं वो उपापचय रूप से सक्रिय होती हैं, वो मेटाबॉलिकली एक्टिव हैं, लेकिन बस डिवाइड नहीं कर रही हैं, विभाजन नहीं कर रही हैं। जी जीरो में वो कोशिकाएं पाई जाती हैं जिनमें विभाजन, डिवीजन नहीं होगा बच्चों, वो डिवाइड नहीं करेंगी, लेकिन उपापचय के रूप से सक्रिय है, मेटाबॉलिकली एक्टिव है। एनसीईआरटी की लाइन है, जो कोशिकाएं जी जीरो अवस्था में पाई जाती हैं वो उपापचय रूप से सक्रिय होती हैं, मेटाबॉलिकली एक्टिव होती हैं, लेकिन उनमें विभाजन नहीं पाया जाता। तो दो सेल्स जो जीवन भर जी जीरो में रहेंगी, दो ऐसी कोशिकाएं जो जीवन भर जी जीरो अवस्था में रहेंगी, हृदय की कोशिकाएं और न्यूरॉन्स, क्योंकि ये जीवन में कभी डिवाइड नहीं करते। जीवन पर्यंत, पूरे जीवन में हृदय की कोशिकाएं और न्यूरॉन्स डिवाइड ही नहीं करती, तो वो जीवन भर कहां रहेंगी? जी जीरो अवस्था में।
लेकिन अब सुनना, अब कहीं चोट लग जाती है, जैसे मेरे हाथ पे चोट लग गई, मान लो कहीं एक्सीडेंट हुआ और चोट लग गई, चोट लग गई तो त्वचा की कोशिकाएँ नष्ट हो गई। अब अब ये कोशिकाएँ विभाजन करेंगी, तो जब कोई कोशिका, अभी तो देखो बच्चों, अभी मेरी त्वचा की कोशिका विभाजन कर रही है क्या? अभी तो मेरी त्वचा की कोशिकाएँ विभाजन नहीं कर रही भाई, अभी नहीं कर रही। जब कोई कोशिका विभाजन नहीं कर रही तो वो जी जीरो अवस्था में है, और जब उनको विभाजन करने की जरूरत पड़ेगी तो वो जी जीरो से वापस जीवन में आ जाएगी। यही तो एनसीईआरटी कहती है, जब विभाजन की जरूरत पड़ेगी तो वो जीवन में आ जाएगी, और जब विभाजन की जरूरत नहीं होगी तो जीवन से निकलकर जी जीरो में चली जाएगी। ये आना जाना चलाता रहेगा, है ना, आना जाना चलता रहेगा। कोशिका विभाजन करना है, बोले नहीं करना है, डिवाइड करना है, बोले नहीं डिवाइड करना है, तो बोले जीवन से निकलो और जाओ जी जीरो में, वहाँ पर बैठो आराम से, विभाजन करना नहीं है, अपना काम करते रहो। लेकिन विभाजन करना है, बोले हां करना है, तो फिर क्या जी जीरो में कर रहे हो, फिर आओ जीवन में। डिवाइड करना है तो आओ जीवन में, और डिवाइड नहीं करना है तो जाओ जी जीरो में। आ गई बात समझ में? बिल्कुल सही। अगर एक कोशिका में डैमेज हुआ है, वो मरम्मत करना चाहता है, रिपेयर करना चाहता है, तो आओ जीवन में, और विभाजन नहीं करना है तो जाओ जी जीरो में। आ गई बात इतना समझ में? तो ए सेल की बात हमने कर ली। अगर ए कोशिका हार्ट सेल है या न्यूरॉन है तो वो जी जीरो में जीवन पर्यंत रहेगा। अगर विभाजन करना है तो जीवन में है, विभाजन नहीं करना है तो जीवन से निकलकर जी जीरो में चला गया है। ठीक है, अब जीवन में क्या होगा, अब सुनना बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट चीज। जीवन अवस्था में क्या क्या होगा। जीवन एनसीईआरटी कहती है यह भी उपापचय रूप से सक्रिय अवस्था है। जीवन कैसी अवस्था है बच्चों? यह उपापचय रूप से सक्रिय अवस्था है, मेटाबॉलिकली एक्टिव फेज है। और यहाँ पर क्या होगा सुनना, यहाँ पर आरएनए और प्रोटीन का संश्लेषण होगा। अरे यहाँ पर होगा क्या? यहाँ पर आरएनए और प्रोटीन का संश्लेषण, कोशिका द्रव्य की वृद्धि होगी। तो उपापचय रूप से सक्रिय अवस्था भी है और यहाँ पर आरएनए और प्रोटीन का संश्लेषण भी होगा। अब सुनना एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज, सर जी टू अवस्था हम पढ़ते हैं ना, जीवन है जी टू, जी टू में भी सर आरएनए और प्रोटीन का संश्लेषण होगा। आरएनए और प्रोटीन, आप समझ रहे हो, आरएनए और प्रोटीन संश्लेषण, कोशिका द्रव्य की वृद्धि तो सब में होगी, पूरे अंतरावस्था में कोशिका द्रव्य वृद्धि होगी, पूरे अंतरावस्था में आरएनए और प्रोटीन बनेगा, जीवन में भी आरएनए प्रोटीन बनेगा, जी टू में भी आरएनए प्रोटीन बनेगा, तो फर्क क्या सर?
इधर भी आरएनए प्रोटीन बन रहा है, इधर भी आरएनए प्रोटीन बन रहा है, फर्क कैसे पता चलेगा? लगातार वृद्धि है, कैसी वृद्धि है? तो सुनना, तैयारी, खेल है सारा तैयारी। एस अवस्था हम सबको मालूम है, एस अवस्था में कौन सी अवस्था होती है? संश्लेषी अवस्था होती है, सिंथेसिस अवस्था। और इतना मेरे को पता है बच्चों, आप सबको मालूम है, एस अवस्था में डीएनए कॉपी बनाता है, एस अवस्था में डीएनए रेप्लिकेशन होता है। तो डीएनए रेप्लिकेशन कहां होगा बच्चों? डीएनए रेप्लिकेशन कहां होगा? एस अवस्था में। तो उसकी तैयारी कहां होगी? उसकी तैयारी उससे पहले। तो डीएनए रेप्लिकेशन के लिए जो आरएनए और प्रोटीन्स चाहिए वो कहां बनेंगे? जीवन में। यही तो निचोड़ है इस चैप्टर का। एस अवस्था में जो चीज हो रही है, एस अवस्था में डीएनए का संश्लेषण होगा, डीएनए की कॉपी बनेगी, उसके लिए जरूरी आरएनए और प्रोटीन्स जीवन में बनेंगे। एम अवस्था में विभाजन होगा, एम अवस्था में विभाजन होगा, डिवीजन होगा। तो डिवीजन के लिए जो आरएनए और प्रोटीन्स चाहिए वो कहां बनेंगे? जी टू में। आप समझ रहे हो, तैयारी हमेशा पहले होगी। एस अवस्था में जो चीज होगी उसकी तैयारी जीवन में, और एम अवस्था में जो चीज होगी उसकी तैयारी जी टू अवस्था में होगी। यही खेल है, प्रेपरेशन है, तैयारी पहले से करके रखनी है। आरएनए और प्रोटीन सब बन रहे हैं, सतत रूप से कोशिका द्रव्य का संश्लेषण हो रहा है। बट फर्क क्या है भाई? जीवन में वो आरएनए और प्रोटीन बनेंगे जिनकी जरूरत एस अवस्था में है, और जी टू में वो आरएनए और प्रोटीन्स बनेंगे जिनकी जरूरत एम अवस्था में है। एक छोटा सा उदाहरण है कि सर जब विभाजन हम पढ़ेंगे डिवीजन, तो विभाजन के दौरान टिब्युलिन प्रोटीन की जरूरत पड़ती है। अभी हम आगे जब एम अवस्था पढ़ेंगे तो तर्कु तंतु स्पिंडल फाइबर बनाने के लिए टिब्युलिन प्रोटीन चाहिए। तो टिब्युलिन प्रोटीन कहां चाहिए? एम अवस्था में। टिब्युलिन प्रोटीन चाहिए कहां? एम अवस्था में। तो कहां बनेंगे? जी टू में। कहां बनेंगे? जी टू में। आ गई बात समझ में बच्चों इतनी? देखो न्यूमेरिकल्स का कॉन्सेप्ट भी लाऊंगा, डीएनए एक बार एक सिर्फ निचोड़ हम समझ रहे हैं, उसके बाद न्यूमेरिकल ही लाऊंगा बच्चों। टू सी फोर सी मत घबराओ, सब होगा। अभी एक हम बेसिक ढांचा इस चैप्टर का निचोड़ समझना बहुत जरूरी है कि हम क्या कर रहे हैं। तैयारी हो रही है ना, तो तैयारी हमेशा पहले होगी। बस ये बताना चाह रहा हूं, एस अवस्था में जो चीज होगी उसकी तैयारी जीवन में होगी, एम अवस्था में जिन चीजों की जरूरत होगी उसकी तैयारी जी टू अवस्था में होगी। अब सुनो क्या है, जी वन को मैं और किस नाम से जानता हूं, एनसीईआरटी की लाइन है। जी वन एम के बाद हो रहा है तो इसको मैं पश्च एम अवस्था कह सकता हूं।
और ये एस से पहले हो रहा है तो इसको पूर्व एस अवस्था भी कह सकता हूं, कह सकता हूं पोस्ट एम फेज भी कह सकता हूं, प्री एस फेज भी कह सकता हूं। तो एनसीईआरटी लिखती है जीवन अवस्था, जीवन अवस्था विभाजन और डीएनए प्रतिकृतिकरण के बीच की अवस्था है। है एनसीईआरटी की लाइन। एम जीवन अवस्था, डिवीजन और डीएनए रेप्लिकेशन के मध्य की अवस्था है। डिवीजन और डीएनए रेप्लिकेशन के बीच की अवस्था है, डीएनए रेप्लिकेशन से पहले। अब सुनो, अब यह बात आ गई। अब हमारे पास सेल, जैसे कहा भाई बी, मैंने कहा सेल बी था, सेल सी था। बी सेल ने बोला हमको भी डिवाइड करना है, सी सेल ने बोला हमको भी डिवाइड करना है, ठीक है। ए को तो अपन ने देख लिया था, डिवाइड नहीं करना था, डिवाइड नहीं करना था तो इसको हमने कहां भेज दिया, जी जीरो में भेज दिया। बी और सी सेल बोलते हैं सर हमको डिवाइड करना है, तो जी वन बोलेगा ठीक है भाई तुम्हारे काम करते हैं, तुम्हारे आरएनए और प्रोटीन बनाने लगो, तुमको आगे चलकर डीएनए की कॉपी बनानी है ना, तो फिर बी और सी को तैयारी चलवाओ, आरएनए और प्रोटीन का संश्लेषण करवाओ। अब क्या होगा, अब ये सेल कहां जाएंगे, जी वन से एस अवस्था की तरफ। ये सेल कहां जाएंगे, जी वन से एस की तरफ। अब एक छोटी सी चीज बता रहा हूं बच्चों, वो एनसीईआरटी में तो नहीं है लेकिन आपको पता होना चाहिए, थोड़ा ज्ञान भी तो आपको अर्जित कर लीजिए। एनसीईआरटी में नहीं है लेकिन आपको थोड़ी सी एक चीज पता होनी जरूरी है। जी वन से जब एस में जाएगी ना कोशिका, तो यहां पर हमारे पुलिस वाले बाबा बोलेंगे इधर आओ, कहां जा रहे हो। जैसे बाइकों पे ऐसे जा रहे हैं बी और सी सेल्स, बाइक पे घूम रहे हैं, तो हमारे मामा जी हैं साइड में रोक लिया, बोले इधर आओ, कहां जा रहे हो। तो जी वन से एस की तरफ पहला चेक पॉइंट आता है, नाका जिसको हम कहते हैं। यहां पर पुलिस वाले चेकिंग करते हैं, बोले इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ, कहां जा रहे हो। तो क्या बोलेंगे बी और सी सेल, सर हम एस अवस्था में जा रहे हैं। बोले क्यों जा रहे हो एस अवस्था में? बोले सर हमको वो डिवाइड करना था, विभाजन करना था, तो हमारा डीएनए है ना उसकी कॉपी बनाने जा रहे हैं। तो बोलेंगे अपना डीएनए दिखाओ। होता है ना, गाड़ी चला के जा रहे हो, बोले कहां जा रहे हो सर, आगे जा रहे हैं, तो लाई-, लाइसेंस है, बोले हाँ है, तो दिखाओ। तो डीएनए आगे कॉपी बनाना है तो डीएनए का चेक पॉइंट यहां होगा। ये क्या चेक करेगा, ये चेक करेगा, पहला चेक पॉइंट चेक करता है कि जब डीएनए जी वन से एस में जा रहा है तो उस डीएनए में कोई खराबी तो नहीं है। अगर डीएनए बिल्कुल सही है, लाइसेंस बिल्कुल दुरुस्त है, तो बिल्कुल आगे, आगे जाने दो। लेकिन अगर लाइसेंस में कोई गड़बड़ी है, अगर डीएनए में कोई गड़बड़ी है, तो उस डीएनए को ठीक करा कराओ।
तो पहला चेक पॉइंट किसके मध्य मिलेगा भाई? जी वन से एस के समय। मैं बिल्कुल आपको बता रहा हूं, यह चेक पॉइंट एनसीईआरटी में नहीं है, लेकिन फिर भी आपको एक अलग से पॉइंट बता दिया है मैंने। तो यह प्रमुख चेक पॉइंट होता है जी वन से एस। इसका मतलब यह चेक पॉइंट अगर क्लियर हो गया, कोशिका अगर एस अवस्था में आ गई, अब वो विभाजन करेगी ही करेगी। पहला चेक पॉइंट अगर क्रॉस हो गया, एस अवस्था में कोशिका आ गई, तो अब वो विभाजन करनी ही वाली है। तो एस अवस्था में बच्चों तीन चीजें आपको ध्यान में रखनी है। एस अवस्था में तीन चीजें होंगी। क्या-क्या होंगी? न्यूक्लियस का जो डीएनए है उसकी कॉपी बनेगी, न्यूक्लियस डीएनए का रेप्लिकेशन होगा। सबसे पहला एस अवस्था में डीएनए का रेप्लिकेशन होगा, डीएनए प्रतिकृतिकरण करेगा। करेगा डीएनए करेगा तो डीएनए के साथ कौन से प्रोटीन्स जुड़े होते हैं बच्चों? अगर डीएनए अपनी कॉपी बनाएगा तो डीएनए अगर अपनी कॉपी बनाएगा तो डीएनए के साथ कौन से प्रोटीन्स जुड़े हुए हैं? डीएनए के साथ हिस्टोन प्रोटीन्स जुड़े हुए हैं। तो हिस्टोन प्रोटीन भी अपना गुणन करेंगे, हिस्टोन प्रोटीन का भी डुप्लीकेशन होगा भाई। डीएनए का रेप्लिकेशन होगा, डीएनए रेप्लिकेशन के साथ साथ हिस्टोन प्रोटीन्स जो उनके साथ हैं उनका भी गुणन होगा। और तीसरा, एनिमल सेल्स, एनसीईआरटी में दे रखा है, जंतु कोशिकाएं होती हैं, जंतु कोशिकाओं के साइटोप्लाज्म में, कोशिका द्रव्य में तारक केंद्र का भी डुप्लीकेशन होगा। मैंने यहां पर जंतु कोशिका क्यों लिखी है? क्योंकि पादप कोशिकाओं में, प्लांट सेल्स में, हायर प्लांट्स में, उच्च पादपों में तारक केंद्र होते ही नहीं। तो कुल मिलाकर तीन ही चीजें हो रही हैं। एस अवस्था में तीन चीजें हो रही हैं। एस को अपन ने संश्लेषी अवस्था कहा है, सिंथेसिस कहा है। संश्लेषी का मतलब है यहां पर तीन चीजें होंगी। डीएनए की कॉपी बनेगी, डीएनए अपने आप को रेप्लिकेट करेगा, डीएनए रेप्लिकेट करेगा, डीएनए के साथ कौन से प्रोटीन्स जुड़े हुए हैं? हिस्टोन प्रोटीन्स, वो भी अपनी कॉपी बनाएंगे। और जंतु कोशिकाओं में, एनिमल सेल्स के साइटोप्लाज्म में को, के, तारक केंद्र का भी द्विगुणन होगा। एनिमल सेल में, हर एनिमल सेल में एक सेंट्रोसोम होता है जो दो तारक केंद्र से बना होता है। तो एस अवस्था के बाद तारक केंद्र सेंट्रियोल्स तो चार हो जाएंगे, लेकिन तारक काय दो रहेंगी। इतना मैंने आपको पिछले सेल वाले चैप्टर में बताया है बच्चों, आपको हमेशा याद रखना है, एक सेंट्रोसोम होता है, एक सेंट्रोसोम जिसको हम तारक काय कहते हैं, और इस एक सेंट्रोसोम में दो तारक केंद्र होते हैं।
एक तारक काय में दो सेंट्रियोल्स होते हैं। तो हर जंतु कोशिका, हर एनिमल सेल जब जीवन में होता है तो उसमें एक तारक काय और दो तारक केंद्र होते हैं। एस अवस्था के बाद, एस अवस्था के बाद दो तारक काय हो जाएँगे और चार तारक केंद्र हो जाएँगे। यह भी याद रखना है बच्चों, हर जंतु कोशिका में, हर एक एनिमल सेल के अंदर जीवन अवस्था में एक ही तारक काय होता है जिसमें दो तारक केंद्र होते हैं। और एस अवस्था में जब वो गुणन करेंगे तो दो तारक काय हो जाएँगे और चार तारक केंद्र हो जाएँगे। फिर बच्चों एस अवस्था से कौन सी अवस्था आएगी? जी टू। एस अवस्था से कौन सी अवस्था आएगी? जी टू। जी टू में भी क्या होगा? जी टू में भी आरएनए और प्रोटीन का संश्लेषण होगा, जी टू में भी कोशिकांगों की संख्या बढ़ेगी, लेकिन वो आरएनए और प्रोटीन्स बनेंगे जिनकी जरूरत, जिनकी जरूरत एम अवस्था में है। मतलब ट्यूबुलिन प्रोटीन की जरूरत एम अवस्था में है, वो कहां बनेगा? जी टू में बनेगा। और फिर जी टू से कहां जाएगी कोशिका? जी टू से एम अवस्था में। और जी टू से एम अवस्था में जाएगी तो यहां पर दूसरा चेक पॉइंट आता है। दूसरा चेक पॉइंट किधर से किधर आएगा बच्चों? जी टू से एम। ये देखो दो चेक पॉइंट्स कोशिका चक्र अंतरावस्था में दो चेक पॉइंट होते हैं और तीसरा चेक पॉइंट एम मेटाफेज से एनाफेज में होता है। कुल मिलाकर तीन चेक पॉइंट्स होते हैं। दो चेक पॉइंट्स अंतरावस्था में है। पहला अपन ने जी वन से एस देखा था, दूसरा चेक पॉइंट जी टू से एम है। यह सिर्फ इतना चेक करता है कि जिस डीएनए का आपने प्रतिकृतिकरण किया है वो डीएनए प्रतिकृतिकरण सही तरीके से हुआ है या नहीं। सही तरीके से प्रतिकृतिकरण हुआ है या नहीं, वो चेक होने के बाद कोशिका एम अवस्था में जाएगी। कुछ नहीं किया है बच्चों, हम बात कर रहे थे तैयारी वाली अवस्था। तैयारी वाली अवस्था जो है उसको हमने अंतरावस्था कह दिया। अंतरावस्था दो एम अवस्थाओं के बीच की अवस्था है जिसमें विभाजन की तैयारी हो रही है। तैयारी में हमने जी वन, एस और जी टू देख ली। जीवन में वो आरएनए और प्रोटीन्स बनेंगे, वो उपापचय रूप से सक्रिय चीजें होंगी जिसकी जरूरत एस फेज में है। और जी टू में वो आरएनए प्रोटीन्स बनेंगे, वो कोशिका द्रव्य की वृद्धि होगी जिसकी जरूरत एम फेज में है। कोशिका जीव, अगर कोई कोशिका विभाजन नहीं करती, यदि कोई कोशिका डिवाइड ही नहीं करती, विभाजन नहीं दर्शाती, तो वो जी वन से निकलकर जी जीरो में चली जाती है। जी जीरो जो है वो शांत है। शांत अवस्था है का मतलब है वो विभाजन नहीं कर रही है, डिवीजन नहीं कर रही है, उपापचय रूप से अपना काम करती जा रही है।
फिर जीवन से एस अवस्था में तीन चीजें हैं जो आपको ध्यान में रखनी थी। दो चेक पॉइंट है जीवन से एस अवस्था में और जी टू से एम अवस्था में। जी टू को क्या कह देंगे बच्चों? जी टू को अपन अब पश्च एस अवस्था कह सकते हैं, क्योंकि ये एस के बाद हो रही है और एम से ठीक पहले हो रही है, तो पूर्व एम अवस्था। जी टू को पश्च एस, एस के बाद है और एम से पहले है, पूर्व एम अवस्था। जी वन एम के बाद पश्च एम और एस से पहले पूर्व एस अवस्था। इतना सबको क्लियर है कि नहीं बच्चों, एक बार बता दो। यह पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर है कोशिका चक्र यानी अंतरावस्था का। अब न्यूमेरिकल का कॉन्सेप्ट देखेंगे अपन। अब वो टू सी क्या होता है क्या नहीं होता है उसकी बात। इतना एक बार जरा कमेंट करके बता दो बच्चों, कमेंट में जरा बढ़िया लगा हो तो थोड़ा तारीफ भी कर दो, ठीक लगा है तो ऐसे थम्स अप करके या दिल बना के बता दो सर क्लियर है इतनी बात। <coughs> इतना सबको क्लियर है क्या भाई? ठीक है, बढ़िया। अब पूरा कॉन्सेप्ट न्यूमेरिकल का देखेंगे, फिर विभाजन पे चलेंगे। अब वो two C N C two C C क्या है उसकी बात करेंगे। चलिए बहुत बहुत बढ़िया। अब, अब हम किसकी बात करने वाले हैं? अब हम बात करेंगे न्यूमेरिकल के सिस्टम की। यहां पर ध्यान से समझना, जी वन है, एस है, जी टू है। अब ध्यान से समझना बच्चों क्या बताने वाला हूं, और आज के बाद कोई न्यूमेरिकल अटकना नहीं चाहिए, ठीक है। अब आओ, अब देखो बच्चों, हमें यह पता है एस अवस्था में डीएनए अपनी कॉपी बनाता है। एस अवस्था में डीएनए का क्या होता है? रेप्लिकेशन। एस अवस्था में डीएनए रेप्लिकेशन होता है, होता है। तो जीवन को मैं क्या कह सकता हूं? रेप्लिकेशन से पहले की अवस्था। जीवन को मैं पूर्व प्रतिकृतिकरण या बिफोर रेप्लिकेशन कह सकता हूं, कह सकता हूं। और जी टू अवस्था, जी टू अवस्था एस के बाद आ रही है, तो इसको मैं पश्च प्रतिकृतिकरण, इसको मैं पश्च प्रतिकृतिकरण या आफ्टर रेप्लिकेशन कह सकता हूं।
सही बात है। एस अवस्था में डीएनए अपनी कॉपी बनाएगा तो जीवन रेप्लिकेशन से पहले की अवस्था है और जी टू एस अवस्था के बाद हो रही है, यानी रेप्लिकेशन के बाद की अवस्था है। सही बात है। आ गई बात। अब सुनना मेरी बात ध्यान से। अब सुनो, उदाहरण अपन लेते हैं मानव कोशिका का। मैंने एक ह्यूमन सेल का एग्जाम्पल लेना है, ध्यान से सुनना। ये बच्चों क्लियर हो गया ना तो बहुत मजा आएगा, इस पे न्यूमेरिकल भी हाथों हाथ ही कराऊँगा। अब हमें पता है ह्यूमन सेल के अंदर कितनी को, कितने गुणसूत्र होते हैं बच्चों। एक मानव कोशिका, एक ह्यूमन सेल ले लो, नॉर्मल ह्यूमन सेल, एक ह्यूमन सेल या मानव कोशिका में कितने गुणसूत्र होते हैं? 46 क्रोमोसोम्स होते हैं। ह्यूमन सेल के अंदर कुल कितने क्रोमोसोम्स होते हैं बच्चों? 46, यानी डिप्लॉइड है हम। हमारे कोशिका के अंदर, ह्यूमन सेल के अंदर कुल 46 क्रोमोसोम्स हैं। है पूरे? कैसे? अब सुनो कैसे। आपके पास ये कोशिका, ये कोशिका का केंद्रक, अब सुनना, ये मैंने एक गुणसूत्र बनाया एक, इसमें ये डीएनए है, ये दो, ये तीन, ये मैंने क्या बनाया? ये एक गुणसूत्र, ये दूसरा, ये तीसरा, ऐसे कितने गुणसूत्र होंगे? 46। ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना, एक मानव कोशिका में कितने क्रोमोसोम्स हैं? 46। एक, दो, तीन, ऐसे कितने क्रोमोसोम्स हैं? 46। ऐसे कितने क्रोमोसोम्स हैं? 46। अब सुनो ध्यान से, मैंने एक गुणसूत्र को बाहर निकाल दिया, मैंने समझने के लिए इस गुणसूत्र को बाहर निकाला है, ये रहा। मैंने समझने के लिए इस गुणसूत्र को बाहर निकाला है और ये गुणसूत्र में क्या है? क्रोमोसोम में डीएनए है। बनाया। अब ध्यान से सुनना क्या कह रहा हूं। ये पूरा का पूरा, ये पूरा का पूरा कितना क्रोमोसोम है बच्चों? ये एक क्रोमोसोम या एक गुणसूत्र है। ये यहाँ से लेकर यहाँ तक ये पूरा एक क्रोमोसोम है, पूरा एक क्रोमोसोम है। ऐसे कितने क्रोमोसोम्स हैं? एक, दो, तीन, ऐसे कुल कितने क्रोमोसोम्स हैं? 46, 2n। ये एक बनाया, दो, तीन, ऐसे एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, ऐसे कुल कितने गुणसूत्र हैं? 46। ये एक क्रोमोसोम है। अब सुनना, सुनना ध्यान से, यहाँ से लेकर यहाँ तक जिसको आप एक क्रोमोसोम कह रहे हो, जिसको आप एक क्रोमोसोम कह रहे हो, इसी को एक क्रोमैटिड भी कहो, इसी को एक क्रोमैटिड भी कहो। मैं बोल रहा हूँ ना, समझ लो, ये एक क्रोमोसोम था, इसी एक क्रोमोसोम को ही एक क्रोमैटिड भी कह दो, इसी को। तो ऐसी कितनी क्रोमैटिड है सर? सीधी सी बात है, जितने क्रोमोसोम हैं उतनी क्रोमैटिड है। ये क्रोमैटिड भी कितनी है? 46, लेकिन मैंने एन की जगह इसको सी से डिनोट कर दिया। गुण सूत्रों को मैं एन से डिनोट कर रहा हूँ, क्रोमोसोम के नंबर को, गुण सूत्रों की संख्या को एन से डिनोट कर रहा हूँ, क्रोमैटिड की संख्या को सी से डिनोट कर रहा हूँ। अभी एक ही चीज है, ये पूरा एक गुणसूत्र है, यही पूरी एक क्रोमैटिड है। तो ऐसे 46 गुणसूत्र हैं, ऐसी 46 क्रोमैटिड है और इन सभी में एक डीएनए है। इसके अंदर पूरा का पूरा एक ही डीएनए है। इतना क्लियर हो रही है बात? मैंने एक मानव कोशिका बनाई, एक मानव कोशिका में 46 गुणसूत्र। अब सुन लो, जितने लोग यहाँ पे जोड़े बोल रहे हैं ना सर, पेयर, अभी जोड़े का कॉन्सेप्ट ही नहीं। जोड़े 23 जोड़े, जब हम गुणसूत्र के जोड़े की बात करेंगे, जोड़े की बात मियोसिस में करूँगा, माइटोसिस में करूँगा ही नहीं। जोड़े का सिद्धांत अभी लेना ही नहीं है ध्यान। तो यहाँ पर यहाँ से लेकर यहाँ तक ये एक गुणसूत्र है, ऐसा दूसरा, तीसरा, ऐसे कुल मिलाकर कितने गुणसूत्र हैं? 46। और अभी मैंने आपसे कहा यही एक गुणसूत्र को ही एक क्रोमैटिड कहते हैं। इसी को यहाँ से लेकर यहाँ तक इसी को एक क्रोमैटिड भी कहेंगे। ऐसी 46 क्रोमैटिड्स हैं और सब में एक एक डीएनए है। अब सुनो इस अवस्था में क्या होगा। अब सुनो, आगे ले रहा हूँ। यहाँ पर मेरे पास जीवन था, था जीवन, ये रहा एक, ये रहा दो, ये रहा तीन, ये एक गुणसूत्र, ये दूसरा क्रोमोसोम, ये तीसरा क्रोमोसोम, एक दो तीन, ऐसे कितने क्रोमोसोम्स थे? 46। ऐसे कितने गुणसूत्र हैं? 46 गुणसूत्र हैं, 2n। और यही इतनी ही 46, यही 46 क्या है? क्रोमैटिड्स हैं, और सभी में इतना ही डीएनए है। अब सुनना बच्चों क्या होगा। अब इस अवस्था में, अब मुझे बताओ एस अवस्था में क्या होता है? एस अवस्था में डीएनए की कॉपी बनती है। एस अवस्था में डीएनए रेप्लिकेशन करेगा। आओ कैसे करेगा, इधर देखो, ये गुणसूत्र था, इसमें ये डीएनए है, है डीएनए। अब एस अवस्था में डीएनए क्या करेगा? रेप्लिकेशन। ये डीएनए रेप्लिकेट करके अपनी कॉपी बनाएगा। डीएनए प्रतिकृतिकरण हुआ, ये रहा, हुआ डीएनए रेप्लिकेशन। ये क्रोमोसोम का डीएनए रेप्लिकेट किया, दूसरे का भी होगा। अरे भाई सारे गुणसूत्र होंगे ना, एक गुणसूत्र तो होगा नहीं। 46 के 46 गुणसूत्र हैं जिसमें डीएनए है, सबका डीएनए रेप्लिकेट करेगा। हर गुणसूत्र के अंदर जो डीएनए है, ये पूरा डीएनए, संपूर्ण डीएनए, कंप्लीट डीएनए रेप्लिकेट करता है। इसका भी डीएनए रेप्लिकेट किया, इस गुणसूत्र का भी, इसके अंदर भी जो डीएनए है वो डीएनए भी रेप्लिकेट करेगा। तो सारे गुणसूत्र का डीएनए रेप्लिकेट करेगा, यही होगा, हर डीएनए रेप्लिकेट करेगा। तो अब मुझे बताओ, अब इसमें गुणसूत्र कितने हैं? अभी भी गुणसूत्र तो एक, दो, तीन, ऐसे कितने गुणसूत्र हैं? 46। क्रोमोसोम तो अभी भी 46 हैं, क्रोमोसोम गुणसूत्र तो अभी भी 46 हैं, 46 के 46 गुणसूत्र ही हैं। तो आपके पास गुणसूत्र तो 46 ही हैं, क्रोमोसोम्स गुणसूत्र तो अभी भी कितने हैं बच्चों? 46। लेकिन सभी में ये एक और ये दो, सब में दो दो क्रोमेटिड्स आ गई। अरे क्रोमेटिड इसमें भी दो हो गई, इसमें भी क्रोमेटिड दो हो गई, इसमें भी क्रोमेटिड सब में दो दो हो गई। तो क्रोमेटिड की संख्या कितनी हो गई भाई? क्रोमेटिड कह दो या डीएनए की मात्रा कह दो, सब में डबल हो गई। डीएनए या क्रोमेटिड की मात्रा डबल हो गई। क्रोमेटिड कितने हो गए? 92। क्रोमेटिड्स कितने हो गए? 4C। आ रही है बात इतनी सबको समझ में? डायग्राम से क्लियर। यहां पर, यहां पर गुणसूत्रों की संख्या 2n बराबर 46 थी, और रेप्लिकेशन से ठीक पहले, रेप्लिकेशन से पहले उतनी ही क्रोमेटिड भी थी।
अब एस अवस्था में डीएनए ने अपनी कॉपी बनाई, डीएनए ने अपनी कॉपी बनाई, डीएनए रेप्लिकेशन हुआ तो डीएनए की मात्रा डबल हो गई, क्रोमैटिड की मात्रा डबल हो गई, गुणसूत्रों की संख्या सेम रहती है, क्रोमोसोम नंबर सेम, लेकिन क्रोमैटिड नंबर और डीएनए मात्रा डबल हो जाती है। इस पर एक क्वेश्चन करें, इसी पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर रहा हूँ, इसी पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करते हैं। अगर वो क्वेश्चन का जवाब आप लोगों ने सही दे दिया, मुझे लगेगा कि हां चैप्टर क्लियर हो गया। ये वाला कॉन्सेप्ट। आ जाओ क्वेश्चन करते हैं, ध्यान रखना है बच्चों। मैंने कहा पत्ती के मीजोफिल सेल्स, पत्ती के मीजोफिल सेल्स, मीजोफिल सेल्स क्या होते हैं बच्चों? द्विगुणित। उसमें आपके पास 24 गुणसूत्र हैं तथा 10 पिकोग्राम डीएनए है। ध्यान से सुनना बच्चों, एक पत्ती यानी लीफ है और लीफ में पर्ण मध्योतक कोशिका है। पत्ती के पर्ण मध्योतक कोशिका में 24 क्रोमोसोम्स और 10 पिकोग्राम डीएनए है। आपको बताना है जी टू अवस्था में, जी टू अवस्था में क्रोमोसोम का नंबर, गुणसूत्रों की संख्या, क्रोमैटिड की संख्या और डीएनए की मात्रा कितनी होगी। तीन चीजें आपको बतानी है बच्चों। ये तीनों चीजें आपने सही बता दी, हमारा काम हो गया। अगर ये जवाब आपने सही दे दिया, अब हमारा काम बिल्कुल हो जाएगा भाई। पत्ती के पर्ण मध्योतक कोशिका की बात हो रही है। पर्ण मध्योतक कोशिका में 24 गुणसूत्र दे रखे हैं, 10 पिकोग्राम डीएनए दे रखा है। आपको यह बताना है कि जी टू अवस्था में गुणसूत्रों की संख्या, क्रोमैटिड की संख्या और डीएनए की मात्रा कितनी होगी। अरे बहुत सारे जवाब आने चालू हो गए भाई, बहुत सारे जवाब आने चालू हो गए हैं, बहुत बढ़िया। अब देखो बच्चों, सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। इन सवाल को जवाब देते वक्त आपको यह दे रखा है, आपको यह देखना है क्या क्वेश्चन में दे रखा है और क्या पता करना है।
जब कभी भी क्वेश्चन आ जाए न्यूमेरिकल तो आपको यह ध्यान रखना है क्वेश्चन में क्या चीज दे रखी है और क्या चीज निकालनी है। आपको मीजोफिल सेल 2n, गुण सूत्रों की संख्या 2n 24 दे रखी है, गुण सूत्रों की संख्या 24 दे रखी है, तो 2n है तो क्रोमेटिड की संख्या भी दे रखी है 24, और डीएनए की मात्रा, डीएनए की मात्रा दे रखी है 10 पिकोग्राम। यही दे रखा है। जब कभी भी न्यूमेरिकल आए, सुन लो, एक अप्रोच पता होनी चाहिए। मैं तो क्वेश्चन करा दूँगा, आप लोग जवाब भी दे रहे हो, बहुत बढ़िया है, लेकिन हर क्वेश्चन की एक अप्रोच होती है जो आपको पता होना चाहिए। अरे क्वेश्चन की अप्रोच तो ध्यान रखनी पड़ेगी ना। तो क्वेश्चन की अप्रोच यह है कि आप क्वेश्चन में यह देख लो कि क्या दे रखा है और फिर यह देख लो कि क्या निकालना है। तो आपको यह दे रखा है। पता किस अवस्था में करना है बच्चों? जी टू में। जी टू का मतलब रेप्लिकेशन के बाद, जी टू का मतलब रेप्लिकेशन के बाद, रेप्लिकेशन के बाद गुणसूत्रों की संख्या तो यही रहेगी। जी टू अवस्था में गुणसूत्रों की संख्या में कोई चेंज नहीं होगा। क्रोमेटिड की मात्रा डबल, डीएनए की मात्रा डबल, तो गुणसूत्रों की संख्या 24, क्रोमेटिड की संख्या 48, डीएनए की मात्रा 20। तो आंसर 24, 48 और 20 पिकोग्राम। अरे बताओ बच्चों, क्लियर है कि नहीं है बात? ठीक है, बहुत आसान सिस्टम है, क्या दे रखा है और क्या पता करना है आपको मैं बता देता हूँ, क्वेश्चन में कभी गलती नहीं होगी। एक बार बता दो बच्चों, सबको क्लियर हो गया ये कॉन्सेप्ट? सबको क्लियर हो गया? रेप्लिकेशन से पहले, रेप्लिकेशन के बाद। रेप्लिकेशन से पहले गुणसूत्रों की संख्या, क्रोमेटिड और डीएनए की मात्रा, और उसके बाद गुणसूत्रों की संख्या, क्रोमेटिड और डीएनए की मात्रा। सबको क्लियर है? एक बार बता दो यार। ठीक ही लग रहा है, समझ आ रहा है ना? मैं यही चाहता हूँ कि ये समझ लो यार, अब न्यूमेरिकल कहाँ ही गलती कर लोगे आप। तो एक सिंपल सा सिस्टम याद रख लेना। सिस्टम यह है कि प्रतिकृतिकरण रेप्लिकेशन से पहले, रेप्लिकेशन से पहले का मतलब है जीवन अवस्था में आपको मालूम चल गया कि गुणसूत्रों की संख्या, क्रोमोसोम का नंबर, क्रोमोसोम की संख्या कितनी होगी? 2n।
क्रोमैटिड की संख्या कितनी होगी? क्रोमैटिड की संख्या 2C और डीएनए की मात्रा भी 2C। और रेप्लिकेशन के बाद, प्रतिकृतिकरण के बाद, रेप्लिकेशन के पश्चात, यानी एस अवस्था के बाद, यानी जी टू से एम अवस्था तक ले लो। अब आपके पास गुणसूत्रों की संख्या 2n से क्या रहेगी? 2n ही। 2c से क्या हो जाएगी? 4c। 2c से क्या हो जाएगी? 4c। सबको क्लियर है भाई? ये कॉन्सेप्ट सबको क्लियर हो गया। अब कर लोगे गुणसूत्रों की संख्या पर कभी परिवर्तन, क्रोमोसोम नंबर, गुणसूत्रों की संख्या कभी चेंज नहीं होगी, क्रोमैटिड और डीएनए की मात्रा डबल हो जाएगी। आ गई बात सबको समझ में? चलो, तो अंतरावस्था वाला सिस्टम क्लियर, इंटरफेज तैयारी वाली अवस्था ज्यादा समय लगेगा, G one S, G one, G zero, S, G two अवस्था सबको क्लियर हो गई। बढ़िया। अब हम आएँगे बच्चों विभाजन या एम अवस्था पर। अब हम किस कॉन्सेप्ट पर आएँगे? एम अवस्था या जिसे हम कहते हैं विभाजन अवस्था। और इस विभाजन में देखो बच्चों, सबसे पहले हम माइटोसिस समसूत्री विभाजन की बात करेंगे। अब हम सबसे पहले, सबसे पहले एम अवस्था में किसकी बात करने वाले हैं? माइटोसिस या समसूत्री विभाजन। बेस हमेशा याद रखना कैसे होगा, ये जीवन अवस्था, फिर एस अवस्था, फिर जी टू अवस्था, फिर हमारे पास कौन सी अवस्था आएगी? एम। आ गई बात। अब हम जब विभाजन पर पहुँच रहे हैं, समसूत्री विभाजन पर पहुँच रहे हैं माइटोसिस, तो उससे पहले क्या हुआ है भाई? जी वन एस जी टू। अभी माइटोसिस समझेंगे, फिर इसकी तुलना मियोसिस से करेंगे एंड तक। बता रहा हूँ अब तो यहाँ से लेकर दो घंटे के मध्य आपको समसूत्री और अर्धसूत्री विभाजन टिप्स पे याद करा दूँगा, पॉइंट्स के साथ याद करा दूँगा, फ्लो चार्ट के साथ याद करा दूँगा।
ठीक है, तो अब आपके पास जी वन एस जी टू के बाद समसूत्री विभाजन या माइटोसिस आएगा। अब माइटोसिस को फ्लो चार्ट से याद रखना है, माइटोसिस को फ्लो चार्ट से याद रखना है। कैसे, आ जाओ। तो मैंने यहां पर सबसे पहले कौन सा डिवीजन हम पढ़ रहे हैं बच्चों, माइटोसिस या समसूत्री विभाजन। माइटोसिस या समसूत्री विभाजन। सबसे पहली चीज तो आपको पता होना चाहिए बच्चों, ये जो समसूत्री विभाजन है, ये जो माइटोसिस है, ये एक अलैंगिक जनन है या लैंगिक जनन है? जरा कमेंट करके अब मुझे, अब आपके कमेंट देखता हूं मैं, मुझे बताओ बच्चों, ये जो समसूत्री विभाजन है, माइटोसिस जो है, ये समसूत्री विभाजन लैंगिक जनन का उदाहरण है, अलैंगिक जनन का? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के अंदर आता है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में भाई। अरे बहुत बढ़िया भाई, अरे क्या ही इंस्टा, अरे कर तो कभी हमें भी फॉलो कर लो यार, कभी ऐसा ऐसा लगे तो इंस्टाग्राम पे हम भी हैं यार, इंस्टाग्राम की बात हो रही है तो इंस्टाग्राम पे प्रथम नहाटा के नाम से मिल जाएंगे हम, जरूर हमको फॉलो कीजिएगा, तो उसमें आपसे छोटी छोटी बातें और बताता रहूंगा जीवन की आप लोगों को। अलैंगिक जनन, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, याद रखना भाई। समसूत्री विभाजन जो है, माइटोसिस जो है, वो आपको किसमें देखने को मिलता है? ये एक प्रकार का अलैंगिक जनन है भाई। इसे लैंगिक कहां कर दोगे यार, ये एक प्रकार का अलैंगिक जनन है। अरे सुनो तो सही, आपकी पुरानी कोशिकाएं नष्ट होती हैं, उस पे नई कोशिकाएं बनती हैं, किस कारण? समसूत्री विभाजन। भ्रूण का विकास, अरे नहाटा हमारा सरनेम है यार, प्रथम नहाटा हमारा पूरा नाम है, इतना प्यार से आप ले रहे हैं। तो समसूत्री विभाजन माइटोसिस कब कब देखा जाता है बच्चों? आपका मरम्मत के दौरान कौन सा विभाजन होता है? माइटोसिस। भ्रूण या युग्मनज के विकास में कौन सा विभाजन होता है? माइटोसिस। पुरानी कोशिकाओं से नई कोशिकाएं जब बनती हैं तो कौन सा विभाजन होता है? माइटोसिस। आपके शरीर की सभी कायिक कोशिकाओं में, सोमैटिक सेल्स में कौन सा विभाजन होता है? माइटोसिस। तो आपके पास ये कौन सी कोशिकाओं में देखा जाएगा भाई? कायिक कोशिकाओं में, बॉडी सेल्स में, यानी सोमैटिक सेल्स में। ऐसे ना करो भाई, सम माइटोसिस जो है वो कैसे आप लोग लैंगिक जनन कहोगे? एसेक्सुअल।
तो आपके पास कायिक कोशिका में या सोमैटिक सेल्स जो हैं, जो आपके बॉडी सेल्स हैं, उसमें कौन सा विभाजन होता है? माइटोसिस। कहां कहां देखा जाता है? अब सुनना एनसीईआरटी की लाइन। माइटोसिस आपको पता है जंतु कोशिका में भी होता है, एनिमल सेल्स में भी होगा और प्लांट सेल्स में भी होगा। एनसीईआरटी की लाइन है बच्चों। अब एनसीईआरटी कहती है पादप कोशिकाओं में तो पादप कोशिकाओं में अगुणित और द्विगुणित दोनों कोशिकाओं में होगा। माइटोसिस जो है वो हैप्लॉइड और डिप्लॉइड सेल्स दोनों में होता है। प्लांट के अंदर तो हैप्लॉइड और डिप्लॉइड सेल्स दोनों में होता है, एनिमल सेल्स में ज्यादातर द्विगुणित में होता है। एनिमल सेल्स में ज्यादातर द्विगुणित कोशिकाओं में होता है टू एन। लेकिन, लेकिन मधुमक्खियां होती हैं बच्चों, मेल हनी बीज उसमें भी होता है और मेल हनी बीज में एन होता है। नर मधुमक्खियां जो होती है मेल हनी बीज, उसमें अगुणित कोशिकाओं में भी समसूत्री विभाजन होता है। तो यही एनसीईआरटी की लाइन है। समसूत्री विभाजन डिप्लॉइड सेल्स में भी होगा, हैप्लॉइड सेल्स में भी होगा, अगुणित में भी होगा, द्विगुणित कोशिकाओं में भी होगा, पादपों में दोनों में होता है। एनिमल सेल्स में ज्यादातर द्विगुणित कोशिकाओं में और अपवाद के रूप में एनिमल्स में हनी बीज में, जो नर हनी बीज होती है, द्रोण जिसे कहते हैं, उसमें भी समसूत्री विभाजन होता है। यह एनसीईआरटी की लाइन है भाई। अब माइटोसिस में क्या होता है बच्चों? सिंपल सी बात है। माइटोसिस के अंदर एक कोशिका होती है, यह कोशिका विभाजन के द्वारा दो नई कोशिकाएं बनाती है। माइटोसिस तो सिंपल डिवीजन है, तो माइटोसिस में क्या होता है? समसूत्री विभाजन में एक कोशिका विभाजन के बाद दो नई कोशिकाएं बनाती है। ये दोनों कोशिकाएं जिनको डॉटर सेल्स कहते हैं, ये दोनों एक जैसी होती हैं या अलग-अलग होती हैं? जरा बताना तो, अब फिर कमेंट देखता हूं आप लोगों के। जब ये एक सेल है, कोशिका है, ये कोशिका बच्चों विभाजन के द्वारा जब दो नई कोशिकाएं बना रही है, दो कोशिकाओं में विभाजित हो रही है, तो ये एक जैसी कोशिकाएं हैं या अलग-अलग हैं? अरे बहुत बढ़िया, बिल्कुल सेम है, एग्जैक्ट कॉपी बनती है। हां, क्लोन ही कह दो आप, बिल्कुल सेम। सेम का मतलब है identical cells, identical daughter cells, एक समान कोशिकाएं।
तो समसूत्री विभाजन में बिल्कुल, इसका मतलब बच्चों अगर टू एन सेल है तो वो विभाजन के द्वारा दो नए टू एन टू एन सेल्स बनाएगा, और अगर एक अगुणित कोशिका है तो वो भी विभाजन के द्वारा दो अगुणित कोशिकाएँ बनाएगी। समसूत्री विभाजन डिप्लॉइड सेल में भी होगा, हैप्लॉइड सेल में भी होगा। विभाजन के बाद जो दो नई कोशिकाएँ बनेंगी वो बिल्कुल एक जैसी होंगी, बिल्कुल आइडेंटिकल। आज त्वचा कोशिकाएँ विभाजन करके वापस त्वचा कोशिकाएँ ही बनाएगी। लिवर सेल्स में विभाजन होगा तो नए लिवर सेल्स बनेंगे। आंत की कोशिकाएँ विभाजन के द्वारा आंत की कोशिकाएँ ही बनाएँगी। तो ये बिल्कुल की बिल्कुल एक समान पुत्री कोशिकाएँ बनाती हैं। इसका मतलब इसमें कोई आनुवांशिक विविधता होती ही नहीं है। आइडेंटिकल सेल्स बनते हैं और इसमें गुणसूत्रों की संख्या भी सेम रहती है। इनके अंदर गुणसूत्रों की संख्या सेम है। देखो भाई, टू एन था तो टू एन टू एन रहा, एन था तो एन और एन रहा, गुणसूत्रों की संख्या भी सेम रहती है। और क्योंकि गुणसूत्रों की संख्या सेम रहती है, इसे हम समसूत्री विभाजन या इक्वेशनल डिवीजन भी कहते हैं। कहते हैं कि नहीं? तो माइटोसिस या समसूत्री विभाजन में विभाजन के बाद दो कोशिकाएँ बनती हैं, दो की दो बिल्कुल आपस में भी एक जैसी, पैतृक के भी एक जैसी, सेम आइडेंटिकल सेल्स बनते हैं, कोई विविधता कोई चेंजेस नहीं आते। और क्योंकि इसमें गुणसूत्रों की संख्या भी सेम रहती है तो इस विभाजन को क्या कहेंगे? समसूत्री विभाजन या इक्वेशनल डिवीजन। आ गई बात समझ में बच्चों? अब क्या होगा इधर देखो, समसूत्री विभाजन में मैंने कहा एक कोशिका है और यह कोशिका का केंद्रक है। तो हमको पता है सबसे पहले तो कोशिका में क्या होगा, समसूत्री विभाजन में सबसे पहले तो केंद्रक का विभाजन होगा। सबसे पहले किसका विभाजन होगा बच्चों? केंद्रक का विभाजन होगा। और केंद्रक विभाजन को ही हम क्या कहते हैं? कैरियोकाइनेसिस। केंद्रक विभाजन को ही किस नाम से जानते हैं? कैरियोकाइनेसिस। तो सबसे पहले केंद्रक विभाजन होगा और केंद्रक विभाजन के पश्चात, केंद्रक विभाजन के पश्चात कोशिका द्रव्य का विभाजन होगा। केंद्रक विभाजन के बाद कोशिका द्रव्य का विभाजन होगा।
और कोशिका द्रव्य विभाजन को ही हम क्या कहते हैं? साइटोकाइनेसिस। तो यही तो हम पढ़ने वाले हैं, माइटोसिस है। समसूत्री विभाजन में पहले केंद्रक का विभाजन होगा, केंद्रक विभाजन होगा तो उसे कहेंगे कैरियोकाइनेसिस, और उसके बाद कोशिका द्रव्य का विभाजन होगा जिसे हम कहेंगे साइटोकाइनेसिस। आ गई बात समझ में? समसूत्री विभाजन अलैंगिक जनन का उदाहरण है। हमारे शरीर की जितनी कायिक कोशिकाएं हैं, जितने जितने के जितने बॉडी सेल्स हैं, उसमें समसूत्री विभाजन ही होगा, माइटोसिस ही होगा। लिवर सेल्स में, मसल के सेल्स में, ठीक है, सारे कायिक कोशिकाओं में समसूत्री विभाजन होगा। ये पादप कोशिकाओं में दोनों में होगा, जंतु कोशिकाओं में ज्यादातर द्विगुणित में होता है, लेकिन एनसीईआरटी में लिखा हुआ है जो नर हैं मधुमक्खियों के द्रोण्स, वो अगुणित होते हैं, उनमें भी समसूत्री विभाजन होता है। एक कोशिका विभाजन के द्वारा दो एक समान कोशिकाएं बनाती है, आइडेंटिकल सेल्स। त्वचा कोशिकाएं विभाजन के द्वारा त्वचा कोशिकाएं बनाएँगी, लिवर सेल्स विभाजन के द्वारा लिवर सेल्स बनाएँगे, बिल्कुल एक जैसे हूबहू क्लोन्स, आइडेंटिकल सेल्स। और गुणसूत्रों की संख्या समान रहेगी, समान रहेगी उसे हम क्या कहेंगे? समसूत्री विभाजन। पहले केंद्रक विभाजन हम देखेंगे और केंद्रक विभाजन के पश्चात कोशिका द्रव्य विभाजन देखेंगे। इतना सबको क्लियर है क्या बच्चों, बता दो, इतना क्लियर है? एक बार समसूत्री विभाजन हम पूरा कंप्लीट करके फिर मैं आपको ब्रेक भी दूँगा और फिर मियोसिस कंप्लीट कराने के बाद 360 डिग्री पूरा वापस सिस्टम देख लेंगे। अरे बहुत बहुत धन्यवाद है। देखो एक चीज मैं हमेशा कहता हूँ, आप लोगों ने मेरे पहले वीडियो में भी बहुत प्यार दिया था आप लोगों ने, और इस वीडियो में भी उतना ही प्यार आप बरसा रहे हैं, तो ये देखकर मुझे बहुत अच्छा लगता है। और इतनी कोशिश मेरी हमेशा रहती है कि मैं आपको एनसीईआरटी के page by page, word by word को फ्लो चार्ट के माध्यम से समझा सकूँ, ताकि अंतिम ढाई तीन महीनों में आपका ये रिवीजन जो है वो बिल्कुल टिप्स पे हो जाए। ठीक है भाई, तो अब समसूत्री विभाजन में सबसे पहले हम किसकी बात करेंगे? कैरियोकाइनेसिस की या केंद्रक विभाजन की। <clears throat> ठीक है भाई, चलो आ जाओ। तो अब हमारे पास सबसे पहले हम किसकी बात करेंगे? कैरियोकाइनेसिस। और कैरियोकाइनेसिस को हम क्या कहते हैं? केंद्रक विभाजन। कैरियोकाइनेसिस को क्या कहेंगे? केंद्रक विभाजन। और इसमें हमारे पास चार प्रमुख अवस्थाएँ आती हैं।
इसमें हमारे पास चार प्रमुख अवस्थाएं आएंगी बच्चों। कौन कौन सी? प्रोफेज, मध्य अवस्था मेटाफेज, पश्च अवस्था यानी एनाफेज और अंत अवस्था यानी टीलोफेज। तो केंद्रक विभाजन की बात हो रही है, कैरियोकाइनेसिस की बात हो रही है। केंद्रक विभाजन में हम ये चार अवस्थाएं पढ़ेंगे, डायग्राम से समझेंगे। और इतना याद रखना बच्चों, अगर सवाल आ जाए प्रोफेज से पहले अवस्था कौन सी है, प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज, ये तो है केंद्रक विभाजन, लेकिन प्रोफेज से पहले क्या होगी? तो दिमाग में ऐसा घुमा के रखना भाई, जी वन है, तैयारी है, एस है, जी टू है और फिर प्रोफेज है। इतना तो समझ ही गए होंगे ना, प्रोफेज से पहले तो अंत यही तो आएगी। तो इसका मतलब जी टू के बाद की अवस्था कौन सी है? प्रोफेज। तो प्रोफेज से पहले कौन सी है? जी टू। प्रोफेज से पहले अवस्था कौन सी है? जी टू। आ गई। अब देखो बच्चों, बिल्कुल सामान तरीके से कैसे याद रखना है। एक ही, एक ही स्लाइड पर सारे पॉइंट्स बता दूंगा और एक सवाल उससे बाहर नहीं बनेगा। देखो इतना चीज मैं आपको बता रहा हूं, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, जो वीडियो ले रहा हूं उसको रिकॉर्ड कर लेना। इस सवाल या इस चैप्टर से एक भी सवाल इस क्लास, इस स्लाइड से बाहर नहीं जाने वाला है। जितने टॉपिक्स हम पढ़ेंगे सारे स्लाइडों में जो टॉप, जो फ्लो चार्ट बना रहा हूं, एक सवाल उस फ्लो चार्ट से बाहर नहीं जाने दूंगा। एनसीईआरटी का सारा पॉइंट इस फ्लो चार्ट से ही समझ जाएंगे। ठीक है भाई, अब देखो क्या है। यहां पर अपन ने बना लिया प्रोफेज, यहां पर मैंने बना लिया मेटाफेज, यहां पर मैंने ले लिया एनाफेज और आखिरी अवस्था है टीलोफेज। ठीक है, अब सुनना बच्चों ध्यान से, एक ही पर सारा सिस्टम बना दूंगा। प्रोफेज से ठीक पहले क्या हुआ था? प्रोफेज से ठीक पहले जी टू अवस्था थी। और एक चीज मैंने आपको पिछले लेक्चर में भी बताई थी कि जब तक अंतरावस्था रहती है, इंटरफेज रहता है, अंतरावस्था में क्रोमैटिन के धागे दिखते हैं। मैंने आपको बताया था पिछले लेक्चर में भी, रुमाल से समझाया था, आपको याद होगा तो याद हो, रुमाल से मैंने बताया था कि जब, अरे रुमाल निकल नहीं रहा है हमसे, हां मैंने आपसे बताया था जब अंतरावस्था होती है इंटरफेज, तो आपके पास यह बिखरा हुआ होता है क्रोमैटिन, और विभाजन के दौरान यह समेट के संघनित होकर, कंडेंस होकर क्रोमोसोम बन जाता है।
अंतरावस्था में जी वन एस जी टू में पूरा का पूरा बिखरा हुआ रहता है ये, इसे क्रोमैटिन कहते थे। और ये क्रोमैटिन विभाजन के दौरान संघनित होकर, कंप्रेस होकर, कॉम्पैक्ट होकर क्रोमोसोम बन जाता है। तो अब आप सुनो, सबसे पहला प्रोफेज में क्या होगा? प्रोफेज में सबसे पहले पद में ही क्या होगा? सबसे पहली चीज, जो क्रोमैटिन के रेशे थे वो क्रोमैटिन के रेशे संघनित होकर गुणसूत्रों का रूप लेंगे। क्रोमैटिन मटेरियल कंडेंस होकर क्रोमोसोम बनाएगा, बनाएगा, बनाएगा। तो पहला लक्षण प्रोफेज में क्या हो गया बच्चों? पहला लक्षण हो गया जो क्रोमैटिन के रेशे हैं, क्रोमैटिन के रेशे संघनित होकर, संघनित का मतलब कंडेंस होकर गुणसूत्र में रूपांतरित होंगे। गुणसूत्र यानी क्रोमोसोम में रूपांतरित होंगे। तो पहला लक्षण है क्रोमैटिन रेशे संघनित होकर गुणसूत्र में रूपांतरित होंगे। मतलब कैसे? हर एक गुणसूत्र आपको कैसा दिखेगा? ऐसा। हर क्रोमोसोम में ऐसा, ये एक, ये दूसरा, और ऐसा एक और बना देता हूं, एक ही बना देता हूं यार, जगह नहीं है। ये आपके पास एक गुणसूत्र ऐसा दिखेगा और इस गुणसूत्र में, हर एक गुणसूत्र में कितनी क्रोमैटिड्स हैं भाई? हर एक गुणसूत्र में ये दो सिस्टर क्रोमैटिड्स होती हैं। हर एक गुणसूत्र में कितनी सिस्टर क्रोमैटिड्स होंगी? दो। दो क्यों बनी? अरे दो क्यों आई? रेप्लिकेशन के कारण। रेप्लिकेशन के कारण दो आई ना। एस अवस्था में डीएनए का रेप्लिकेशन हुआ, तभी तो एक गुणसूत्र में कितनी क्रोमैटिड्स आई? दो। तभी तो टू सी से फोर सी हुआ। और इन दोनों सिस्टर क्रोमैटिड्स को, दोनों सिस्टर क्रोमैटिड्स को जोड़ के कौन रखता है? गुणसूत्रीय बिंदु सेंट्रोमियर। दोनों सिस्टर क्रोमैटिड को जोड़ के कौन रखता है? गुणसूत्रीय बिंदु या सेंट्रोमियर। और इस सेंट्रोमियर के दोनों तरफ प्रोटीन के डिस्क हैं। ये सब अपन ने पिछले चैप्टर में देखा था बच्चों, काइनेटोकोर।
हाँ या ना? तो आपको क्या ध्यान में रखना है? प्रोफेज है। प्रोफेज में क्रोमैटिन रेशे जो थे वो क्रोमैटिन रेशे संघनित होकर किसका रूप लेंगे? क्रोमोसोम का। मैंने एक क्रोमोसोम बनाया है, ऐसे कितने क्रोमोसोम्स होंगे? ऐसे 46 क्रोमोसोम्स होंगे। ये एक क्रोमोसोम है, ऐसे कितने क्रोमोसोम्स हैं? 46। हर क्रोमोसोम में कितनी क्रोमैटिड्स हैं? दो। हर क्रोमोसोम में कितनी क्रोमैटिड्स हैं? दो। और जितनी क्रोमैटिड, सुन लेना, जितनी क्रोमैटिड्स उतने काइनेटोकोर, जितनी क्रोमैटिड उतने काइनेटोकोर, यह भी एनसीईआरटी में है। तो दो सिस्टर क्रोमैटिड हैं तो दो काइनेटोकोर हैं, और सेंट्रोमियर एक है। गुणसूत्रीय बिंदु कितना है? एक है। आ गई बात समझ में, पहला लक्षण। अब दूसरा क्या होगा बच्चों? दूसरा लक्षण क्या आता है? प्रोफेज में क्या होगा? अब प्रोफेज में जो तारक काय थी, सेंट्रोसोम, सेंट्रोसोम भी दो बन चुके हैं, दोनों विपरीत ध्रुवों की ओर गति करेंगे। मतलब अब आपके पास दूसरा लक्षण है कि जो सेंट्रोसोम है, सेंट्रोसोम जिसे हम कहते हैं तारक काय, तारक काय क्या करेंगे बच्चों? विपरीत ध्रुवों की ओर गति करेगा। मतलब ये सेल है, अगर ये सेल है, न्यूक्लियस है बच्चों, इसमें आपके पास ये गुणसूत्र है, एक गुणसूत्र जिसमें दो सिस्टर क्रोमैटिड्स हैं, ये रहे। अब इसमें तारक काय, ये देखो तारक काय हैं, ये तारक काय विपरीत ध्रुवों की ओर गति करेंगे और तर्कु तंतु बनाना प्रारंभ करेंगे। क्या होगा? तारक काय विपरीत ध्रुवों की ओर गति करेंगे और तर्कु तंतु, स्पिंडल फाइबर, तर्कु तंतु का निर्माण प्रारंभ होगा। पूरे नहीं बनेंगे बच्चों, केवल तर्कु तंतु का प्रारंभ होगा, सूक्ष्म नलिकाएँ बनने लगेंगी इससे। तारक काय विपरीत ध्रुवों की ओर गति करेंगे, तारक काय विपरीत ध्रुवों, ये देखो ये तारक काय मतलब दो तारक केंद्र इस ध्रुव की तरफ और दूसरे तारक काय इस ध्रुव की तरफ जा रहे हैं और उससे सूक्ष्म नलिकाएँ बन रही हैं। और तीसरी चीज, तीन ही चीजें हो रही हैं प्रोफेज में, अभी बता दूँगा। प्रोफेज में तीसरी चीज ही है, और तीसरा लक्षण है कि प्रोफेज के अंत तक आते आते लेट प्रोफेज में, लेट प्रोफेज में क्या होगा बच्चों? न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, केंद्रक झिल्ली, केंद्रिका, ईआर और गोल्जी, ये सब विलुप्त हो जाएँगी। इन सब का अपघटन हो जाएगा। तीन ही चीजें याद रखनी है, चौथा सवाल बन ही नहीं सकता। तीन ही चीजें प्रोफेज में हो रही हैं। पहला, क्रोमैटिन रेशे संघनित होकर गुणसूत्रों का रूप ले रहे हैं। पहला, क्रोमैटिन रेशे थे, क्रोमैटिन रेशे होकर संघनित होकर ये गुणसूत्र के रूप में दिखाई देंगे। एक सेंट्रोमियर है, एक गुणसूत्रीय बिंदु है, दो सिस्टर क्रोमैटिड्स हैं और दो काइनेटोकोर हैं। फिर तारक काय, तारक काय का द्विगुणन भी कहां हुआ था? ऐसा अवस्था में। ये तारक काय विपरीत ध्रुवों की ओर गति करेंगी, तर्कु तंतु प्रारंभ हो जाएँगे बनने। और अंत में प्रोफेज के अंत तक आते आते न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, केंद्रिका, ईआर, गोल्जी काय विलुप्त हो जाती हैं। ये आपके पास प्रोफेज है। एनसीईआरटी की एक लास्ट लाइन है, प्रोफेज के लास्ट में लिखा हुआ है, सुनना, इससे सूक्ष्म नलिकाएँ निकलेंगी, उसको एस्टर कहेंगे। एस्टर, एस्टर और स्पिंडल फाइबर को मिलाकर माइटोटिक अपैरेटस कहते हैं। लिखा हुआ है कि नहीं लिखा हुआ? समसूत्री उपकरण या माइटोटिक अपैरेटस है, वो लास्ट लाइन है प्रोफेज की। ये जो एस्टर्स निकलेंगे यहाँ से सूक्ष्म नलिकाएँ और स्पिंडल फाइबर का समूह क्या कहलाएगा? माइटोटिक अपैरेटस। आ गई बात समझ में। प्रोफेज में तीन ही बिंदु याद रखने हैं यार। क्या हुआ था? ऐसे बिखरे हुए क्रोमैटिन थे, संघनित होकर गुणसूत्र बने, फिर तारक काय विपरीत ध्रुवों की तरफ गए, सूक्ष्म नलिकाओं से एस्टर स्पिंडल फाइबर्स बनने प्रारंभ हुए और प्रोफेज के अंत तक आते आते केंद्रक झिल्ली, केंद्रिका, ईआर, गोल्जी विलुप्त हो गया, विलुप्त हो गया। एनसीईआरटी में अब इसके डायग्राम को भी समझेंगे बच्चों। एनसीईआरटी में दो डायग्राम है, अर्ली प्रोफेज और लेट प्रोफेज। अर्ली प्रोफेज में तो केंद्रक झिल्ली ऐसे बना रखी है, लेकिन प्रोफेज, लेट प्रोफेज में केंद्रक झिल्ली विलुप्त होते हुए दिखा रखी है। लेट प्रोफेज की पहचान ही है कि केंद्रक झिल्ली और केंद्रिका विलुप्त होने लग गए हैं। अब आता है बच्चों मेटाफेज। मेटाफेज, अब नेक्स्ट अवस्था कौन सी आती है? मेटाफेज। मेटाफेज में क्या होगा? पहली चीज, हमको कैसे मालूम चलेगा कि प्रोफेज खत्म हुआ है और मेटाफेज चालू हुआ है? ठीक है, हमें कैसे मालूम चलेगा कि प्रोफेज खत्म हुआ है और मेटाफेज चालू हुआ है? तो जब पूरा केंद्रक झिल्ली विलुप्त हो जाएगी बच्चों, सोचो, जब केंद्रक झिल्ली, केंद्रिका सब विलुप्त हो गई तो सारे गुणसूत्र जो हैं, सारे गुणसूत्र कहाँ आ जाएँगे बच्चों? कोशिका द्रव्य में। ये सारे गुणसूत्र जो हैं वो कहाँ आ जाएँगे?
कोशिका द्रव्य में आ जाएँगे ना। तो एनसीईआरटी में इस डायग्राम को लिखा हुआ है ट्रांजिशन टू मेटाफेज, मतलब आपको कैसे पता चलेगा कि मेटाफेज चालू हुआ है? आपको कैसे मालूम चलेगा कि मेटाफेज चालू हुआ है? सारे गुणसूत्र कोशिका द्रव्य में आ जाएँगे, केंद्रक झिल्ली विलुप्त हो चुकी होगी। तो मेटाफेज का मतलब है केंद्रक झिल्ली, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन पूर्ण रूप से घुल चुकी है, पूर्ण रूप से घुल चुकी है, और सभी गुणसूत्र कहां आ गए? सभी गुणसूत्र कोशिका द्रव्य में आ चुके हैं। सारे के सारे क्रोमोसोम साइटोप्लाज्म में आ गए हैं। इसका मतलब मेटाफेज चालू हो गया। अब मेटाफेज में क्या होगा भाई? मेटाफेज में तर्कु तंतु स्पिंडल फाइबर पूर्ण रूप से बन जाएँगे। यही तो होगा। अब आपके पास क्या हो रहा है? स्पिंडल फाइबर। देखो एक चीज है, सबसे पहली चीज मेटाफेज की शुरुआत कैसे पता चलेगी? एनसीईआरटी की लाइन है कि आपको कैसे मालूम चलेगा प्रोफेज खत्म हुआ है, मेटाफेज की शुरुआत हुई है। हमें मालूम चलेगा जब केंद्रक झिल्ली पूर्ण रूप से विलुप्त हो जाएगी, सारे गुणसूत्र, सारे क्रोमोसोम्स कोशिका द्रव्य में आ जाएँगे, मतलब मेटाफेज चालू हो गया है। अब बेस्ट सारे गुणसूत्र संघनित कहां होंगे? सारे के सारे गुणसूत्र संघनित बेस्ट कॉम्पैक्ट किस अवस्था में होंगे? <coughs> मेटाफेज। इसका मतलब गुणसूत्रों की आकारिकी, गुणसूत्रों की आकारिकी या मॉर्फोलॉजी स्टडी करने के लिए, गुणसूत्रों की आकारिकी और मॉर्फोलॉजी स्टडी करने के लिए बेस्ट अवस्था कौन सी है? मेटाफेज। जब आपको सबसे बेहतर गुणसूत्र किसमें दिखाई देंगे? मेटाफेज में, क्योंकि ये बेस्ट कंडेंस हो चुके हैं, बेस्ट संघनित हो चुके हैं। तो बेस्ट गुणसूत्र की आकारिकी का अध्ययन किस अवस्था में होगा? मेटाफेज। फिर क्या बनेंगे? Spindle fibre. स्पिंडल फाइबर कौन से प्रोटीन से बने होते हैं बच्चों? ट्यूबुलिन प्रोटीन से। सत्तानवे प्रतिशत ट्यूबुलिन प्रोटीन होता है, तीन प्रतिशत आरएनए। तो ट्यूबुलिन प्रोटीन से क्या बने होते हैं? तर्कु तंतु। और ये स्पिंडल फाइबर का बहुलीकरण, स्पिंडल फाइबर का पॉलीमराइजेशन, बहुलीकरण भी कहां हो जाता है? मेटाफेज में। और मध्य में एक मेटाफेज पट्टी बनती है जिसको इक्वेटोरियल प्लेट या मेटाफेज प्लेट कह सकते हो, और सारे गुणसूत्र यहां पर आकर व्यवस्थित हो जाते हैं। ये रहे।
ये आपके पास गुणसूत्र सेंट्रोमियर सिस्टर क्रोमेटिड्स को लेकर कहां पर व्यवस्थित हो गया भाई? मेटाफेज पट्टी पर। ये मैंने तीन गुणसूत्र बनाए हैं, हमको पता है ऐसे कितने गुणसूत्र होंगे? 46। सारे गुणसूत्र मध्य पट्टी या मेटाफेज पट्टी पर आकर व्यवस्थित हो जाते हैं। तो किस अवस्था की बात हो रही है? मेटाफेज। वापस देख लो, मेटाफेज में भी आपको ये तीन चार चीजें ही ध्यान में रखनी है। क्या ध्यान में रखनी है? मेटाफेज की शुरुआत कैसे हुई? केंद्रक आवरण, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन पूरा नष्ट हुआ, सारे कोशिका द्रव्य में गुणसूत्र आ गए, सारे गुणसूत्र साइटोप्लाज्म में आ गए, इसका मतलब मेटाफेज की शुरुआत हो गई। हो गई मेटाफेज की शुरुआत, कर ली मेटाफेज की शुरुआत हमने, ये रहा। एनसीईआरटी में ऐसा ट्रांजिशन टू मेटाफेज दे रखा है। फिर क्या होगा? तर्कु तंतु का बहुलीकरण। ये स्पिंडल फाइबर जो है तर्कु तंतु का बहुलीकरण होगा। ये तर्कु तंतु जुड़े हुए किससे हैं बच्चों? अच्छा, ये तर्कु तंतु किससे जुड़े रहेंगे? काइनेटोकोर से। तर्कु तंतु किससे जुड़े रहेंगे भाई? काइनेटोकोर। यही तो काइनेटोकोर हैं जो जिसपे तर्कु तंतु जुड़ते हैं। और सारे गुणसूत्र, सारे गुणसूत्र सिस्टर क्रोमेटिड्स के साथ मध्य पट्टी पर व्यवस्थित हो जाएंगे। अनामिका जी ने पूछा है सर क्या सेल, सेल डेली डिवाइड करता है? बेटा आवश्यकता पड़ने पर डिवीजन होगा ना। जैसे मैंने आपका कहा अभी अपनी त्वचा कोशिका है बेटा, इस त्वचा कोशिका में अभी तो विभाजन हो ही नहीं रहा, तो आवश्यकता होने पर विभाजन होता है बेटा। रुधिर कोशिकाओं में विभाजन होता है आवश्यकता पड़ने पर, लिवर कोशिकाएं वृद्धि की जरूरत होगी तब विभाजन होगा, विकास की जरूरत होगी तब विभाजन होगा, मरम्मत की जरूरत होगी तब विभाजन होगा। तो मेटाफेज सबको क्लियर। मेटाफेज में सारे गुणसूत्र मध्य पट्टी पर आकर व्यवस्थित हो गए हैं, तर्कु तंतु काइनेटोकोर से जुड़े हुए हैं। तर्कु तंतु जो हैं वो काइनेटोकोर से जुड़ चुके हैं। मेटाफेज सबको क्लियर। और सबसे अधिक गुणसूत्र संघनित किस अवस्था में होते हैं? मेटाफेज। तो गुणसूत्रों की आकारिकी का अध्ययन कब होगा? मेटाफेज। अब नेक्स्ट अवस्था एनाफेज। बेटा भुजा की अवस्था तो आपको एनाफेज में दिखाई देगी। अब मेटाफेज के बाद कौन सी अवस्था आएगी बच्चों? एनाफेज आएगी। अब नेक्स्ट आपके पास नेक्स्ट अवस्था आती है एनाफेज।
एनाफेज सबसे छोटी अवस्था, कोशिका विभाजन की सबसे छोटी अवस्था एनाफेज है। एनाफेज में क्या होगा बच्चों, आप देखो, एनाफेज में ये जो तर्कु तंतु थे इनकी लंबाई छोटी होगी। ये जो तर्कु तंतु थे ना बच्चों, ये स्पिंडल फाइबर जो थे ये छोटे होंगे। अब देखो तर्कु तंतु छोटे होंगे तो क्या होगा बच्चों, देखो यहां से तर्कु तंतु इस काइनेटोकोर को खींचेंगे और नीचे से यहां पर, आप इमेजिन करो ये ऊपर वाला तर्कु तंतु है, नीचे वाला तर्कु तंतु है, दोनों काइनेटोकोर को ऊपर से और एक नीचे से खींच रहा है। ये ऊपर से खींच रहा है, ये नीचे से खींच रहा है, ऊपर से खींच रहा है, नीचे से खींच रहा है। तो ऊपर से खींचेगा और नीचे से खींचेगा तो सेंट्रोमियर मध्य से विघटित होगा, गुणसूत्रीय बिंदु मध्य से विघटित होंगे और सिस्टर क्रोमेटिड अलग-अलग होगी। आप इमेजिन करो ये गुणसूत्रीय बिंदु है बच्चों, ये गुणसूत्रीय बिंदु है, ये दोनों सिस्टर क्रोमेटिड हैं, ये काइनेटोकोर है और ये तर्कु तंतु हैं। सही बात है। अब ये तर्कु तंतु ऊपर की ओर उसको खींचेंगे, ये तर्कु तंतु नीचे की ओर खींचेंगे, दोनों काइनेटोकोर को विपरीत दिशा में खींचेंगे तो सेंट्रोमियर, सेंट्रोमियर मध्य से विघटित होगा, सेंट्रोमियर मध्य से विघटित होगा तो सिस्टर क्रोमेटिड सेपरेट होंगी ना। सेंट्रोमियर मध्य से विघटित होगा, सिस्टर क्रोमेटिड सेपरेट होंगी, फोर सी से अवस्था वापस टू सी टू सी हो जाएगी। एनाफेज में अब क्या होगा बच्चों, तारक गुणसूत्रीय बिंदु यानी सेंट्रोमियर स्प्लिट होगा और सेंट्रोमियर का विघटन होगा या सेंट्रोमियर की स्प्लिटिंग होगी, तो कौन अलग-अलग होगा, सिस्टर क्रोमेटिड अलग होंगे। सो सिस्टर क्रोमेटिड्स पृथक होंगे और विपरीत ध्रुवों की ओर गति करेंगे। सिस्टर क्रोमेटिड्स पृथक होंगे और विपरीत ध्रुवों की ओर गति करेंगे इस तरह से। अब इसमें क्या हो रहा है, सिस्टर क्रोमेटिड अलग होके पृथक हो रहे हैं, इसमें गुणसूत्रीय बिंदु आगे की तरफ है, सेंट्रोमियर आगे की तरफ है और भुजा यानी क्रोमेटिड जो है वो पीछे की तरफ है। ये एनसीईआरटी की लाइन है। जब सिस्टर क्रोमेटिड अलग-अलग हो रही हैं तो गुणसूत्रीय बिंदु आगे है और सिस्टर क्रोमेटिड उसके पीछे जा रही है। और जब वी जे आई और L shape, V J I L shape study करना होता है तो इस अवस्था में किया जाता है।
अरे आ रही है कि नहीं आ रही है बात? आसान है, बहुत आसान है, एक बार समझ आ गया ना तो फिर जवाब गलत नहीं होगा। ठीक है, एनसीईआरटी का कोई पॉइंट आप पढ़ते रहना, एक पॉइंट नहीं छोड़ा है, जितने पॉइंट है सारे के सारे पॉइंट बता रहा हूँ एक साथ। अब सिस्टर क्रोमेटिड अलग हो गई तो अवस्था वापस फोर सी से क्या हो गई, टू सी टू सी हो गई। अब ये वापस देखो एक दो तीन, वैसे ही सारे ये गुणसूत्र अलग, ये गुणसूत्र अलग हो गए। हाँ, वी आई जे और एल शेप पता करना हो, इन शेप का अध्ययन अगर आपको करना हो तो वो किस अवस्था में किया जाता है, एनाफेज में करा जाता है। अब आपको आखिरी आ गया टीलोफेज, और टीलोफेज में अलग से तो कुछ याद ही नहीं रखना। टीलोफेज प्रोफेज का उल्टा है, टीलोफेज जो है वो प्रोफेज का उल्टा है। जो जो प्रोफेज में हुआ था ना उसका उल्टा जो है वो कहां होगा, टीलोफेज में। जो जो प्रोफेज में हुआ था उसका उल्टा क्या होगा, टीलोफेज में होगा ना। तो अंतिम अवस्था आ गई आपके पास टीलोफेज। क्या होगा टीलोफेज में, आप सोचो क्या होगा। आपके पास केंद्रक झिल्ली, केंद्रिका, ये सब पुनः लौट आएंगे। केंद्रक झिल्ली, केंद्रिका, ईआर, ये देखो आपके पास न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, केंद्रिका, न्यूक्लियोलस, ईआर, गोल्जी, इनका पुनः निर्माण हो जाएगा। और जो क्रोमोसोम थे, गुणसूत्र थे बच्चों, वो गुणसूत्र असंघनित होकर वापस क्रोमैटिन रेशो में परिवर्तित हो जाएंगे। ये आपके पास वापस ये सारे के सारे गुणसूत्र वापस और वापस कैसे हो जाएंगे, ये क्रोमैटिन रेशो में परिवर्तित हो जाएंगे। जो जो याद रखना बच्चों, आपके पास सिंपल सा प्रोफेज में क्या हुआ था, क्रोमैटिन रेशे गुणसूत्रों में संघनित हुए थे, यहां पर गुणसूत्र वापस क्रोमैटिन रेशो में संघनित, असंगनित हो गए। वहां पर केंद्रक झिल्ली, केंद्रिका, ईआर, गोल्जी विलुप्त हो गई थी, अपघटित हो गई थी, यहां पर वापस निर्मित हो गई और केंद्रक विभाजन हो गया। भाई हमको केंद्रक विभाजन करना था और दो केंद्रक में बराबर डीएनए जोड़, बराबर डीएनए भेजना था, तो हमने वापस पुराना डीएनए भेज दिया। आ गई बात सबको समझ में? के, केंद्रक विभाजन एक बार जरा कमेंट करके बता दो। क्वेश्चन प्रैक्टिस अजय जी करेंगे बेटा लाखरी में। ये चैप्टर आधे से ज्यादा अपन ने कर लिया है, अब सिर्फ अर्धसूत्री विभाजन करना है, उसके बाद क्वेश्चन प्रैक्टिस कराऊंगा बेटा, स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन कराऊंगा, एजर्शन रीजन वाले क्वेश्चन कराऊंगा, प्रीवियस ईयर हर तरह के सवाल कराऊंगा, हर तरह के सवाल करेंगे। एनसीईआरटी को ऐसे एक भी चीज है जो छोड़ नहीं पाएगी।
तो सबको क्लियर है बच्चों, Prophase, metaphase, anaphase, telophase. Prophase में क्रोमैटिन रेशे गुणसूत्रों में संघनित हुए, तारक काय विपरीत ध्रुवों की तरफ आकर तर्कु तंतु का निर्माण प्रारंभ हुआ, अंत तक आते आते केंद्रक झिल्ली, केंद्रक केंद्रिका, ईआर गोल्जी विलुप्त हो गए। फिर सारे गुणसूत्र कोशिका द्रव्य में आ गए, केंद्रक झिल्ली विघटित हो चुकी है, मेटाफेज की शुरुआत हो गई। गुणसूत्रों की आकारिकी का अध्ययन करना है, बेस्ट स्टेज मेटाफेज है। फिर तर्कु तंतु का बहुलीकरण पूरा होगा, मध्य में मेटाफेज पट्टी बनेगी और सारे गुणसूत्र मेटाफेज पट्टी पर व्यवस्थित हो जाएँगे। फिर एनाफेज में सेंट्रोमियर मध्य से विघटित होगा, सेंट्रोमियर विघटित होगा तो सिस्टर क्रोमैटिड अलग-अलग होंगे और विपरीत ध्रुवों की ओर गति करेंगे। और टीलोफेज में अंतिम अवस्था है, टीलोफेज में वापस प्रोफेज का उल्टा है, केंद्रक झिल्ली वापस आ जाएगी, केंद्रिका वापस आ जाएगा, ईआर गोल्जी पुनः निर्मित हो जाएँगी और गुणसूत्र असंगठित होकर क्रोमैटिन रेशो में परिवर्तित हो जाएँगे। ठीक है बच्चों, ये हमने केंद्रक विभाजन देख लिया। अब केंद्रक विभाजन के बाद सिर्फ एक चीज रह गई, कोशिका द्रव्य विभाजन। एक सवाल पूछा है दिशा जी ने बार बार, सर इंटरजोनल फाइबर क्या होते हैं? दिशा बेटा देखो, वैसे तो तर्कु तंतु या स्पिंडल फाइबर्स जो होते हैं ना बेटा, वो तीन तरह के होते हैं। कंटिन्यूअस फाइबर्स होते हैं, क्रोमोसोमल फाइबर्स होते हैं, इंटरजोनल फाइबर्स होते हैं। बट बेटा मैंने वो आपको जानबूझकर इसलिए नहीं बताया है क्योंकि वो एनसीईआरटी में नहीं दे रखा है और आज तक लास्ट के 10 साल, 15 साल, 20 साल के सवाल उठा के देख लेना, कहीं पर नहीं दे रखा है। तो लास्ट के समय में यही चाहूँगा कि आप वही चीजें पढ़े जो एनसीईआरटी में है। तीन तरह के तर्कु तंतु, तीन तरह के स्पिंडल फाइबर होते हैं बेटा। एक क्रोमोसोमल फाइबर्स होते हैं जो गुणसूत्र से जुड़ते हैं, एक सतत कंटिन्यूअस फाइबर होते हैं जो एक तारककाय से लेकर दूसरे तारककाय तक जाते हैं, और तीसरे तर्क गुणसूत्रों के बीच में, काइनेटोकोर के बीच में इंटरजोनल फाइबर्स होते हैं। बट वो मैंने जानबूझकर नहीं बताया बेटा क्योंकि वो आवश्यकता नहीं है, कतई आपका प्रश्न नहीं बन सकता। ठीक है बेटा। अब हमारे पास कोशिका द्रव्य विभाजन या साइटोकाइनेसिस, ये साइटोकाइनेसिस करते हैं बच्चों, उसके बाद हम 10 मिनट का ब्रेक लेंगे अर्धसूत्री विभाजन पढ़ने से पहले, और फिर जबरदस्त तरह के क्वेश्चंस हम कर लेंगे। अब साइटोकाइनेसिस का मतलब ही क्या है भाई? साइटोकाइनेसिस का मतलब ही है कोशिका द्रव्य विभाजन। केंद्रक विभाजन हो चुका है, केंद्रक विभाजन हो चुका है, तो अब आपके पास कोशिका द्रव्य का विभाजन होगा। कोशिका द्रव्य का विभाजन पादप कोशिका में अलग और जंतु कोशिका में अलग तरीके से। जंतु कोशिका में या एनिमल सेल्स में जंतु कोशिका और एनिमल सेल्स में कोशिका द्रव्य विभाजन अलग होगा बच्चों, और पादप कोशिका में यानी प्लांट सेल में अलग तरीके से होगा। पहले तो नाम आपको ध्यान में रखना है बच्चों, जंतु कोशिका में किस तरीके से होता है, जिसे हम कहते हैं क्लीवेज या कॉन्स्ट्रिक्शन फरो। इसको हम खांच या विदलन कहते हैं बच्चों, खांच या विदलन प्रकार होता है। और पादप कोशिका में सेल प्लेट मेथड होता है, कोशिका पट्टी। तो एक तो बच्चों सीधा सवाल आ सकता है आपके पास कि जंतु कोशिका में कोशिका द्रव्य विभाजन किस तरीके से होता है, खांच, विदलन या जिसे हम कहते हैं क्लीवेज या कॉन्स्ट्रिक्शन फरो, और पादप कोशिका में सेल प्लेट या कोशिका पट्टी मेथड। अब क्या मेथड है बच्चों, इधर देखो, बहुत आसान है। ये मेरे पास जंतु कोशिका है, जंतु कोशिका में क्या हो चुका है, केंद्रक विभाजन हो चुका है। जंतु कोशिका में केंद्रक विभाजन हो चुका है। अब कोशिका द्रव्य विभाजन करना है, तो कोशिका द्रव्य विभाजन बहुत आसान है। जो प्लाज्मा झिल्ली या कोशिका झिल्ली है उसमें संकुचन के कारण होगा। देखो बच्चों, आपको याद होगा अपन ने प्रोटीन्स देखे थे, सूक्ष्म कोशिका कंकाल, कोशिका कंकाल में अपन ने सूक्ष्म तंतु देखे थे, माइक्रोफिलामेंट्स। वो माइक्रोफिलामेंट्स या सूक्ष्म तंतु ऐसे प्रोटीन्स होते हैं जो प्लाज्मा झिल्ली को बाहर से अंदर की ओर संकुचित करते हैं। ठीक है ना, इमेजिन करो आप वो सनी देओल को ऐसे रस्सियों से बाँध रखा है, ठीक है ना, सनी देओल को ऐसे रस्सियों से बाँध रखा है और आपको पता है उसकी ताकत, ठीक है, गदर याद है आपको, तो हैंडपंप उखाड़ लेता है। तो फिर आप इमेजिन करो सनी देओल है और वो दोनों तरफ से ऐसे रस्सियों को अंदर खींच रहा है, तो वो सनी देओल कौन है? सूक्ष्म तंतु है, माइक्रोफिलामेंट्स। और वो माइक्रोफिलामेंट्स प्लाज्मा झिल्ली को बाहर से अंदर की तरफ खींच या संकुचित कर रहे हैं। यह मजदूर का हाथ है कात्या, लोहा पिघलाकर उसका आकार बदल देता है। तो यहीं पर यही हो रहा है। यह जो प्लाज्मा झिल्ली है ना, यह प्लाज्मा झिल्ली को बाहर से अंदर की तरफ संकुचित करके कोशिका को दो में विभाजित कर देते हैं। <clears throat> ठीक है, तो आपके पास सिंपल सी बात है, जो कोशिका झिल्ली है या सेल मेम्ब्रेन है वो बाहर से भीतर की ओर संकुचित होती है।
वो बाहर से भीतर की तरफ संकुचित या कॉन्ट्रैक्ट होती है। इसमें सूक्ष्म तंतु उसको बाहर से अंदर की तरफ संकुचित करते हैं और कोशिका दो में विभाजित हो जाती है। आसान, यहां पर ज्यादा लफड़ा है ही नहीं। प्रॉब्लम जो है वो प्रॉब्लम पादप कोशिका के साथ है, क्योंकि पादप कोशिका में भित्ति है बाहर, और पादप कोशिका के बाहर क्योंकि भित्ति है, पादप कोशिका के बाहर क्योंकि भित्ति है, इसलिए यह संकुचन से ऐसी चीज संभव है नहीं। हां बिल्कुल सही है, ये दिशा बाहर से अंदर है बच्चों। दिशा जब बाहर से अंदर होती है तो उसको आप फिजिक्स में क्या कहते हो? सेंट्रीपीटल कहते हैं। बिल्कुल सही है, बाहर से अंदर। अब यहां पर तो ऐसा संकुचन संभव नहीं है क्योंकि बाहर भित्ति है, और भित्ति में इतनी फ्लेक्सिबिलिटी नहीं होती है कि वो बाहर से अंदर की तरफ हो जाए संकुचित। तो यहां पर क्या होगा बच्चों, यहां पर कई सारे गोल्जी काय इकट्ठे होंगे। पादप कोशिका के केंद्र में कई सारे गोल्जी काय इकट्ठे होंगे। गोल्जी काय इकट्ठे होंगे, गोल्जी काय इकट्ठे होंगे तो कार्बोहाइड्रेट का स्त्रावन करेंगे। गोल्जी काय इकट्ठे होंगे और कार्बोहाइड्रेट के स्त्रावन से क्या बनेगा बच्चों? फ्रैग्मोप्लास्ट। फ्रैग्मोप्लास्ट जो है वो बेसिकली मध्य पट्टिका का निर्माण होगा, और मध्य पट्टिका का निर्माण अब अंदर से बाहर की तरफ होगा। यह मध्य पट्टिका का निर्माण अंदर से बाहर की तरफ होगा, मिडिल लैमेला, और कोशिका दो में विभाजित हो जाएगी। अंदर से बाहर निर्माण हो रहा है, इसे कहते हैं सेंट्रीफ्यूगल। सिंपल सी बात है, तीन चीजें ध्यान में रखनी है। जंतु कोशिका में कोशिका पत्ती का मेथड है, कोशिका पट्टी का मेथड है, उसमें कौन से कोशिकांग काम करेंगे? गोल्जी काय। गोल्जी काय किसका निर्माण करेगी? फ्रैग्मोप्लास्ट। फ्रैग्मोप्लास्ट मध्य पट्टी का मिडिल लैमेला को भीतर से बाहर की ओर बनाएंगे और कोशिका दो में विभाजित हो जाएगी। ये सेल प्लेट मेथड है बच्चों, ये जंतु कोशिका में विदलन वाला मेथड है, ये पूरा समसूत्री विभाजन है। जब कभी भी वृद्धि की जरूरत होगी, विकास की जरूरत होगी, मरम्मत की जरूरत होगी, और एनसीईआरटी में लिखा हुआ है केंद्र कोशिका द्रव्य के अनुपात को वापस स्थापित करना होगा तो समसूत्री विभाजन होगा। एनसीईआरटी में सिग्निफिकेंस में लिखा हुआ है कि समसूत्री विभाजन का सिग्निफिकेंस या महत्व क्या है। क्या महत्व है? वृद्धि में इसकी जरूरत पड़ती है, युग्मनज के विकास में समसूत्री विभाजन की जरूरत पड़ती है, मरम्मत में समसूत्री विभाजन की जरूरत पड़ती है, और अगर कोशिका का आयतन बहुत बढ़ जाता है, कोशिका साइज में बहुत ज्यादा बढ़ जाती है, तो उसका न्यूक्लियोसाइटोप्लाज्मिक रेशियो, केंद्रक कोशिका द्रव्य अनुपात को बराबर करने में भी माइटोसिस काम करता है।
काम करता है, यह भी दे रखा है। और एक एनसीईआरटी में पॉइंट यही याद रखना जिसको हम कहते हैं एनसी अनुपात। एनसी अनुपात जिसको हम कहते हैं केंद्रक कोशिका द्रव्य अनुपात या न्यूक्लियोसाइटोप्लाज्मिक रेशियो। इसको भी बनाए रखने के लिए समसूत्री विभाजन। होता है ना, एक एक क्लास है, ऑफलाइन क्लास है, मान लो एक ऑफलाइन क्लास में 25 बच्चे थे, फिर 50 हुए, फिर 100 हुए, फिर 200 हुए, 300 हुए। जब ऑफलाइन क्लासेस में स्टूडेंट्स बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं तो क्लासेस को दो में डिवाइड करते हैं। वही माइटोसिस है, कोशिका की वृद्धि में वो साइज, उसका आयतन बहुत ज्यादा बढ़ रहा है, तो फिर कोशिका विभाजन के द्वारा दो कोशिकाओं में टूट जाती है। यह भी समसूत्री विभाजन का महत्व है। और लास्ट में समसूत्री विभाजन में एक पॉइंट और है कि अगर एक कोशिका है, इस कोशिका में केवल केंद्रक विभाजन हो, केवल केंद्रक विभाजन हो यानी कैरियोकाइनेसिस ही हो, लेकिन साइटोकाइनेसिस ना हो, लेकिन साइटोकाइनेसिस ना हो तो क्या होगा बच्चों? बहुकेंद्र की अवस्था बनेगी। तो क्या बनेगी? बहुकेंद्रकीय अवस्था। अब इंग्लिश के एनसीईआरटी में बच्चों सिनसाइटिकम दे रखा है, इंग्लिश की एनसीईआरटी में सिनसाइटिकम दे रखा है, सिनसाइटिकम नहीं होगा, सीनोसाइटिक होगा। यह करेक्शन आ चुका है, अगर आपके एनसीईआरटी में नहीं है तो कर दीजिएगा। सिनसाइटिकम नहीं होगा, सीनोसाइटिक। जब केंद्रक विभाजन होगा, केंद्रक ने विभाजन कर दिया, कैरियोकाइनेसिस हो गया, परंतु कोशिका द्रव्य का विभाजन नहीं होता, तो कोशिका के अंदर बहुत सारे केंद्रक बन जाएँगे। इस बहुकेंद्र की अवस्था को सीनोसाइटिक कहते हैं, सिनसाइटिकम नहीं कहते। अरे कृष्णा जी काहे गुस्सा हो रहे हैं यार, गुस्सा वुस्सा मत हुआ करो यार प्लीज। देखो मैंने आपसे हमेशा कहा है, आप हो तो हम हैं। एक स्टूडेंट का प्यार, एक स्टूडेंट का विश्वास, एक स्टूडेंट का सिस्टम जो है वो एक टीचर हम आप पे निर्भर है यार, काहे गुस्सा हो रहे हैं, अब आपसे बात भी करेंगे हम। तो ये सीनोसाइटिक कंडीशन है, बहुकेंद्र की अवस्था है जो भ्रूण कोश, जो किसमें देखी जाती है, एंडोस्पर्म, भ्रूण पोष में देखी जाती है। तो इतना क्लियर है भाई, इतना सबको क्लियर है कि अगर केंद्रक विभाजन हो जाए लेकिन उसके बाद कोशिका द्रव्य विभाजन ना हो, तो जो बहुकेंद्र की अवस्था मल्टी न्यूक्लिएटेड कंडीशन बनती है उसको सीनोसाइटिक कहते हैं। नारियल का जो नारियल पानी आप पीते हैं ना, हाँ कोकोनट वाटर, वो liquid endosperm, free nuclear endosperm का ही एग्जाम्पल है। क्लियर है बात सबको बच्चों?
ठीक है बेटा, अर्ली मेटाफेज और लेट मेटाफेज में इतना याद रखना सिर्फ कि अर्ली मतलब है मेटाफेज ट्रांजिशन है और फिर अंतिम मेटाफेज जब पूरा मेटाफेज पट्टी बनकर गुणसूत्र उस पर व्यवस्थित हो जाएँगे। ठीक है बच्चों, सात बजे हैं, अब हमें काम कर रहे हैं, पंद्रह मिनट का ब्रेक ले रहे हैं और उसके बाद हम अर्धसूत्री विभाजन और उसके क्वेश्चंस की बात करेंगे। ठीक है बच्चों, तो अब हमारे पास पंद्रह मिनट का मैं आप लोगों को ब्रेक दे रहा हूँ, पंद्रह मिनट का ब्रेक आपको दे रहा हूँ। सवा सात बजे क्लास वापस चालू होगी। सवा सात बजे जब हम क्लास चालू करेंगे तो अब हमारे पास पढ़ने के लिए मियोसिस अर्धसूत्री विभाजन है और आपके लिए बढ़िया तरह के प्रश्न और क्वेश्चंस लेकर आया हूँ। और उस क्वेश्चंस में प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी हैं, एजर्शन रीजन भी है और स्टेटमेंट वाले सवाल भी हैं। ठीक है बच्चों, तो जरूर से थोड़ा ब्रेक वेक ले लीजिए, कुछ खा पी लीजिए। सवा सात बजे आपसे वापस मुलाकात होगी। ठीक है।
हेलो बच्चों, सबको वापस वेलकम है। आई होप आप सब लोगों ने ऐसा ब्रेक ले लिया होगा, भूख लगी होगी तो जरूर कुछ खा लिया होगा। तो इस सेशन में वापस मिलकर आपसे बहुत खुशी हो रही है। और ब्रेक से पहले अपन ने कोशिका चक्र की बात की थी, यानी कोशिका चक्र में जो तैयारी वाली अवस्था है यानी अंतरावस्था है उसकी हमने बात की थी, और उसके साथ साथ हम लोगों ने समसूत्री विभाजन या माइटोसिस पूरा कर लिया है। तो अब इस सेशन में, मतलब जो सेशन का सेकंड हाफ है, उस सेकंड हाफ में हम लोग अर्धसूत्री विभाजन या मियोसिस की बात करेंगे और आज से संबंधित, इस चैप्टर से संबंधित जो भी क्वेश्चन हम बना सकते हैं, एजर्शन रीजन सवाल हो, मल्टीपल चॉइस सवाल हो, स्टेटमेंट वाले सवाल हो, सब तरह के सवाल आज हम सॉल्व भी कर लेंगे। ठीक है, तो सबको बहुत बहुत वेलकम है बच्चों। आई होप सब लोग जुड़ चुके होंगे। अर्धसूत्री विभाजन या मियोसिस में आपको क्या-क्या चीजें ध्यान में रखनी है उसकी बात हम करेंगे और फिर हम क्वेश्चंस करने वाले हैं। बेटा पोस्ट और प्री क्या कहने चाह रहे हैं आप? आ, <clears throat> चलिए, तो समसूत्री विभाजन या माइटोसिस की हमने बात कर ली थी, अब हम मियोसिस या अर्धसूत्री विभाजन की बात करने वाले हैं। तो अब जब हम अर्धसूत्री विभाजन की बात करेंगे यानी मियोसिस की, तो सबसे पहली चीज आपको ध्यान में रखनी है, ये जो मियोसिस है या जिसको हम कहते हैं अर्धसूत्री विभाजन, ये कब देखा जाता है? लैंगिक जनन के दौरान। अर्धसूत्री विभाजन या मियोसिस जो है वो लैंगिक जनन के दौरान देखा जाता है। इसका मतलब जब लैंगिक जनन के दौरान युग्मक बनते हैं, पुरुषों में शुक्राणु बनते हैं मतलब स्पर्म्स बनते हैं, या पादपों में प्लांट्स में नर युग्मक या मेल गैमीट्स बनते हैं, मादाओं में अंड कोशिकाएँ बनती हैं, या मादा युग्मक जब गैमीट्स बनते हैं तो गैमीट्स के अंदर या गैमीट्स बनाने के दौरान कौन सा विभाजन देखा जाता है? अर्धसूत्री विभाजन।
तो पहली चीज आपको ध्यान में रखना है, जब हम अर्धसूत्री विभाजन की बात कर रहे हैं तो अर्धसूत्री विभाजन किस जनन के अंदर आता है? लैंगिक जनन या जिसे हम कहते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। तो पहला आप तो समझ ही गए होंगे, जब हम समसूत्री विभाजन, जब हम माइटोसिस की बात कर रहे थे तो वो तो अलैंगिक जनन का प्रकार था, लेकिन जब हम अर्धसूत्री विभाजन या लैंगिक, जब हम मियोसिस की बात करते हैं तो ये लैंगिक जनन के दौरान कब देखा जाता है? बिल्कुल सही, युग्मक जनन के दौरान, गेमीटोजेनेसिस के दौरान। नर युग्मक और मादा युग्मक के निर्माण में, मेल गैमीट्स हो, फीमेल गैमीट्स हो, शुक्राणु बनाने हो, अंडाणु बनाने हो, गैमीट्स बनाने के दौरान, युग्मक बनाने के दौरान जो है वो आपके पास अर्धसूत्री विभाजन होता है। तो सबसे पहली चीज याद रखनी है कि लैंगिक जनन में यानी युग्मक जनन या गैमीट्स बनाने के दौरान अर्धसूत्री विभाजन देखा जाता है। तो अब आपको याद रखना है बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट चीज, मियोसिस किन जीवों में नहीं होगा? तो कौन से ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं, कौन से ऐसे जीव हैं जिसमें मियोसिस नहीं होता? तो सिंपल सा बच्चों, जो भी जीव, जो भी ऑर्गेनिज्म लैंगिक जनन नहीं दर्शाते, जो भी ऑर्गेनिज्म लैंगिक जनन नहीं दर्शाते, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं दर्शाते, उनमें मियोसिस नहीं होता। जैसे पूरा का पूरा मोनेरा जगत होता है बच्चों, पूरा का पूरा मोनेरा किंगडम जो है, जिसमें आर्की जीवाणु, you bacteria, नीलहरित शैवाल, माइकोप्लाज्मा, इन सब में मियोसिस नहीं होता भाई। अर्धसूत्री विभाजन या मियोसिस लैंगिक जनन दर्शाने वाले जीवों में ही होता है। कोई भी ऑर्गेनिज्म जो लैंगिक जनन नहीं दर्शाता उसमें मियोसिस नहीं होता। याद रहेगा ये बात, केवल लैंगिक जनन दर्शाने वाले जीवों में, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन दर्शाने वाले जीवों में ही मियोसिस होता है और युग्मक जनन के दौरान होता है। फिर आपको दो इंपॉर्टेंट चीजें ध्यान में रखनी है बच्चों। पहली चीज तो आपको ध्यान में रखनी है, इसमें गुण सूत्रों की संख्या आधी हो जाती है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज, इसमें क्रोमोसोम का नंबर आधा हो जाता है, क्रोमोसोम की संख्या आधी हो जाती है, यानी इसलिए इसको रिडक्शनल डिवीजन या अर्धसूत्री विभाजन कहते हैं, क्योंकि इसमें गुणसूत्रों की संख्या आधी हो जाएगी। गुणसूत्रों की संख्या मतलब 2n से n होता है। गुणसूत्रों की संख्या आधी हो जाएगी, पहली चीज। N बाई टू नहीं होता बेटा, n बाई टू कभी नहीं होगा। इसका मतलब है अगुणित कोशिकाओं में मियोसिस नहीं होता।
हैप्लॉइड सेल्स में मियोसिस नहीं होता, हैप्लॉइड ऑर्गेनिज्म में होता है। अब एक और चीज है, एक और ट्विस्ट बता रहा हूं बच्चों, ध्यान से सुन लेना। ट्विस्ट क्या है? कवक होती है फंगाई, फंगाई जो होती है वो अगुणित होती है, हैप्लॉइड। शैवाल एल्गी भी ज्यादातर कैसी होती है? हैप्लॉइड। फ्यूकस को छोड़ दो क्योंकि फ्यूकस एकमात्र भूरी शैवाल है जो द्विगुणित है, बाकी एल्गी भी हैप्लॉइड है, फंगाई भी हैप्लॉइड है। दोनों में लैंगिक जनन होता है, लेकिन दोनों में लैंगिक जनन युग्मनज बनने के बाद होता है, जाइगोट बनने के बाद होता है। यानी हैप्लॉइड ऑर्गेनिज्म में तो मियोसिस होगा, लेकिन हैप्लॉइड सेल में मियोसिस नहीं हो सकता। तो फंगाई और एल्गी, शैवाल और कवक में क्या होता है? निषेचन होता है, फर्टिलाइजेशन होता है, उससे द्विगुणित युग्मनज बनता है और उसमें मियोसिस देखा जाता है। याद रहेगी बच्चों, छोटी सी चीज है लेकिन इंपॉर्टेंट चीज है। अगुणित जीवों में मियोसिस हो सकता है लेकिन अगुणित कोशिकाओं में मियोसिस नहीं होता है। हैप्लॉइड ऑर्गेनिजम्स जो सेक्सुअली रिप्रोड्यूस कर रहे हैं उनमें मियोसिस होता है जाइगोट के लेवल पर, लेकिन हैप्लॉइड सेल में मियोसिस नहीं होता है। और इसमें विविधता आती है बच्चों, सबसे इंपॉर्टेंट चीज है इसमें आनुवांशिक विविधता या वेरिएशंस आते हैं। और हमें पता है विविधता या वेरिएशंस किस कारण आते हैं? जीन विनिमय या क्रॉसिंग ओवर के कारण। यही तो खास बात है। आज सीधी सी बात है कि जो युग्मक बनते हैं वो आनुवांशिक रूप से एक दूसरे से भिन्न होते हैं। आज हम हम हमारे मम्मी पापा से अलग हैं, भाई बहन हमसे अलग हैं, तो ये विषमता, ये विभिन्नता, ये जेनेटिक वेरिएबिलिटी किस कारण आती है? जीन विनिमय, क्रॉसिंग ओवर। तो जब युग्मक हम बनाएंगे, जब शुक्राणु बनाएंगे, अंडाणु बनाएंगे, जब युग्मक बनेंगे तो युग्मक में आनुवांशिक भिन्नता आती है, जेनेटिक वेरिएबिलिटी आती है। किसके कारण? जीन विनिमय के कारण। इसलिए हम एक दूसरे के क्लोन्स नहीं होते। कोई भी युग्मक एक दूसरे से मिलता जुलता नहीं होता, इसलिए क्लोन्स नहीं बनते। आनुवांशिक विभिन्नता या विविधता आती है क्रॉसिंग ओवर के कारण। तो ये तीन पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है। युग्मक जनन के दौरान देखा जाएगा, गुण सूत्रों की संख्या इसमें आधी हो जाती है और इसमें आनुवांशिक विविधता या जेनेटिक डाइवर्सिटी आती है, वेरिएशंस किस कारण? जीन विनिमय के कारण। इतना सबको क्लियर है बात? यह बात क्लियर है अर्धसूत्री विभाजन। अब होता क्या है बच्चों, अर्धसूत्री विभाजन में कैसे सिस्टम हम पढ़ते हैं? हमें पता है एक टू एन डिप्लॉइड सेल होता है बच्चों, इसमें सबसे पहले मियोसिस वन होती है, अर्धसूत्री विभाजन फर्स्ट, और इस मियोसिस वन में ही गुण सूत्रों की संख्या आधी हो जाती है।
तो गुण सूत्रों की संख्या कहाँ आधी हो जाती है? मेयोसिस वन में ही, इसलिए इसी को अर्धसूत्री विभाजन कहते हैं, इसी को रिडक्शनल डिवीजन कहते हैं। और फिर मेयोसिस टू होता है, फिर मेयोसिस सेकंड होगा, इसमें गुणसूत्रों की संख्या सेम रहती है बच्चों। मेयोसिस टू को हम समसूत्री भी कहते हैं, इक्वेशनल डिवीजन भी कहते हैं। तो मेयोसिस टू को समसूत्री या इक्वेशनल डिवीजन कहते हैं क्योंकि गुणसूत्रों की संख्या सेम रहती है। और याद रखना बच्चों, मेयोसिस वन और मेयोसिस टू अलग-अलग मेयोसिस नहीं है, एक ही मेयोसिस है। एक मेयोसिस, एक संपूर्ण मेयोसिस का मतलब है मेयोसिस वन और मेयोसिस टू दोनों, दोनों मिलकर आपके पास एक पूरा मेयोसिस कहलाता है। तो गुणसूत्रों की संख्या आधी किसमें हो जाती है? मेयोसिस वन में। तो मेयोसिस टू की जरूरत क्यों है? मेयोसिस टू की जरूरत इसलिए है क्योंकि क्रोमेटिड्स, जो रेप्लिकेटेड क्रोमेटिड्स थी, प्रतिकृतिकरण करने के बाद जो दो दो क्रोमेटिड्स बनी थी, उसको अलग-अलग करने के लिए मेयोसिस सेकंड होता है। अभी हम देखेंगे इतना सब बेटा साइंटिस्ट के नाम याद नहीं रखने हैं, इसमें साइंटिस्ट के नाम एनसीईआरटी में नहीं दे रखे हैं बेटा, बिल्कुल याद नहीं रखने हैं, जरूरत नहीं पड़ेगी, बिल्कुल जरूरत नहीं पड़ेगी। तो अर्धसूत्री विभाजन का इतना सिस्टम क्लियर हुआ। लैंगिक जनन की बात हो रही है, युग्मक जनन के दौरान देखा जाएगा, गुणसूत्रों की संख्या आधी हो जाती है और इसमें आनुवांशिक विविधता आती है। एक चीज आपने बाकी जनन में पढ़ी होगी, मानव जनन में भी पढ़ी होगी, पादपों के जनन में भी पढ़ी होगी कि जब नर युग्मक बनते हैं तो एक मेयोसिस से चार बनते हैं। मेल गैमीट्स, नर युग्मक तो एक से चार बनते हैं एक मेयोसिस से, लेकिन जब मादा युग्मक बनती है, फीमेल गैमीट बनती है, तो उसमें बनते तो चार हैं, तीन नष्ट हो जाते हैं। तीन नष्ट हो जाते हैं तो सक्रिय एक ही रहता है जिसमें ज्यादा कोशिका द्रव्य होता है। तो आपको एक बेस, बेसिक क्वेश्चन तो आपको पता ही है, वो ये है कि अगर क्वेश्चन आ जाए कि आपके पास सौ शुक्राणु बनाने के लिए, सौ स्पर्म्स बनाने के लिए कुल कितने अर्धसूत्री विभाजन चाहिए बच्चों, तो शुक्राणु या स्पर्म्स तो नर युग्मक है। सौ शुक्राणु या स्पर्म्स का मतलब है नर युग्मक है, और एक मेयोसिस से चार बनते हैं, एक मेयोसिस से चार बनते हैं, तो सौ शुक्राणु के लिए कितने मेयोसिस चाहिए भाई? पच्चीस मेयोसिस। कितने अर्धसूत्री विभाजन चाहिएंगे? पच्चीस। तो अगर आपको एन मात्रा में नर युग्मक चाहिए, एन मात्रा में नर युग्मक चाहिए, तो आपको एन बाय फोर मेयोसिस की जरूरत पड़ती है, सही। लेकिन अगर क्वेश्चन आ जाए सौ अंडाणु बनाने हैं, 100 एग्स बनाने हैं तो 100 अंडे बनाने के लिए कितने अर्धसूत्री विभाजन? तो एक से तो एक ही बनता है, तीन तो नष्ट हो जाते हैं, तीन नष्ट हो जाते हैं तो मादा युग्मक, अगर आपको एन संख्या में मादा युग्मक निकालनी है तो उतने ही मियोसिस चाहिएंगे, उतने ही मियोसिस चाहिएंगे। बस सिंपल सी बात है, नर युग्मक एक से चार बनते हैं, मादा युग्मक में एक मियोसिस से एक ही क्रियाशील मादा युग्मक बनती है। तो नर युग्मक अगर आपको 100 चाहिए, एन संख्या में नर युग्मक चाहिए तो एन बटा चार मियोसिस चाहिएगा, और एन की संख्या में अगर आपको मादा युग्मक चाहिए तो एन ही अर्धसूत्री विभाजन चाहिएंगे। ठीक है बच्चों, क्लियर है बात? अच्छा, पहले कभी क्वेश्चन आते थे पुराने बच्चों, आपको ध्यान होगा 125 बीज बनाने के लिए कितने मियोसिस चाहिए? एक क्वेश्चन आपने पुराना देखा होगा, अब तो नहीं पूछते, बट 100 बीज, 125 बीज के लिए कितने मियोसिस चाहिए? अगर ऐसा सवाल आ जाए तो आपको ध्यान में रखना है 125 बीज तब बनेंगे बच्चों जब 125 नर युग्मक, या मैंने कह दिया 100 बीज ले लो एक बार, तो मैंने कहा आपको 100 बीज बनाने हैं, तो 100 बीज कब बनेंगे बच्चों? 100 बीज तब बनेंगे जब 100 नर युग्मक होंगे और 100 ही मादा युग्मक होगी। 100 बीज, बीज तब बनेंगे जब नर युग्मक और मादा युग्मक का निषेचन होगा। तो 100 बीज के लिए 100 नर युग्मक चाहिएंगे और 100 ही मादा युग्मक। 100 नर युग्मक के लिए कितने मियोसिस चाहिए? 25। 100 मादा युग्मक के लिए कितने मियोसिस चाहिए? 100। तो दोनों को जोड़ दो, कितने मियोसिस चाहिएंगे? 125। कितने चाहिएंगे? 125 चाहिएंगे। तो कभी भी बीज पे सवाल आ जाए, भ्रूण पे सवाल आ जाए, तो बीज बनाने हो, भ्रूण बनाने हो, वो तब संभव है जब उतने ही नर युग्मक ले लो, उतने ही मादा युग्मक ले लो। नर युग्मक एन बटा चार, मादा युग्मक उतनी ही चाहिएंगी, 125 आ जाएगा। क्लियर है बात? क्लियर है ये मियोसिस वाला सिस्टम? नर युग्मक में एन बटा चार चाहिए, मादा युग्मक में एन ही चाहिए। और बीज बनाने हो, युग्मनज बनाने हो, जैसे मैंने आपसे कहा 400 भ्रूण बनाने हैं। अब 400 भ्रूण बनाने के लिए अगर मैं आपसे पूछूँ अर्धसूत्री विभाजन कितने लगेंगे, बताओ तो। 400 भ्रूण बनाने हैं तो हमको कितने अर्धसूत्री विभाजन लगेंगे? तो 400 नर युग्मक और 400 ही मादा युग्मक, इनके निषेचन से ही युग्मनज और भ्रूण बनेगा। तो 400 नर युग्मक के लिए कितने मियोसिस चाहिए? 100। इधर कितने चाहिए? 400। तो कुल कितने मियोसिस चाहिएंगे? 500 मियोसिस। ठीक है भाई, बढ़िया, सबको क्लियर है बात। तो जितने भ्रूण और बीज कभी बनाने हो तो उतने आप नर युग्मक और उतने मादा युग्मक ले लो, दोनों को जोड़ दो, उतने अर्धसूत्री विभाजन आ जाएंगे। अब एक इंपॉर्टेंट चीज क्या ध्यान में रखनी है, क्लियर है सबको बात? अब इतना सिंपल चीज याद रखना है, तो मियोसिस में दो पद हम पढ़ते हैं। मियोसिस या अर्धसूत्री विभाजन में हमको दो पद पढ़ने हैं बच्चों, मियोसिस वन और मियोसिस टू। मियोसिस टू को अलग से याद भी नहीं रखना, हम देखेंगे। हमको सिर्फ और सिर्फ मियोसिस वन की बात करनी है, मियोसिस टू का लोड नहीं लेना, क्योंकि मियोसिस टू समसूत्री विभाजन है, मियोसिस टू के सारे पद माइटोसिस जैसे हैं। सुन लो बच्चों, मियोसिस टू को अलग से याद रखने की जरूरत ही नहीं है। माइटोसिस के सारे के सारे पद हूबहू किसमें देखे जाते हैं? मियोसिस टू में हम देखेंगे। जो जो समसूत्री विभाजन में अपन ने पढ़ा है, प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज, वही prophase second, metaphase second, anaphase second, telophase second में होगा। सारा खेल किसका है? मियोसिस वन का। और एक सवाल गारंटीड मियोसिस वन से आने वाला है। तो अब हम एक एक करके पढ़ेंगे बच्चों। सबसे पहले हम किसकी बात करेंगे? मियोसिस फर्स्ट, अर्धसूत्री विभाजन फर्स्ट। अब वही मियोसिस वन में, मियोसिस वन में बच्चों वही हमारे पास चार अवस्थाएं हम पढ़ेंगे, प्रोफेज वन, मेटाफेज वन, एनाफेज वन और टीलोफेज वन। मियोसिस वन में हम ये चार अवस्थाएं पढ़ेंगे, मान के चलना एक सवाल इससे पक्का आएगा, गारंटीड। तो आपके पास ये मियोसिस की चार अवस्थाएं हैं, प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, ये। इनमें सबसे लंबी अवस्था कौन सी है? सबसे लंबी सबसे जटिल अवस्था कौन सी होती है? सबसे लंबी सबसे जटिल अवस्था कौन सी है? प्रोफेज वन। प्रोफेज वन, और इस पर ही सबसे ज्यादा सवाल बनते हैं। प्रोफेज वन जो है मियोसिस की सबसे लंबी और सबसे जटिल अवस्था है, और यह सबसे लंबी और सबसे जटिल अवस्था पांच उप अवस्थाओं में विभाजित होती है। लेप्टोटीन, जाइगोटीन, पैकाइटीन, डिप्लोटीन और डायकाइनेसिस। तो मियोसिस वन अर्धसूत्री विभाजन वन की बात हो रही है, इसमें सबसे लंबी सबसे जटिल अवस्था कौन सी है? प्रोफेज वन। और प्रोफेज वन की कितनी उप अवस्थाएं होती हैं? पांच उप अवस्थाएं होती हैं, लेप्टोटीन, जाइगोटीन, पैकाइटीन, डिप्लोटीन, डायकाइनेसिस। आज बोल रहा हूं, रिकॉर्डिंग याद रख लेना, एक सवाल निश्चित इनसे आएगा। दो से तीन सवाल इस चैप्टर से आते हैं, उसमें एक सवाल गारंटीड आपको मैं कह रहा हूं, इन पांचों में से किसी एक उपअवस्था पर आएगा। मैच द कॉलम पे सवाल बन सकता है, कौन सी उपअवस्था में क्या होता है। अब सुन लो एक चीज और, आपको सीक्वेंस तो समझ ही आ गया ही होगा। शुरुआत तो यहां पर भी जी वन से होगी, फिर एस अवस्था आएगी, फिर जी टू अवस्था आएगी, और जी टू के बाद कौन सी अवस्था आएगी? प्रोफेज वन। और प्रोफेज वन में सबसे पहली अवस्था कौन सी आएगी? लेप्टोटीन। क्रम क्लियर है? क्रम तो यही होगा ना, प्रोफेज वन या लेप्टोटीन से पहले तो कौन सी अवस्था रहेगी? जी टू। तो जी वन एस और जी टू तो रहेगा। अगर अलैंगिक जनन करना है, कायिक कोशिका में जनन करना, विभाजन करना है, तो जी वन एस जी टू और समसूत्री विभाजन का प्रोफेज था। लेकिन लैंगिक जनन के दौरान युग्मक बनाने हैं, युग्मक निर्माण करना है, गैमीट्स बनाने हैं, शुक्राणु बनाने हैं, अंडाणु बनाने हैं, तो जी वन एस जी टू के बाद प्रोफेज वन की लेप्टोटीन। तो अब कैसे ध्यान में रखोगे? अब सारा खेल इन पांच उप अवस्थाओं में क्या-क्या होगा, इन पांचों उप अवस्थाओं में क्या-क्या होगा वो ध्यान में रखना है। देखें, आ जाओ। सबसे पहली अवस्था हमने ले ली है प्रोफेज वन की लेप्टोटीन। लेप्टोटीन को पुरानी किताब गुलदस्ता अवस्था भी कहती थी, बूके अवस्था भी कहती थी, लेकिन अभी वाली एनसीईआरटी में ऐसा कुछ मेंशन नहीं है, तो आपको मत ध्यान रखो। लेप्टोटीन से ठीक पहले क्या हुआ है बच्चों? लेप्टोटीन से ठीक पहले जी टू अवस्था थी। अरे लेप्टोटीन से ठीक पहले जी टू अवस्था थी, और जी टू अवस्था में क्रोमैटिन के रेशे थे। हां वही तो अब क्रोमैटिन के रेशे संघनित होकर गुणसूत्र बनाएंगे। लेप्टोटीन में अब क्या ही होना है यार, लेप्टोटीन में कुछ नहीं हो रहा, वही वही क्रोमैटिन के रेशे, क्रोमैटिन के रेशे संघनित होकर, कंडेंस होकर किसका रूप लेंगे? गुणसूत्र का।
नया तो क्या ही हो रहा है भाई, कुछ नहीं हो रहा अब लेप्टोटीन में। लेप्टोटीन में वही हो रहा था जो समसूत्री विभाजन के प्रोफेज में हो रहा है। यह भी क्या हो रहा है, लेप्टोटीन से ठीक पहले जी टू था, तो जी टू में क्रोमेटिन के रेशे थे। अब वो क्रोमेटिन के रेशे संघनित होकर क्या बनाते हैं, गुणसूत्र लेप्टोटीन में। अब क्या होगा, लेप्टोटीन के बाद जाइगोटीन, सारा चेंज, सारा लफड़ा प्रॉब्लम जो अलग चीज है वो यहां से चालू होगी। अब सुनो, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं, हमेशा याद रखना। माइटोसिस और मियोसिस में अंतर कैसे याद रखोगे, सुन लो। माइटोसिस में हर गुणसूत्र बैचलर है, सुन लो ध्यान से बात। माइटोसिस जब हम समसूत्र विभाजन पढ़ते हैं, हर गुणसूत्र बैचलर के रूप में काम करता है, उसका दूसरे गुणसूत्र से कोई लेना देना नहीं है। लेकिन जब हम मियोसिस की बात करेंगे तो मियोसिस में हर गुणसूत्र का पेयर, जोड़ा बन जाता है। यही फर्क है। जब हम 23 जोड़ों की बात करते हैं ना, गुणसूत्र जोड़े की, वो जोड़े कहां बनते हैं? यहां पर बनेंगे, मियोसिस में बनेंगे। माइटोसिस में गुणसूत्र जोड़े नहीं बनाता, हर गुणसूत्र दूसरे गुणसूत्र से अलग रहता है। अपन ने देखा था हर गुणसूत्र है, उसमें गुणसूत्रीय बिंदु है और वो दो सिस्टर क्रोमेटिड से जुड़ा हुआ था। हर गुणसूत्र दूसरे गुणसूत्र से स्वतंत्र था, बैचलर था। लेकिन अब जाइगोटीन में क्या होगा? जाइगोटीन में हर गुण, एक गुणसूत्र जो है ये रहा, ये गुणसूत्र अपने जोड़े को ढूंढेगा और उसके साथ युग्मित होगा। ये एक गुणसूत्र का जोड़ा है, ये दूसरा गुणसूत्र और उसका जोड़ा है, ये तीसरा गुणसूत्र और उसका जोड़ा है। अब आप समझ रहे हो, ऐसा जोड़ा अपन ने माइटोसिस में नहीं बनाया था। माइटोसिस में अपन कह रहे थे ये एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, माइटोसिस के अंदर ये छह अलग-अलग गुणसूत्र थे और ऐसे छियालीस अलग गुणसूत्र थे। लेकिन जाइगोटीन में, मियोसिस में अब हर गुणसूत्र अपना जोड़ा बनाएगा, हर गुणसूत्र अपना जोड़ा बनाएगा, हर गुणसूत्र दूसरे गुणसूत्र से युग्मित होगा। इस ये समजात गुणसूत्रों का युग्मन है। इसी को क्या कहते हैं बच्चों? समजात गुणसूत्रों का युग्मन, या इसे हम अंग्रेजी में कहते हैं पेयरिंग ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम्स।
यही तो सबसे पहला अंतर आया। हर क्रोमोसोम अब जोड़े में मिलेगा, यह मियोसिस का लक्षण है। और हर गुणसूत्र बैचलर लाइफ जिएगा, उस वो किसी दूसरे गुणसूत्र के साथ जोड़ा नहीं बनाएगा, वो माइटोसिस का लक्षण है। तो हर गुणसूत्र ने युग्मन, और किसके मध्य युग्मन हुआ है? समजात गुणसूत्र। यह समजात गुणसूत्र का एक जोड़ा, यह समजात गुणसूत्र का दूसरा जोड़ा, ये तीसरा, ऐसे कितने जोड़े होंगे? समजात गुणसूत्र 23 जोड़े या 46 गुणसूत्र। बेटा होमोलोगस कहेंगे इसको, होमोजाइगस कंडीशन हम जेनेटिक्स में पढ़ते हैं। आई बात सबको समझ में, ये क्लियर हुई कि नहीं बात? तो जाइगोटीन में क्या हो रहा है? जाइगोटीन में समजात गुणसूत्रों का युग्मन होता है। सबसे इंपॉर्टेंट बात, समजात गुणसूत्र का युग्मन, पेयरिंग ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम्स। और इस समजात गुणसूत्र के युग्मन को हम साइनेप्सिस कहते हैं। इसे ही हम क्या कहते हैं? सिनेप्सिस। याद रखना, S I S A, English में एस वाई सिनेप्सिस ई एस लिख दूँ तो वो न्यूरॉन के जंक्शन को कहते हैं। दो न्यूरॉन्स के मध्य जंक्शन को साइनेप्स कहते हैं ना, उसमें I S की जगह ई एस आ जाएगा। इंग्लिश में ध्यान रखना भाई, यही गलती हो जाती है। ये ई आ जाए अगर तो ये न्यूरॉन्स के मध्य जंक्शन होते हैं, न्यूरॉन्स के मध्य जंक्शन होते हैं, उसको साइनेप्सिस कहते हैं। यहां पर समजात गुणसूत्रों का युग्मन है, उसे साइनेप्सिस I S कहेंगे। तो समजात गुणसूत्रों का युग्मन हुआ है। अब सुनना, समजात गुणसूत्रों का युग्मन तो हो गया, इसमें ये और ये, ये तो सिस्टर क्रोमेटिड्स है, हाँ या ना? ये तो आपके पास सिस्टर क्रोमेटिड्स है ना, ये जो मैंने किया ये सिस्टर क्रोमेटिड्स है। इसी तरह से ये भी आपस में, ये दोनों आपस में क्या है? सिस्टर क्रोमेटिड्स। ये दोनों भी आपस में क्या है? सिस्टर क्रोमेटिड्स। इसी तरह से ये और ये आपस में क्या है? सिस्टर क्रोमेटिड्स। लेकिन ये और ये आपस में क्या है? ये और ये आपस में क्या है? नॉन सिस्टर क्रोमेटिड। आ रही है बात समझ में? ये जो है ये तो आपस में क्या है? ये वाली और ये वाली तो आपस में सिस्टर क्रोमेटिड है। इसी तरह से ये वाली और ये वाली भी आपस में सिस्टर क्रोमेटिड है। और इसी तरीके से ये और ये आपस में सिस्टर क्रोमेटिड है, लेकिन ये वाली और ये वाली आपस में नॉन सिस्टर है, ये और ये आपस में नॉन सिस्टर है, ये और ये आपस में नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स है। सही बात? तो अब मुझे बताओ इसमें, इसमें कुल कितने गुणसूत्र हैं? इसमें कुल कितने गुणसूत्र हैं? दो। इसमें कितने गुणसूत्र हैं? दो गुणसूत्र हैं। तो इसको मैंने नाम दे दिया बाइवेलेंट। बाइवेलेंट क्यों? क्योंकि इसमें दो समजात गुणसूत्र हैं, इसमें दो समजात गुणसूत्र हैं। और क्रोमेटिड्स कितनी है? क्रोमेटिड कितनी है? एक, दो, तीन, चार। क्रोमेटिड कितनी है? एक, दो, तीन, चार। चार क्रोमेटिड हैं, टेट्राड। क्रोमेटिड मैंने देखो टोटल क्रोमेटिड्स गिन रहा हूं, दो सिस्टर हैं, ये भी दो सिस्टर हैं, लेकिन ये नॉन सिस्टर हैं। तो कुल क्रोमेटिड कितनी है? चार। समजात गुणसूत्र कितने हैं? दो। तो दो समजात गुणसूत्र हैं, इसलिए इसको बाइवेलेंट कहेंगे। और चार क्रोमेटिड्स हैं, इसलिए इसको टेट्राड कहेंगे। तो अब सुनो, जाइगोटीन अवस्था में क्या हुआ? जाइगोटीन अवस्था में समजात गुणसूत्रों ने मिलकर एक दूसरे को ढूंढकर जोड़े बना दिए। और जब समजात गुणसूत्रों ने जोड़े बना दिए तो समजात गुणसूत्रों के जोड़े को, युग्मन को क्या कहेंगे? साइनेप्सिस। और साइनेप्सिस होते ही, साइनेप्सिस होते ही किसका निर्माण होगा? बाइवेलेंट या टेट्राड का निर्माण होगा। तो सवाल आ जाए, ध्यान से सुनना, सवाल आ जाए बाइवेलेंट और या टेट्राड का निर्माण किस अवस्था में होता है? बाइवेलेंट या टेट्राड का निर्माण किस अवस्था में होता है? जाइगोटीन में। बाइवेलेंट और टेट्राड का निर्माण किस अवस्था में होगा? जाइगोटीन में। लेकिन वो स्पष्ट रूप से कब दिखाई देंगे? एनसीईआरटी में दे रखा है, वो स्पष्ट रूप से क्लियरली दिखाई देंगे अगली अवस्था में, पैकाइटीन। सुन लो, एनसीईआरटी की लाइन है, फिर बता रहा हूं। सवाल आ जाए बाइवेलेंट या टेट्राड का निर्माण किस अवस्था में होगा? निर्माण जाइगोटीन में होगा, लेकिन वो क्लियरली, स्पष्ट रूप से क्लियरली कब दिखेंगे? अगली अवस्था पैकाइटीन में। और एक और चीज रह गई बच्चों, आखिरी चीज यह है कि ये जो समजात गुणसूत्र हैं, इनको जोड़ने में, इनको एक दूसरे के साथ जोड़ना पड़ेगा। भाई ये युग्मन दर्शाएँगे तो समजात गुणसूत्र एक दूसरे के साथ जुड़ेंगे, तो गोंद जो इनको जोड़ के रखती है, गोंद जो इनको जोड़ के रखती है, उसी को साइनेप्टोनिमल संकुल या साइनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स कहते हैं।
भाई एक तरीके से एक गोंद रूपी संरचना है, जो ये गोंद क्या कर रही है, इन समजात गुणसूत्रों को जोड़ के रख रही है। और समजात गुणसूत्रों को युग्मित रखने में, जोड़ने में कौन काम करता है? साइनेप्टोनिमल संकुल। तो अब सुनो, जाइगोटीन से कैसे पहचानोगे कि जाइगोटीन की बात हो रही है? समजात गुणसूत्रों का युग्मन जाइगोटीन, समजात गुणसूत्रों का युग्मन जाइगोटीन, साइनेप्टोनिमल संकुल जाइगोटीन, साइनेप्टोनिमल संकुल जाइगोटीन, बाइवेलेंट या टेट्राड का निर्माण जाइगोटीन। रहेगी तीन चीजें याद, समजात गुणसूत्रों का युग्मन साइनेप्सिस जाइगोटीन, साइनेप्टोनिमल संकुल जो उनको जोड़ के रखेगा जाइगोटीन, और बाइवेलेंट टेट्राड का निर्माण जाइगोटीन। आ गई बात सबको समझ में? बाइवेलेंट टेट्राड का निर्माण जाइगोटीन, लेकिन वो स्पष्ट रूप से क्लियरली कब दिखाई देगा? पैकाइटीन। तो नेक्स्ट आपके पास, नेक्स्ट आपके पास जाइगोटीन के बाद तीसरी अवस्था आती है जिसे हम कहते हैं पैकाइटीन। यह भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पैकाइटीन में क्या होगा? अब पैकाइटीन अवस्था में क्या होगा? युग्मन तो हो गया बच्चों, ये समजात गुणसूत्र जो थे, समजात गुणसूत्रों का युग्मन बाइवेलेंट या टेट्राड तो बन गए, बन गए। ये समजात गुणसूत्र जो हैं वो एक दूसरे के साथ युग्मत हो गए। अब पैकाइटीन में क्या होता है? जीन विनिमय या पुनर्योजन। हाँ, पैकाइटीन अवस्था में क्या देखा जाएगा? जीन विनिमय या पुनर्योजन, जिसको हम कहते हैं क्रॉसिंग ओवर या रिकॉम्बिनेशन। और एनसीईआरटी लिखती है कि रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल का निर्माण होता है। रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल मतलब पुनर्योजन। अब क्या मतलब पुनर्योजन? पुनर्योजन का मतलब है समजात गुणसूत्रों के नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स के मध्य। ये दोनों समजात गुणसूत्र हैं, समजात गुणसूत्रों के नॉन सिस्टर क्रोमेटिड के मध्य डीएनए का आदान प्रदान। किसके मध्य? समजात गुणसूत्रों के नॉन सिस्टर क्रोमेटिड के मध्य डीएनए का आदान प्रदान, exchange of DNA between non sister chromatids of homologous chromosomes. तो यही, और इसमें ये एनसीईआरटी लिखती है, ये एंजाइम द्वारा प्रेरित होता है और इस एंजाइम को हम रिकॉम्बिनेस कहते हैं। ये प्रक्रिया किसके द्वारा प्रेरित होती है? एंजाइम के द्वारा, और जो एंजाइम पुनर्योजन का उत्प्रेरण करती है उसे कहते हैं रिकॉम्बिनेस। इसी के कारण जेनेटिक वेरिएशन आती है। सवाल आ जाए आनुवांशिक विविधता, आनुवांशिक जेनेटिक वेरिएशंस किस अवस्था में आएँगे? तो पैकाइटीन में आएँगे। अब एनसीईआरटी की एक और लाइन है, एनसीईआरटी कहती है कि लेप्टोटीन और जाइगोटीन तो फटाफट हो जाते हैं, लेप्टोटीन और जाइगोटीन तो जल्दी हो जाते हैं, उसकी तुलना में लंबी अवस्था होती है पैकाइटीन। है एनसीईआरटी की लाइन। प्रोफे लेप्टोटीन और जाइगोटीन तो जल्द हो जाती है, समय किसमें लगता है? पैकाइटीन में। इनमें बिल्कुल इनको तोड़कर जोड़ने में समय लगेगा, और तोड़ने जोड़ने वाली एंजाइम है रिकॉम्बिनेस। ये समजात गुणसूत्रों के नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स के मध्य डीएनए का आदान प्रदान करती है और इसी के कारण आनुवांशिक विविधता आती है। तो पैकाइटीन कैसे पहचानोगे? बाइवेलेंट या टेट्राड स्पष्ट रूप से क्लियरली कब दिखेंगे? पैकाइटीन में। जीन विनिमय या पुनर्योजन किसमें होगा? पैकाइटीन में। रिकॉम्बिनेस एंजाइम किसमें काम करेगी? पैकाइटीन में। आनुवांशिक विविधता किस अवस्था में आएगी? पैकाइटीन में। आ रही है बात समझ में? समजात गुण बाइवेलेंट टेट्राड क्लियरली स्पष्ट रूप से कब दिखेंगे? पैकाइटीन। जीन विनिमय crossing over pachytene, recombination nodule pachytene, recombinase enzyme pachytene, genetic विविधता वेरिएशन पैकाइटीन। यही जीन विनिमय है बेटा, इसी को जीन विनिमय या पुनर्योजन कहते हैं। अब पैकाइटीन के बाद, अब पैकाइटीन के बाद नेक्स्ट आता है डिप्लोटीन। पैकाइटीन के बाद नेक्स्ट अवस्था आती है डिप्लोटीन। और आपको ध्यान होगा बच्चों, यह अवस्था और भी लंबी है, महीनों से लेकर सालों तक चलती है। काफी अंड कोशिकाओं में, स्तनधारियों की अंड कोशिकाओं में, सरीसृप की अंड कोशिकाओं में, कशेरुकियों की अंड कोशिकाओं में, वर्टिब्रेट के ऊसाइट्स में यह महीनों से सालों तक चलती है। अब इसमें क्या होता है, इन डिप्लोटीन में क्या होगा बच्चों? डिप्लोटीन में आपके पास जो गोंद है ना, साइनेप्टोनिमल संकुल, वो घुलने लगेगा।
अब आप देखो क्या होगा, जो साइनेप्टोनिमल संकुल है, जो साइनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स जो इन दोनों गुणसूत्रों को जोड़ के रख रहा था, वो घुलने लगेगा। घुलने लगेगा तो गुणसूत्र, समजात गुणसूत्र एक दूसरे के प्रतिकर्षण अलग अलग होने की कोशिश करेंगे। और जब अलग अलग होने की कोशिश करेंगे तो किन क्षेत्रों पे जुड़े रहेंगे जहाँ पर जीन विनिमय हो रहा है? केवल उन्हीं क्षेत्रों पे जुड़े रहेंगे जहाँ पर जीन विनिमय हो रहा है और इन एक्स आकार की संरचना को कायज्माटा कहते हैं। अब आप समझो किसकी बात हो रही है, डिप्लोटीन की। डिप्लोटीन चलेगा लंबे समय तक, और भी लंबा, महीनों तक चलता है, महीनों से सालों तक चलता है। इतने दौरान साइनेप्टोनिमल संकुल गोंद है वो खत्म होने लग जाता है। गोंद या चिपचिपा हिस्सा खत्म होने लग जाएगा तो समजात गुणसूत्र प्रतिकर्षण दर्शाएँगे। और समजात गुणसूत्र प्रतिकर्षण दर्शाएँगे तो उन उन जगह पे जुड़े रहेंगे जहाँ पर जीन विनिमय होता है। और वो क्षेत्र जहाँ पर जीन विनिमय होता है वो एक्स आकार की संरचनाएँ क्या कहलाती हैं? कायज्माटा। तो कायज्माटा आपको किस अवस्था में दिखाई देगा? डिप्लोटीन अवस्था में। कायज्माटा वो बिंदु है समजात गुणसूत्रों पर जहाँ पर जीन विनिमय हो रहा है, जहाँ पर क्रॉसिंग ओवर हो रही है। तो जीन विनिमय वाले क्षेत्र को ही क्या कहते हैं? कायज्माटा। जीन विनिमय। अरे सर आप कोई वॉइस जो है साउथ मूवी के हीरो जैसा है। अरे यार वॉइस तो ठीक है, चेहरे पर भी आप मजे ले रहे हो। हमें तो लगा था ठीक ठाक है, पर आप तो आज तो आपने बहुत ज्यादा खराब बोल दिया। ठीक है, अब चेहरा पसंद नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है यार, समझ लो आप। हमारा तो उद्देश्य यहाँ पर है कि आपको ऐसा चैप्टर आसान कर दें, चैप्टर को सिंपल कर दें, आसान कर दें, फ्लो चार्ट के माध्यम से टिप्स पे बना दें। उतना कर लोगे यार, हमारा उद्देश्य सफल हो गया। ठीक है, चलो। तो डिप्लोटीन पर क्या दिखेगा? कायज्माटा आपको दिखेगा। अब आखिरी अवस्था, ठीक है भाई, अब आखिरी अवस्था हमारे पास कौन सी हो गई है? डायकाइनेसिस। आखिरी अवस्था हमारे पास डायकाइनेसिस। अब ये प्रोफेज वन की अंतिम अवस्था है। ये आपके पास <clears throat> ये आपके पास आखिरी अवस्था है प्रोफेज वन की। इसमें क्या होगा? उपांति भवन।
डायकाइनेसिस में क्या देखा जाएगा भाई? उपांति भवन या टर्मिनलाइजेशन ऑफ कायज्माटा, मतलब यह कायज्माटा सिरे पर पहुंचकर अलग हो जाएगा। आ गई समझ में बात? ये आपके पास उपांति भवन या टर्मिनलाइजेशन का मतलब है ये सिरे पर, ये जो आपके पास एक्स आकार का कायज्माटा है सिरे पर पहुंचकर अलग हो जाएगा, इसे उपांति भवन कहेंगे, डायकाइनेसिस। और क्योंकि ये अंतिम अवस्था है प्रोफेज की, तो यहां पर आपके पास वही केंद्रक झिल्ली, केंद्रिका, ईआर और गोल्जी, ये सब आपके पास विलुप्त या डिसअपियर हो जाएंगे। भाई प्रोफेज की आखिरी अवस्था है और प्रोफेज वन की आखिरी अवस्था है तो कायज्माटा का उपांति भवन होगा, सिरे पर पहुंचकर अलग हो जाएंगे, और क्योंकि वो अंतिम अवस्था है तो केंद्रक झिल्ली, केंद्रिका, ईआर और गोल्जी अलग-अलग हो जाएंगे। ये सारे के सारे पांच उप अवस्थाएं हैं। अब कैसे याद रखोगे इसको, सुन लो। अब इसको शॉर्ट में फ्लो चार्ट में बना देता हूं, तो कोई दिक्कत नहीं करना। इस पे सवाल यू का यू आएगा बच्चों, और ये फ्लो चार्ट काम आएगा आपके पास। लेप्टोटीन, जाइगोटीन, पैकाइटीन, डिप्लोटीन, डायकाइनेसिस। फिर बता रहा हूं, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना। यू का यू सीधा सवाल अगर नहीं छपा तो हम बता देगा कैसे। लेप्टोटीन में आपको पता है केवल क्या हो रहा है, कुछ खास बात तो है नहीं, केवल क्रोमेटिन का रेशे संघनित होकर गुणसूत्रों में परिवर्तित हो रहे हैं। केवल क्रोमेटिन के रेशे संघनित होकर गुणसूत्र बना रहे हैं। जाइगोटीन में आपको क्या-क्या पद है? साइनेप्सिस। साइनेप्सिस जिसे हमने कहा था समजात गुणसूत्रों का युग्मन, तो समजात गुणसूत्रों का युग्मन या पेयरिंग साइनेप्सिस होगी। किसका निर्माण? बाइवेलेंट या टेट्राड का निर्माण, बाइवेलेंट या टेट्राड का निर्माण, फॉर्मेशन। और क्या सा लक्षण होगा? साइनेप्टोनिमल संकुल। साइनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स कहां मिलेगा? जाइगोटीन में। फिर पैकाइटीन में आपको क्लियरली दिखेगा, क्लियरली विजिबल सवाल आ जाए कि बाइवेलेंट और टेट्राड स्पष्ट रूप से कब दिखाई देगा, तो पैकाइटीन। फिर आपके पास पुनर्योजन यानी जीन विनिमय, जीन विनिमय या पुनर्योजन किस अवस्था में देखा जाएगा? पैकाइटीन में। रिकॉम्बिनेस एंजाइम किसमें देखी जाएगी? पैकाइटीन में। आनुवांशिक विविधता किस अवस्था में आएगी? पैकाइटीन में। डिप्लोटीन में आपको क्या देखने को मिलेगा? कायज्माटा देखने को मिलेगा। और उपांति भवन, उपांति भवन किसका लक्षण है? डायकाइनेसिस का। इस तरह से आपको ध्यान में रखना है बेटा, ये पाँचों अवस्थाओं के लक्षण आपको ध्यान में रखने हैं। आ गई सबको समझ में बच्चों? एक प्लीज, ये प्रोफेज वन की, ये प्रोफेज वन की अवस्थाएँ हैं पाँचों की पाँचों। सीधा मैच द कॉलम आ जाए, आप इसको देखकर कर लेना। ठीक है बच्चों, क्लियर है प्रोफेज वन वाला पूरा सिस्टम? पूरा क्लियर? प्रोफेज वन के पाँचों उपअवस्थाओं में क्या-क्या हो रहा है। अब अपने पास, अब अपने पास नेक्स्ट आता है प्रोफेज वन के बाद मेटाफेज वन। प्रोफेज वन के बाद क्या आएगा? मेटाफेज वन। अब बहुत आसान बच्चों, अब तो कोई दिक्कत ही नहीं है। मेटाफेज वन में आपको इतना पता होना चाहिए, वही तर्कु तंतु का बहुलीकरण होगा, ये तर्कु तंतु स्पिंडल फाइबर का बहुलीकरण होगा और समजात गुणसूत्रों का जोड़ा, ये आपके पास समजात गुणसूत्रों का जोड़ा कहाँ पर व्यवस्थित हो जाएगा? मेटाफेज पट्टी पर। ये मैं तीन तीन जोड़े बना रहा हूँ, हमें पता है कितने जोड़े होंगे, तेईस जोड़े। तो ये समजात गुणसूत्रों के जोड़े कहाँ पर आकर व्यवस्थित हो गए? मेटाफेज पट्टी पर। मेटाफेज का मतलब है सब केंद्र में आ जाएँगे, सब मेटाफेज पट्टी पर आ जाएँगे। तो सारे गुणसूत्रों के जोड़े, ये एक जोड़ा, ये दूसरा जोड़ा, ये तीसरा जोड़ा, ऐसे कितने जोड़े मिलेंगे? ऐसे तेईस जोड़े हैं। और ऐसे तेईस के तेईस जोड़े कहाँ पर आकर व्यवस्थित हो गए? मेटाफेज पट्टी पर आकर व्यवस्थित हो गए। ये समजात गुणसूत्रों के जोड़े हैं मेटाफेज में। अब सबसे नेक्स्ट मुख्य अंतर आता है एनाफेज वन में। यह भी बहुत इंपॉर्टेंट है एनाफेज वन में। याद करो बच्चों, माइटोसिस के एनाफेज में क्या हो रहा था? माइटोसिस के एनाफेज में, माइटोसिस के एनाफेज में सेंट्रोमियर विघटित होकर सिस्टर क्रोमेटिड्स अलग-अलग हो रहे थे। यहाँ पर ऐसा नहीं होगा, यहाँ पर समजात गुणसूत्र का पृथक्करण होता है।
यहां पर समजात गुणसूत्र होमोलोगस क्रोमोसोम्स का सेपरेशन होगा, सेपरेशन ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम्स। तभी तो गुणसूत्रों की संख्या आधी होगी। इधर क्या होगा बच्चों, देखो ये गुणसूत्र अलग होगा, ये अलग होगा। अब आपके पास यहां पर, यहां पर समजात गुणसूत्र अलग होंगे भाई। ये एक गुणसूत्र अलग, ये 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 गुणसूत्र अलग। इसका मतलब एनाफेज वन में समजात गुणसूत्रों का पृथक्करण हो रहा है। इसे मिलाकर टू एन कहते थे। तो अब गुणसूत्रों की संख्या क्या हो गई? एन। गुणसूत्रों की संख्या आधी किस अवस्था में होती है? एनाफेज वन में। यही याद रखना है भाई। माइटोस देखो, मियोसिस में जोड़े बन गए थे, जोड़े बन गए थे, अब उन जोड़ों को ही तो अलग-अलग करना है। और जोड़े क्यों बने? जोड़े इसलिए बने क्योंकि आपस में डीएनए का आदान प्रदान कर सके। जोड़ा इसलिए बनाया ताकि डीएनए का आदान प्रदान कर सके, विविधता ला सके, और विविधता लाने के बाद अब समजात गुणसूत्रों के जोड़े अलग हो जाएंगे, और समजात गुणसूत्रों के जोड़े अलग हो जाएंगे तभी गुणसूत्रों की संख्या आधी होगी। तो सवाल आ जाए, गुणसूत्रों की संख्या आधी किस अवस्था में होती है? एनाफेज वन। समजात गुणसूत्रों का पृथक्करण। अब 360 डिग्री अगर तैयारी करनी है ना, तो 360 डिग्री तैयारी का मतलब है जब यह समजात गुणसूत्र पृथक्करण नहीं कर पाते तो आनुवांशिकी वाले चैप्टर में दे रखा है असगुणिता होती है, एन्यूप्लॉइडी। वो याद है two N plus one, two N minus one, monosomy, trisomy. वो मोनोसोमी और ट्राइसोमी क्यों होती है? क्योंकि जब ये समजात गुणसूत्र पृथक नहीं हो पाते, वो सारी प्रॉब्लम कहां होती है? एनाफेज वन में। तो जब समजात गुणसूत्र अलग-अलग होंगे एन और एन, जब समजात गुणसूत्र अलग-अलग नहीं हो पाएंगे, जब समजात गुणसूत्रों का पृथक्करण नहीं होगा, तभी असगुणिता या एन्यूप्लॉइडी आती है। याद है क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम, टर्नर सिंड्रोम, ये सारी चीजें। हां, तो एनाफेज वन में ये, इसका मतलब एनाफेज वन में क्या नहीं होगा? एनाफेज वन में सेंट्रोमियर का गुणसूत्रीय बिंदु का अपघटन नहीं होता।
इसमें सेंट्रोमियर का विघटन, गुणसूत्रीय बिंदु का विघटन नहीं होता भाई। माइटोसिस के एनाफेज में सेंट्रोमियर का विघटन होता था, क्योंकि उसमें गुणसूत्रों के जोड़े तो थे ही नहीं। यहाँ पर जोड़े बने हैं, अलग-अलग हुआ है, गुणसूत्रों की संख्या आधी हुई है। अब टीलोफेज वन आसान है भाई। टीलोफेज वन में केंद्रक झिल्ली आ जाएगी और कोशिका द्रव्य विभाजन हो जाएगा, कोशिका दो में विभाजित हो जाएगी। टीलोफेज में तो कुछ याद ही नहीं रखना, टीलोफेज तो बहुत आसान है भाई, टीलोफेज इज वेरी इजी। अब आपके पास जो गुणसूत्र थे वो वापस किसमें, क्रोमैटिन रेशो में परिवर्तित हो जाएँगे, बिल्कुल सही, वापस क्रोमैटिन रेशो में परिवर्तित हो जाएँगे। और दूसरा आपके पास वही केंद्रक झिल्ली केंद्रिका सब वापस आ जाएँगे, केंद्रक झिल्ली केंद्रिका ईआर ये सब पुनः निर्मित हो जाते हैं। और एनसीईआरटी लिखती है इसके बाद एक कोशिका से एक डायड ऑफ कोशिका बनती है, बनती है ना, डायड ऑफ सेल्स लिखती है एनसीईआरटी, कोशिका का द्विक। और ये कब हुआ है? मेयोसिस फर्स्ट, ये हुआ है मेयोसिस फर्स्ट। आ गई बात समझ में? मतलब मेयोसिस वन में दो ही इंपॉर्टेंट अवस्थाएँ हैं, प्रोफेज वन और एनाफेज वन। प्रोफेज वन में गुणसूत्रों में जोड़ा बनाया, समजात गुणसूत्रों ने डीएनए का आदान प्रदान से आनुवांशिक विविधता लेकर आई, और एनाफेज वन में वो समजात गुणसूत्र अलग-अलग होकर गुणसूत्रों की संख्या आधी कर दी। आ गई बात समझ में? अब मेयोसिस टू, अब सुनना, अब सुनना बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूँ। बहुत इंपॉर्टेंट चीज क्या था कि आपके पास G one S G two prophase one metaphase one anaphase one telophase one, ये कौन सी अवस्थाएँ थी? ये सारी मेयोसिस वन की थी। अब मेयोसिस टू होगा, prophase second, Metaphase second, anaphase second, telophase second. ये आपके पास कौन सी अवस्था हो गई? मेयोसिस सेकंड। पहली चीज मैं आपसे कह रहा हूँ बच्चों, मेयोसिस सेकंड के अलग से, मेयोसिस सेकंड के अलग से पद आपको याद नहीं रखने हैं, बिल्कुल नहीं रखने हैं, क्योंकि मेयोसिस सेकंड बिल्कुल माइटोसिस जैसा है। जो अर्धसूत्री विभाजन मेयोसिस सेकंड है ना बच्चों, वो बिल्कुल और बिल्कुल समसूत्री विभाजन जैसा है। सारे के सारे पद समसूत्री विभाजन जैसे हैं, अलग से याद ही मत रखो, बिल्कुल मत याद रखो, सारे समसूत्री के पद हैं, समसूत्री विभाजन के। और इनके मध्य एक अल्पकालिक अवस्था होती है इंटरकाइनेसिस। एक अल्पकालिक अवस्था है इंटरकाइनेसिस। इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज एनसीईआरटी कहती है, एस अवस्था है नहीं। तो जी वन हुआ, एस हुआ, जी टू हुआ, फिर अर्धसूत्री विभाजन फर्स्ट, फिर अर्धसूत्री विभाजन सेकंड के बीच में एक अल्पकालिक शॉर्ट लिव्ड अवस्था होती है जिसे इंटरकाइनेसिस कहते हैं। तो इसका मतलब एक पूरे मियोसिस में, एक पूरे मियोसिस में प्रतिकृतिकरण, डीएनए रेप्लिकेशन तो एक ही बार हो रहा है, यही एनसीईआरटी का पॉइंट है। एक पूरे अर्धसूत्री विभाजन मियोसिस में डीएनए रेप्लिकेशन तो एक ही बार हो रहा है, लेकिन विभाजन जो है, कोशिका विभाजन दो बार हो रहा है। आई बात समझ में? डीएनए रेप्लिकेशन तो एक ही बार हो रहा है, ये रहा यहाँ पर डीएनए रेप्लिकेशन एक ही बार हुआ, लेकिन विभाजन मियोसिस वन में और मियोसिस सेकंड में हुआ, यही एनसीईआरटी में दे रखा है। आ गई बात सबको समझ में। डीएनए रेप्लिकेशन एक ही बार हो रहा है, विभाजन दो बार हो रहा है, मियोसिस वन और मियोसिस टू के बीच में एक अल्पकालिक इंटरकाइनेसिस है जिसमें एस अवस्था, क्योंकि वापस डीएनए का प्रतिकृतिकरण नहीं करना है। मियोसिस वन क्या कर रहा है बच्चों? मियोसिस वन गुणसूत्रों की संख्या को आधी कर रहा है, और यह कहाँ पर हो रहा है? एनाफेज फर्स्ट में। गुणसूत्रों की संख्या आधी, गुणसूत्रों की संख्या आधी कब होगी? एनाफेज वन में। और सेंट्रोमियर, चलो अब मेरा सवाल है, अब मैं आपका कौन, वो भी देखता हूँ कमेंट भी, मुझे बताओ सेंट्रोमियर का स्प्लिटिंग, या मुझे आप बताओ गुणसूत्रीय बिंदु का विघटन कहाँ होगा? मुझे आप यह बता दो कि इसमें, इस पूरे मियोसिस में गुणसूत्रीय बिंदु का अपघटन, सेंट्रोमियर की स्प्लिटिंग कहाँ होगी? बताओ जरा, कमेंट चेक करूँ आपके। सेंट्रोमियर की स्प्लिटिंग, बहुत अच्छा। हाँ, सेंट्रोमियर की स्प्लिटिंग कहाँ होगी? एनाफेज सेकंड में, क्योंकि सारे के मियोसिस टू के अर्धसूत्री सेकंड के सारे फेज, सारी अवस्थाएँ किसके जैसी हैं? माइटोसिस के जैसी ना। अरे मेयोसिस टू बिल्कुल किसके जैसा है? समसूत्री विभाजन के समान ही तो है। आ, टीलोफेज नहीं, एनाफेज सेकंड में बच्चों, एनाफेज सेकंड में आ गई बात समझ में। तो अर्धसूत्री विभाजन मियोसिस में सारा खेल ही प्रोफेज वन याद रखना और एनाफेज वन जहाँ पर समजात गुणसूत्रों की संख्या या समजात गुणसूत्रों को पृथक करके गुणसूत्रों की संख्या आधी की है। तो मुझे बताओ, जैव विकास में, एवोल्यूशन में समसूत्री विभाजन का योगदान होता है या अर्धसूत्री विभाजन का? एवोल्यूशन में, जैव विकास में किसका योगदान होता है बच्चों? जैव विकास में योगदान अर्धसूत्री विभाजन का होगा, समसूत्री विभाजन का होगा, माइटोसिस का होगा या मियोसिस का होगा? तो ऑब्वियस सी बात है, जैव विकास का मतलब है सर विविधता आना। विविधता किसमें आएगी भाई? वेरिएशन किसमें आएँगे भाई? मियोसिस में। वेरिएशन किसमें आएँगे? मियोसिस में आएँगे। बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल सही। तो जैव विकास में योगदान कौन देता है? मियोसिस, क्योंकि उससे आनुवांशिक विविधता आती है, जेनेटिक वेरिएशंस आते हैं। तो जैव विकास में योगदान कौन देगा? अर्धसूत्री विभाजन या मियोसिस देगा। मैं फिर आपको बता देता हूँ, मियोसिस टू के पद अलग से याद रखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मियोसिस टू हूबहू किसके समान होता है? माइटोसिस के, और इसमें सेंट्रोमियर का विघटन होगा और सेंट्रोमियर के विघटन से क्रोमेटिड्स जो थी वो अलग-अलग हो जाएँगी। आ गई बात समझ में? देखो बच्चों, यही चैप्टर हमने पूरा कर लिया। यही पे देखो, अब एनसीईआरटी जो थी ना, सारे पॉइंट्स क्लियर हैं। देखो, हम जब दूसरे पेज से चालू कर रहे थे, यहाँ पर मैंने आपको सारा बता दिया। कोशिका चक्र, ये देखो, ये रहा घटनाओं का अनुक्रम, कोशिका अपने गुणन करती है। ये देखो, कोशिका वृद्धि सतत प्रक्रिया है, मैंने बताया था। डीएनए का संश्लेषण विशिष्ट अवस्था में होता है। हर एनसीईआरटी के इंपॉर्टेंट पॉइंट को मैंने बता दिया है, हर एनसीईआरटी के इंपॉर्टेंट पॉइंट को मैंने बता दिया है। फिर आपको ये फेजेस में अपन ने अंतरावस्था ये बता दिया। ये कोशिका देखो, 24 घंटे में विभाजन होगा किसका? यूकैरियोटिक मानव का। यीस्ट में आपको दे रखा है लगभग 90 मिनट लगते हैं। ये पॉइंट अपन ने देख लिया था। सारे के सारे पॉइंट बच्चों, ये पूरा चक्र हमने देख लिया था।
पूरा का पूरा चक्र, हर अवस्था हमने ये देखो, ये रहा आपके पास विभाजन में अंतरावस्था पिचानवे प्रतिशत से अधिक, कोशिका विभाजन एक घंटे में पूर्ण, हर लक्षण, हर एक पॉइंट जो है बच्चों मैं बता रहा हूं आपको, हर एक पॉइंट एनसीईआरटी का हमने देख रखा है। केंद्रक विभाजन हमने देख लिया, कोशिका द्रव्य विभाजन के लक्षण जब आप पढ़ेंगे हर एक पॉइंट हम देख चुके हैं। जीवन अवस्था, एस अवस्था, जी टू अवस्था, एस अवस्था में यह रहा डीएनए का निर्माण प्रतिकृतिकरण होगा, डीएनए की मात्रा दुगुनी हो जाती है, टू सी से ये फोर सी हो जाती है। सारी अवस्था गुणसूत्रों की संख्या टू एन ही रहती है। हर एक पद जब आप एनसीईआरटी खोल के पढ़ेंगे ऐसा कोई बिंदु नहीं है, ऐसा कोई पॉइंट नहीं है जो हमने छोड़ा हो। तो इतना याद रखिएगा बच्चों, हर एक पॉइंट को अपन ने फ्लो चार्ट के माध्यम से कवर किया है। तो अब क्वेश्चंस की बारी कर लें बच्चों। जब आप क्वेश्चंस हम सॉल्व कर लें, अब बढ़िया तरह के क्वेश्चन है, एजर्शन रीजन के सवाल लेकर आया हूं। अब क्वेश्चन आप पढ़िएगा और उसके जवाब आप हमको दीजिएगा। आ जाओ भाई। तो पहला क्वेश्चन है, ध्यान से, एजर्शन और रीजन, अभिकथन और तर्क का है। देखें बच्चों, पहला कथन क्या कह रहा है, एनाफेज के दौरान सेंट्रोमियर का विघटन होता है, बिल्कुल सही, और क्रोमैटिड जो होते हैं वो अलग हो जाते हैं, यही सही बात है। एनाफेज के दौरान सेंट्रोमियर गुणसूत्रीय बिंदु का विघटन होता है और क्रोमैटिड सेपरेट होते हैं, सही बात है। और इसके कारण क्या होगा भाई, एनाफेज में क्रोमैटिड ऑपोजिट विपरीत ध्रुवों की ओर गति करेगी, तो सेंट्रोमियर का विघटन होगा, क्रोमैटिड अलग-अलग होंगे और क्रोमैटिड विपरीत ध्रुवों के कारण गति करेंगे। तो बिल्कुल कथन कारण दोनों सही है, दोनों उसको एक्सप्लेन भी कर रहा है। आंसर आपके पास फर्स्ट, बिल्कुल सही, दोनों में कोई गलती नहीं है। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ ध्यान से करिएगा, बढ़िया सवाल है, एनसीईआरटी का डायग्राम पे सवाल लाए हैं। इनमें एक्स क्या दर्शा रहा है, ये रहा एक्स, ये है आपके पास एक्स, ये अवस्था एक्स है, ये अवस्था एस, ये अवस्था जी टू, ये एम अवस्था।
तो इनमें से एक्स अवस्था के लिए क्या सही है यह आपको बताना है। ठीक है, तो पहली चीज तो बच्चों एक्स हमको क्या दर्शा रहा है? जीवन अवस्था। हमको मालूम चल गई है जी एक्स कौन सी अवस्था है, जीवन, क्योंकि उसके बाद एस आएगा फिर जी टू। कोशिका उपापचय रूप से निष्क्रिय है, गलत। अपन ने देखा था उपापचय रूप से क्या होती है, सक्रिय। उपापचय रूप से निष्क्रिय हो नहीं सकती तो गलत। फिर है गुण सूत्रों की संख्या एस फेज से आधी होती है, गलत। गुण सूत्रों की संख्या तो सेम ही रहती है भाई, गुण सूत्रों की संख्या तो सब अवस्थाओं में सेम ही रहती है, चेंज नहीं होगी। और last for more than 95%, 95% तो पूरी अंतरावस्था होती है। अरे अंतरावस्था सिर्फ जीवन थोड़ी 95% है, जीवन एस जी टू ये पूरा मिलाकर 95% से ज्यादा है, तो ये भी गलत है। सही कौन सा हो गया? सेकंड, क्योंकि एस अवस्था में डीएनए फोर सी होगा तो इस अवस्था में डीएनए टू सी रहता है। जीवन अवस्था में डीएनए टू सी होता है, एस अवस्था में फोर सी हो जाता है, तो डीएनए की मात्रा आधी ही होगी। तो इसका सही जवाब क्या हो गया हमारे पास? सेकंड सही जवाब हो गया। चलें आगे बच्चों, नेक्स्ट सवाल, इनमें से कौन सा जीवन अवस्था के लिए सही है? देखें बच्चों, जीवन अवस्था के लिए क्या सही है? हिस्टोन प्रोटीन का संश्लेषण गलत, वो तो किस अवस्था में होता है? हिस्टोन प्रोटीन का संश्लेषण एस अवस्था में। तारक केंद्र का डुप्लीकेशन ये भी किस अवस्था में होता है? एस। तो ये गलत हो गया, तो ऑल तो हो ही नहीं सकता। बिल्कुल माइटोसिस एम अवस्था और एस अवस्था के मध्य की अवस्था जीवन है, इसलिए जीवन को अपन ने क्या कहा था? पश्च एम अवस्था या पूर्व एस अवस्था। सारे क्वेश्चन बच्चों ध्यान रखना एनसीईआरटी की लाइनों से उठा के लाया हूँ। हर क्वेश्चन आपने देखा होगा एनसीईआरटी की लाइंस के आधार पर है, इसी तरह के प्रश्न बनने हैं आपके, देखना। तो इसका जवाब क्या हो गया बच्चों हमारे पास? पहला हो गया। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान से, हर क्वेश्चन ध्यान रखना बच्चों, हर सवाल जो है एनसीईआरटी के कथन, एनसीईआरटी की लाइनों से उठाए गए हैं।
इनमें से एस अवस्था के लिए क्या सही है? ठीक है बच्चों, पहला कह रहा है कि अगर शुरुआती अमाउंट टू सी था तो ये फोर सी हो जाता है। बिल्कुल, ये कथन बिल्कुल सही है एस के लिए। सेंट्रियोल डुप्लीकेशन एनिमल सेल्स में होता है, सही है। हाँ हायर प्लांट, ये गलत हो गया ना। तारक केंद्र उच्च पादपों में होता ही नहीं। गूगली थी हल्की सी, अगर यहाँ तक देखा और फटाफट सी कर दिया तो हो जाएगी गलती। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ा करो, सुन लेना बच्चों। क्वेश्चन को बढ़िया स्टेटमेंट के सवाल होते हैं, हल्की सी गलती बहुत हमको दुख देती है आगे चलकर। यहाँ तक तो ठीक ही लग रहा था सर, जंतु कोशिका में हाँ तार, अरे यहाँ उच्च पादप गलत हो गया ना, पादपों में तारक केंद्र नहीं होते, हो गई गलती। लेकिन मैं हमेशा कहता हूँ, गलती करना गलती नहीं है, गलती से सीख ना लेना वो गलती है। तो कोशिश कीजिएगा कि आगे से यह गलती ना हो, ठीक है। चलिए, तो इसका सही जवाब आपके पास सिर्फ ए होगा बच्चों, बी नहीं होगा। बी गलत हो गया तो सी गलत हो गया। चलें आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ, अब इनमें से करेक्ट स्टेटमेंट आपको बताना है। अब कथन को ध्यान से पढ़ के और फिर जवाब देंगे भाई, क्या कह रहा है? पादप कोशिका में जी जीरो नहीं होती, गलत। पादप कोशिका हो, जंतु कोशिका हो, सब में जी जीरो होगी। अगर कोई कोशिका विभाजन नहीं कर रही है, कोई सेल डिवाइड नहीं कर रहा है, तो वो जी जीरो में रहेगा। एब्सेंट कैसे होगा? गलत हो गया। रेप्लिकेशन जी टू अवस्था में चलता रहता है, नहीं भाई, एस अवस्था में रहता है, एस अवस्था में संपूर्ण कंप्लीट हो जाता है, जी टू अवस्था तक रेप्लिकेशन नहीं होगा। अर्ली एस फेज में फोर सी होगा, अरे नहीं भाई, डीएनए रेप्लिकेशन एस फेज में चालू करेगा तो लेट एस फेज तक जाते जाते लेट एस फेज में फोर सी होगा ना, एकदम जल्दी से कैसे हो जाएगा? तो इसका आंसर आपके पास क्या होगा? फर्स्ट एम अवस्था, एम अवस्था तो जी टू के बाद होगी और शुरुआती एम अवस्था में डीएनए की मात्रा फोर सी होती है और वो एनाफेज में जाकर टू सी टू सी हो जाती है। तो इसका सही जवाब क्या हो गया बच्चों? फर्स्ट इसका सही जवाब है। ठीक है, चलें आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़िए। कथन, अब ये ध्यान से पढ़ना, कितने कथन सही हैं कितने कथन गलत हैं, ध्यान से करना।
सारे स्टेटमेंट बच्चों में बार बार कहता हूँ, सारे स्टेटमेंट्स एनसीईआरटी से उठाए गए हैं। हमारा उद्देश्य एनसीईआरटी को 360 डिग्री तैयार करना है, घोल के पी लेना है। एक एक कथन आपको ध्यान हो, एक एक कथन को अपन ने पहले फ्लो चार्ट से समझा था, अब उसी के स्टेटमेंट्स के बेसिस पे सवाल बनाए हैं। तो स्टेटमेंट पढ़े पहला, प्रोफेज में गुणसूत्रीय या क्रोमेटिन का संघनन होता है, बिल्कुल सही, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। फिर क्रोमोसोम मटेरियल कंडेंस होकर क्या बनाता है, बिल्कुल क्रोमेटिन कॉन्डेंसेशन, इसमें भी कोई गलती नहीं है, बिल्कुल सही है। फिर है एस और जी टू अवस्था में डीएनए जो है वो बिल्कुल डिस्टिंक्ट नहीं होता, बिल्कुल सही है, क्योंकि एस जी वन अवस्था, एस अवस्था, जी टू अवस्था में तो आपको क्रोमेटिन रेशे दिखेंगे, गुणसूत्र संघनित रूप से दिखेगा नहीं, वो तो प्रोफेज में दिखता है, तो ये भी सही है। फिर nuclear envelope intact through the prophase, संपूर्ण पूर्वावस्था में केंद्रक आवरण बना रहता है, गलत, क्योंकि अपन ने देखा था प्रोफेज के अंत तक आते आते वो विलुप्त हो जाता है, तो ये कथन गलत हो गया। फिर प्रोफेज के अंत में कोशिका में गोल्जी ईआर और न्यूक्लियोलस दिखाई देते हैं, गलत हो गया, नहीं दिखाई देते। चौथा गलत हो गया, पांचवा गलत हो गया, पहले तीन कथन सही हैं, आंसर क्या हो गया, फर्स्ट। अरे क्लियर हो रहा है, हर कथन को हमने देख रखा है, हर कथन के बिंदु बना रखे हैं, पॉइंट्स आप बना लोगे तो आपको सवाल करने में दिक्कत नहीं होगी। इसी तरह के सवाल आप देख लेना, अगर आपने देखा हो इसी तरह के सवाल आपके NEET में बनने वाले हैं। ठीक है बच्चों, फिर चलें आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन। ये आसान है, फटाफट इसमें समय नहीं लगाएँगे, ये बेसिक सीधा आसान क्वेश्चन है। कौन सी अवस्था गुणसूत्रों की आकारिकी करने के लिए, संख्या आकारिकी का अध्ययन आते ही आपको सोचने की जरूरत ही नहीं है, आकारिकी या मॉर्फोलॉजी आते ही मेटाफेज। अब इनमें से कौन कौन से कथन सही हैं?
पहला है पादप समसूत्री विभाजन हैप्लॉइड और डिप्लॉइड सेल्स दोनों में दिखाते हैं, बिल्कुल सही। हैप्लॉइड सेल, डिप्लॉइड सेल दोनों में दिखाते हैं। जी जीरो अवस्था में उपापचय रूप से सक्रिय होते हैं, मैंने बताया था, लेकिन डिवाइड नहीं करते हैं, बिल्कुल सही। वो मेटाबॉलिकली एक्टिव हैं लेकिन विभाजन नहीं होंगे, सही है। बोथ बी, एनिमल में माइटोटिक सेल इज एब्सेंट, गलत, प्रेजेंट होता है ना भाई। कौन से अपन ने देखा था? जो हनी बीज हैं, मधुमक्खियां हैं, मधुमक्खियों के नर के अंदर हैप्लॉइड सेल्स में भी माइटोसिस होता है, तो ये गलत हो गया। इसका आंसर हमारे पास क्या हो गया भाई? सी आंसर इसका सही है। बढ़िया बच्चों, सही करते जा रहे हो आप। हाँ, ये थोड़ा सा ध्यान से करना, बढ़िया है, आसान ही है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। कि 32 सेल बनाने के लिए कितने डिवीजन चाहिएंगे? तो हमें पता है बच्चों, एक कोशिका से कितनी कोशिकाएं बनती हैं? दो। फिर दो से कितनी बनती हैं? चार। चार से कितनी बनेगी? आठ। आठ से कितनी बनेगी? सोलह। तो आपको हमेशा जब कुल कोशिकाओं की संख्या ज्ञात करनी होती है उसके लिए सूत्र क्या बन जाएगा? टू की पावर एन। इसका मतलब बच्चों एक विभाजन हुआ, पहला विभाजन हुआ तो दो कोशिकाएं, दूसरा विभाजन हुआ चार कोशिकाएं, तीसरा विभाजन हुआ आठ कोशिकाएं, चौथा विभाजन हुआ सोलह कोशिकाएं, पांचवा विभाजन हुआ बत्तीस कोशिकाएं। तो बत्तीस कोशिकाओं के लिए कितने समसूत्री विभाजन चाहिएंगे? पांच। सूत्र कौन सा फॉर्मूला लगता है? टू की पावर एन। अगर छह विभाजन होते तो 128, सात विभाजन होते तो सॉरी छह विभाजन होते तो चौसठ, सात विभाजन होते तो 128, आठ होते तो दो सौ छप्पन एंड सो ऑन। तो ये आंसर आपका क्या हो गया? फाइव। ठीक है, फिर इनमें से एनाफेज के लिए कौन सा कथन सही है? एनाफेज के लिए कौन सा कथन सही है? तो माइटोसिस की सबसे छोटी अवस्था है, बिल्कुल हमने देखा था। इसमें गुणसूत्रीय बिंदु विभाजन होता है, क्रोमेटिड्स अलग होती हैं, बिल्कुल सही, और क्रोमेटिड्स विपरीत ध्रुवों की ओर गति करती है। सारे के सारे कथन किसके लिए जा रहे हैं? सारे के सारे कथन एनाफेज के लिए जा रहे हैं। ठीक है बच्चों, तो I guess आप लोगों को ये चैप्टर वन शॉट में बढ़िया तैयार हुआ होगा। क्वेश्चंस जो है वो कथन वाले और कारण वाले और स्टेटमेंट वाले कैसे आते हैं वो मैंने आपको बता दिए हैं। बढ़िया तरीके से इस चैप्टर को तैयार कीजिएगा। कोशिका चक्र और कोशिका विभाजन से दो या तीन प्रश्न आने हैं, वो मैं आपको गारंटी दिलाता हूं इस सेशन से आपके पूरे हो जाएंगे। इस सेशन के माध्यम से आपको अब इस चैप्टर में कोई गलती नहीं होनी चाहिए, I hope.
तो बहुत बहुत धन्यवाद क्लास में अंत तक बने रहने का। मैं जरूर चाहूँगा कि एक बार आप कमेंट करके जरूर बताइए कि ये कक्षा आपको कैसी लगी, क्लास कैसी लगी। कमेंट अगर आप बढ़िया करेंगे और अच्छी तरह से मुझे बताएँगे तो काफी अच्छा लगेगा और आपके उत्साह और आपकी ऊर्जा से ही हमें उत्साह और ऊर्जा मिलेगी। तो बहुत बहुत धन्यवाद। अगले सेशन में आपसे मुलाकात होगी अगले टॉपिक, अगले वन शॉट के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।